क्या हालचाल बच्चों? तो क्या आपको मेरी आवाज आ रही है क्या? एक बार कंफर्म कर दीजिए प्लीज सारे लोग। अगर आवाज आ रही है तो बहुत अच्छी बात है। बताइए बच्चों। <coughs> बच्चों क्या आवाज आ रही है क्या मेरी? हेलो, गुड इवनिंग एवरीवन, क्या आवाज आ रही है क्या सबको मेरी? एकदम से आ रही है बच्चों? सबको आवाज क्लियर है? एक बार कंफर्म कर दीजिए बच्चों स्टार्ट करने से पहले अपनी क्लास को। आज थोड़ा सा गले में परेशानी है भाई साहब, कोई बात नहीं। चलिए, good afternoon everyone, good afternoon. फिलहाल पहली बार मिलने पर गुड मॉर्निंग भी कह सकते हैं, कोई इशू नहीं है। तो कैसे हैं आप लोग, कैसी आपकी पढ़ाई चल रही है भाई? उम्मीद है कि ये सेशन आपका बहुत अच्छे से जा रहा होगा और आपको सारी चीजें और सारी क्लासेस सभी की अच्छे से समझ में आ रही होंगी। ठीक है बच्चों, सो चलिए पूरी आवाज आ रही है तो इसी आवाज के साथ शुरू करते हैं आज का अपना सेशन। जी हाँ, मैं आपका अपना टीचर जोगिंदर सिंह चाहर अपने इस प्यार भरे प्लेटफॉर्म यानी कि Physics Wallah पर आप सभी का स्वागत करता हूं। और उम्मीद है कि आज जो चैप्टर आप पूछ रहे थे भाई, मोस्ट जो एकदम डिमांडिंग कह रहे थे बच्चे के साथ डेवलपमेंट लेके आइए, डेवलपमेंट लेके आइए, तो फाइनली आ चुके हैं अपने इस development चैप्टर के साथ। और उम्मीद है कि आज का ये चैप्टर आपके सारे डाउट्स को खत्म कर देगा। बहुत महत्वपूर्ण चैप्टर है, बहुत बेसिक चैप्टर है। मैं ये नहीं कहूंगा कि बहुत हाई लेवल का चैप्टर है, बहुत छोटा है। और छोटा जब ही लग रहा है जब आप इस चैप्टर को बहुत दिल से और प्यार से समझ लोगे, वरना फिर कहोगे कि सारे चैप्टर टफ हैं, है ना। सो बच्चों, अगर बात करें अपने इस development चैप्टर की, तो आप सभी को पता है कि डेवलपमेंट, जब भी आपके दिमाग में कोई वर्ड आता है ऐसा कि भाई डेवलपमेंट क्या है, तो आप सोचते होंगे कि चीजें पहले से और अच्छी हो गई, वही डेवलपमेंट है, है ना। अगर कहीं सड़क खराब थी, नई सड़क बन गई, तो भाई साहब जो है बन गया डेवलपमेंट। कहीं हॉस्पिटल नहीं थे और अच्छे हॉस्पिटल बन गए तो बन गया डेवलपमेंट। क्लास में 11th से 12th में आ गए, हो गया डेवलपमेंट। तो ये सारी चीजें डेवलपमेंट की बातें बताती हैं। पर अगर एक इंसान में देखें तो एक बच्चा जब बड़ा होता है तो हो गया डेवलपमेंट। बच्चे ने अपनी एजुकेशन अच्छे से कर ली, चीजें समझने लग गया तो हो गया डेवलपमेंट, है ना। बट इकोनॉमी में डेवलपमेंट कैसे होता है? तो इकोनॉमी में डेवलपमेंट का मतलब केवल इनकम का बढ़ना नहीं है। देश में जब डेवलपमेंट होती है तो बहुत सारे फैक्टर्स को ध्यान में रखा जाता है। जैसे आपकी नेशनल इनकम तो है ही है, साथ में आपकी हेल्थ का ध्यान रखा जाता है, साथ में आपके वेलफेयर स्कीम्स का ध्यान रखा जाता है, आपके लिए सारी सिक्योरिटी का ध्यान रखा जाता है, इक्वालिटी का ध्यान रखा जाता है, आपकी फ्रीडम्स को आपको दिया जाता है। अगर कोई भी ऐसा फैक्टर जो आपको आपकी कंट्री से रेस्ट्रिक्ट करता है कि भाई साहब हाँ मैं इस कंट्री में पूरा एंजॉय नहीं कर पा रहा हूं, तो हम उसे फिर डेवलप्ड कंट्री भी नहीं कहते हैं। समझ में आ रही है कि नहीं आ रही बातचीत? बताइए, समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है बातचीत बच्चों, बताइए, है ना? क्लियर है सबको? Complete we need it is a development. Development मतलब बच्चों ओवरऑल development की बात करते हैं। यहां पर जो भी आप वर्ड देख रहे हो उसका मतलब सिंपल नहीं है। Development in all aspects of life, चाहे वो आपकी इनकम हो, चाहे वो आपकी हेल्थ हो, बेसिक फैसिलिटीज हो, सिक्योरिटी हो, सेफ्टी हो, एजुकेशन हो, इनकम हो, या देश में आपको बराबर राइट्स की जो है आजादी हो, वो development में आती है। तो आज जो हम स्टार्ट कर रहे हैं बच्चों, आप सभी को बता दूं क्या पढ़ेंगे हम। आज हम पढ़ेंगे development, और वो भी किस कंटेक्स्ट में, कि क्या सभी के लिए जो डेवलपमेंट गोल्स हैं, जैसे मेरा एम क्या है development में, बहुत अच्छे से पढ़ाई करके बहुत बड़ा आदमी बनना, एक ऐसा टीचर बनना जो मतलब सबके लिए एग्जाम्पल हो, एक ऐसा डेवलपमेंट गोल मेरा है। बट हो सकता है आपके लिए ये ना हो। आपके लिए अभी डेवलपमेंट गोल क्या है कि सर कैसे भी करके 99.9% मार्क्स आ जाए बोर्ड में, 100 नहीं आएंगे, 100 तो मैं बोलूंगा भी नहीं, फिर आपको ईगो आ जाएगी, सो वो भी नहीं रखना है, तो थोड़ा जमीन पे भी रहना जरूरी है। सो 99.9 होगी। वहीं जो रोड पे भिखारी है, गरीब बैठा है बेचारा, उसकी डेवलपमेंट गोल क्या है उसके लिए कि भाई साहब मेरे को कैसे भी करके आज मुझे जो है भीख जो है, भिक्षा जो है वो ज्यादा मिल जाए। वहीं एक बच्चे के लिए क्या फर्क है कि मुझे आज जो है ज्यादा खाने को मिल जाए, जो पेटू लोग होते हैं, जो रिक्शा चला रहे हैं उनके लिए कि आज ज्यादा सवारी मिल जाए। तो डेवलपमेंट के जो गोल्स हैं वो सभी के अपने अपने होते हैं, पहली बात। और एक का डेवलपमेंट गोल दूसरे के लिए जो है कॉन्ट्राडिक्टरी भी हो सकता है। कैसे? कि जो मुझे डेवलप लगता है कि भाई देश में ये होना चाहिए, हो सकता है दूसरे वाले के लिए ये चीज जरूरी ना हो। क्यों? अभी बोला ना, every person has different goals, सबके अपने अपने गोल्स हैं। तो जो मैं चाहता हूं जरूरी नहीं है कि वो दूसरा भी चाहे। समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है बच्चों? बताइए, बताइए, सबको समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है, बताइए। ठीक है, नेक्स्ट हम पढ़ेंगे इनकम वर्सेस अदर गोल्स। तो अदर गोल्स का मतलब वही है जो पैसे के अलावा है। पैसा हर कोई चाहता है, कौन नहीं चाहता पैसा बताइए, सबको पैसा प्यारा है। बट क्या इसका मतलब मैं ये मान लूं कि बस पैसा मिल गया तो सारी जरूरतें पूरी हो गई, सारे गोल्स पूरे हो गए, उसके अलावा और कोई जरूरत नहीं है, ना फैमिली की, ना परिवार की, और ना ही प्यार मोहब्बत की, है ना? यही सुनना चाहते हो तुम लोग, बताइए। ठीक है बच्चों, तो नेक्स्ट होगा आपका क्या, नेशनल development. अरे हर इंसान की development से क्या हम कह सकते हैं, हेंस प्रूव्ड या कंक्लूड कि सबका development हो गया तो क्या देश का development हो गया? बिल्कुल, अगर उस नेशन में रहने वाले एवरी सिटीजन का development है तो कंट्री डेवलप्ड है।
Next is how to compare different countries और स्टेट्स। भाई ठीक है डेवलप्ड है, बट कोई बेस बताओ कि हम कैसे बोलते हैं कि ये कंट्री डेवलप्ड है, हम कैसे बोलते हैं कि ये लेस डेवलप्ड है, हम कैसे बोलते हैं कि India is a developing country, why we are not saying कि India is a developed country, क्यों नहीं कह रहे हम, आखिर वजह क्या है वो जानेंगे। सो हम इनकम अदर क्राइटेरियाज को कंपेयर भी करेंगे इसको मेजर करने के लिए। नेक्स्ट आप देखोगे पब्लिक फैसिलिटीज आपको जानना समझना जरूरी है, क्योंकि कई बार आप होंगे पैसे वाले, आपके इलाके में बीमारी चल रही है, आपके इलाके में कोई पेंडेमिक आ गया, तो आप कहां से बच लोगे? कितने पैसे वाले हो, क्या हेलीकॉप्टर मंगा के निकल लोगे, क्या देश छोड़ दोगे? नहीं। तो पब्लिक फैसिलिटीज का क्या रोल है? सस्टेनेबिलिटी ऑफ development हम पढ़ेंगे। ये जो वर्ड है सस्टेनेबिलिटी, ये सस्टेन वर्ड है। सस्टेन मतलब ठहराव, चीजों का रुक रुक कर चलना, यानी कि जब वो रिसोर्सेज आप यूज कर रहे हो, आप तो करे ही करो, साथ में आपके आने वाली जो फ्यूचर जनरेशन है उसके लिए भी कुछ छोड़ देंगे, वही सस्टेनेबिलिटी है। उसमें दो तरह के रिसोर्सेज आपको देखने को मिलेंगे। रिन्यूएबल आप हजारों बार पढ़ चुके हैं 6 क्लास से। रिन्यूएबल मतलब जो रिन्यू हो सकते हैं, जैसे लाइसेंस रिन्यू होता है, खत्म नहीं, रिन्यू हो रहा है। और वहीं पर नॉन रिन्यूएबल मतलब जो फिर होंगे ही नहीं, एक बार यूज किया खत्म, कोयला खत्म, एक बार किया राख है, फिर क्या करोगे, स्वाहा हो जाएगा। दूसरा आप देखोगे कि development जो एक वर्ल्ड वाइड कंसेप्ट क्यों है, वो तो चलो हमारा कंक्लूजन है, उस पर चर्चा बहुत बाद में करने वाले हैं। फिलहाल तो हमारे लिए मेन यहीं तक है, ये तो सिर्फ हमारा कंक्लूजन आने वाला है। तो ठीक है, क्या यहां तक सबको है भाई साहब? क्लियर है बच्चों यहां तक सबको? हम किसी कंट्री को कैसे डेवलप कहेंगे वही तो आज मैं आपको समझाने वाला हूं। आप पहले से कुछ मत पूछो अभी, आज आपको लास्ट में मुझे बताना कि इस चैप्टर से कोई डाउट रहा कि नहीं रहा। मेरे दिल के सबसे करीब है ये चैप्टर development, हमारे लिए बड़ी क्लासेस में ये सबसे बेसिक चैप्टर माना जाता है, बहुत बेसिक है। तो लाखों करोड़ों साल से पढ़ा रहा हूं मैं, समझ रहे हो, आदि मानव जमाने से पढ़ाता आ रहा हूं मैं, इतने पुराने जमाने से। सो चलिए आते हैं भाई साहब। पहला आपके सामने ये आपका माइंड मैप है, जिसे रियल माइंड मैप कहते हैं, वो ये है। आपके पूरे चैप्टर का पूरा फॉर्मेट है इस चैप्टर, इस टॉपिक में, इस पिक्चर में, कि आपको जो बता देगा कि आपके टॉपिक में क्या क्या है और आपको क्या क्या मोस्ट इंपॉर्टेंटली पढ़ना चाहिए। वैसे तो मैं कभी किसी चैप्टर में ये नहीं कहता हूं कि ये छोड़ दो या फिर ये पढ़ लो। मेरा कहना ये होता है कि ज्यादा ध्यान किसी पे दे लो, थोड़ा कम ध्यान किसी पे दे लो, बट स्किप मत करो, क्योंकि प्रॉब्लम से लड़ना ही सबसे अच्छा रिजल्ट है या सबसे अच्छा सॉल्यूशन है। प्रॉब्लम से दूर हो जाना कोई सॉल्यूशन नहीं है, आपको लड़ना पड़ेगा, या तो जीत होगी या हार होगी। अरे कुछ तो रिजल्ट आएगा ना हाथ में, जब जाओगे नहीं तो क्या होगा। तो मैं एक मिनट के लिए साइड हो रहा हूं आपके सामने, और आप जो है इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और देख लीजिए कि आपको क्या पढ़ना चाहिए। ये लीजिए, मैं साइड हो गया हूं बच्चों, I hope कि मैं स्क्रीन में अभी नहीं आ रहा हूंगा। आप एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि रियल माइंड मैप जिसे कहते हैं ना, वो ये होता है जिसमें आपका पूरा चैप्टर बना हुआ है।
ठीक है बच्चों, चलिए नेक्स्ट आता हूं development चैप्टर पे। अब development क्या है मुझे एक चीज बताइए। मैंने आपको स्टार्टिंग में बोल दिया, क्या आपके पास पैसा बहुत आ गया तो क्या मैं उसे development का नाम दे दूं? क्या आप जो है अच्छे नेशन में सब इंजॉय राइट्स के साथ इंजॉय एकदम कर रहे हैं कि मुझे हर चीज की फ्रीडम है, हर राइट मिला हुआ मुझे, हर फंडामेंटल राइट मिला हुआ है, पैसा भी है, बट हेल्थ फैसिलिटीज अच्छी नहीं है, तो क्या मैं डेवलप्ड कंट्री में रहता हूं? सो यही चीज आप पूछेंगे कि do you know the exact definition of development? क्या आप असलियत में अभी तक जानते हो कि development की रियल डेफिनेशन क्या है? क्या किसी एक घर में पैसा बहुत आ जाने से हम ये कह दें कि भाई साहब हम डेवलप्ड हो गए, सिर्फ इतनी सी बात से development का मतलब निकल गया क्या? या फिर does it mean a change in the physical appearance of someone और does it has vast sense that we need to understand? या फिर मैं जब छोटा था आज बड़ा हो गया तो क्या ये development हो गई? या इससे भी कुछ और बड़ा सेंस, बड़ा मीनिंग हो सकता है कि development में इतना सब कुछ आता हो। आखिर क्या है development के अंदर, क्या क्या चीजें इंक्लूड होती है development में? क्या कहीं हम ऐसा तो नहीं है सिर्फ इनकम को देखकर ही डिक्लेयर कर देते हो कि yes he is a developed person और she is a developed person, बाकी हम फैक्टर्स देखते ही नहीं कि अगर फैक्टर्स को क्या मिले हुए, क्या फीचर्स मिले हुए। सो हमें जो है वो वास्ट जो सेंस है वो समझना है इस चैप्टर में। बेसिकली आपको यही चीज सिखाने जा रहा है ये चैप्टर कि आखिर development में आप कैसे आप अपने आप को समझ सकते हैं कि आप एक डेवलप्ड कंट्री में हैं या नहीं है, क्या आप डेवलप्ड हैं या नहीं है, कितने डेवलप्ड हैं, आपके लिए development में कौन सी चीज कितने मायने रखती है। ये इस चैप्टर की बेसिक थीम होने वाली है और उसी को ध्यान में रखकर पूरा चैप्टर डिजाइन किया गया है और वैसे ही क्वेश्चन आने वाले हैं। सो कोई बड़ी चीज नहीं है आज, बिल्कुल एकदम जेंटल चैप्टर है, बहुत डिस्कशन के साथ जाने वाला है। ठीक है बच्चों, भाई देखिए अभी नाम लेने से कोई फायदा नहीं है, मैं आपको बताऊं, नाम तो आप लोग ऑलरेडी बना चुके हो, मुझे नहीं लगता कि मेरे नाम लेने से आप लोग और नाम ही हो जाओगे, आप ऑलरेडी बहुत फेमस पर्सन हो, है ना। सो अभी यहां पर जो जरूरत है वो चैप्टर पढ़ने की जरूरत है। नाम ले लेंगे, सरकार को पता चल गया कि आपके पास बहुत पैसा है तो इसी नाम के थ्रू आप पे छापा भी मार देंगे, तो बच के रहो, तो इनकम टैक्स वाले आ जाते हैं, समझ रहे हो। सो भाई साहब चलिए पहला आप देख लेते हैं क्या है। अब जो आप development कह रहे हो, जो वास्ट सेंस मैंने बोला कि क्या इसका मतलब और वास्ट लेवल पे हम इसको पढ़ सकते हैं, क्या इसका कोई और डीप मीनिंग है? तो यस, development का डीप मीनिंग क्या है बच्चों? development का मतलब केवल इनकम का बढ़ना नहीं है, डजंट मीन कि आपकी पर कैपिटा इनकम बढ़ जाए। पर कैपिटा इनकम मतलब हर एक बंदे की इनकम का बढ़ना। आज 10 रुपए कमाता हूं, कल 20 रुपए कमा रहा हूं, क्या मैं डेवलप्ड हूं? Yes you are developed, but there are certain factors जिनके बिहाफ पर मैं आपको अभी कंप्लीटली डेवलप्ड डिक्लेयर नहीं कर रहा हूं। क्या वो फैक्टर्स हैं बच्चों? कि इंक्रीज इन नेशनल इनकम, अगर एक कंट्री में नेशनल इनकम बढ़ती है एक कंट्री में लोगों की इनकम बढ़ती है तो ऑब्वियसली इससे नेशनल इनकम तो बढ़ जाएगी। तो नेशनल इनकम जो है वो डिपेंडेंट है किस पर बच्चों, per capita income of their permanent resident, जो वहां पे लोग रहते हैं। इसके अलावा क्या है, अगर लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बहुत अच्छा है, हर कोई जो चाहता है, जिस समय पिज्जा मांगा पिज्जा आ गया, एकदम बर्गर मांगा बर्गर आ गया, गोलगप्पे टिक्की छोले भटूरे कुलचे सब आ गया, मतलब आपके पास इच्छा करो और एकदम से पैसे से सब चीजें आ जाए, तो आप एक डेवलप्ड स्टेज पे हो। उसके साथ साथ इकोनॉमिक ग्रोथ, आपके देश में रोड, सड़क, पानी, नौकरियां सब कुछ है, बहुत अच्छा देश है, आप डेवलप्ड कंट्री में रहते हो। इक्वालिटी, अरे सब कुछ हाथ में होने से और आपको बोलने ना दिया जाए, आप बोलो बर्गर ले भाई, आप बोलो मुझे प्रधानमंत्री पसंद नहीं है, बोला हट साइड में। सो इक्वालिटी, आप कहीं जाओ नौकरी पे, आपको बुला रहे यार आप तो छोटी हाइट के हो, ये बड़ी हाइट का, इसको रखो बीएससी में, बिजली का खंबा लगाना इसको खड़े खड़े। सो इक्वालिटी होनी चाहिए in every aspect and overall growth of every sector of an economy. Every sector मतलब बच्चों जो हमारा प्राइमरी सेक्टर है, जो हमारा सेकेंडरी सेक्टर है और जो हमारा टर्शरी सेक्टर है। हमारे देश में तीन ही सेक्टर है और इन तीनों की जो टोटल प्रोडक्शन होती है, जो इन तीनों की टोटल प्रोडक्शन होती है उसे बच्चों हम क्या कहते हैं, जीडीपी। अगर किसी देश की जीडीपी अच्छी है, यानी कि तीनों सेक्टर डेवलप्ड है, यानी कि ये जो ओवरऑल ग्रोथ है, तो हमारा देश जो है वो डेवलप्ड स्टेज कहलाएगा। क्लियर है यहां तक सबको? बताइए यहां तक क्लियर है सबको? बताइए क्लियर बच्चों यहां पे सबको? एक बच्चे कह रहे हैं कि यादव बोर्ड नहीं होता, बोर्ड का पेपर होता है, बोर्ड कैसा होता है बताओ जरा, समझ रहे हो बच्चों? यहां तक क्लियर है बच्चों सबको? अगर ये सारे फैक्टर्स आपके पास हैं तो आप कह सकते हो कि आप डेवलपमेंट एंजॉय कर रहे हो। क्लियर है बच्चों यहां तक? अमीर हमजा आपको क्या क्लियर नहीं है बताइए, बताइए जिसको क्लियर नहीं है क्या है? मैंने कुछ पढ़ाया ही नहीं अभी तक, मैंने सिर्फ फैक्टर समझाए हैं। अगर ये फैक्टर्स ही नहीं समझ में आए तो भाई साहब कैसे समझ में आएगा, तो आगे पूछ लीजिए अभी भी। All clear? GDP define कर दूं तो जीडीपी अभी आएगा आगे भी, और पर यहां बता दूं कि एवरी सेक्टर जो होता है इंडियन इकोनॉमी में, सेक्टर तीन तरह के होते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शरी। तीन तरह के सेक्टर होते हैं, आपने पढ़े होंगे नो डाउट कि पहली बार तो नहीं सुन रहे होंगे शायद आप लोग, है ना। प्राइमरी होता है, सेकेंडरी होता है, टर्शरी होता है। इन तीनों में अपनी जो जो प्रोडक्शन होती है, मान लीजिए प्राइमरी सेक्टर ने 10 रुपए बना के दिए सरकार को, सेकेंडरी ने 10 रुपए बना के दिए, टर्शरी ने 10 रुपए बना के दिए, तो जीडीपी हो गया आपका 30। GDP means the total value of Total value of all goods and services, all goods and services of primary, secondary and tertiary, total value of all goods and services produced in a country, हमारे देश में जो इन तीनों सेक्टर्स ने प्रोड्यूस किया in a particular year. Particular year मतलब जैसे मान लो 2023 की बात कर रहे हैं तो फिर 2023 की प्रोडक्शन गिनेंगे, 22 की बात कर रहे हैं तो 22 की गिनेंगे। That is GDP. Clear है बच्चों? रवि कुमार क्या रिपीट करना है बताइए, क्या रिपीट करना है? अभी जस्ट जीडीपी की डेफिनेशन बताइए। यस अरियांशी बिल्कुल करेक्ट, 30 जीडीपी। क्लियर है बच्चों? चलिए, development also involves how all means of growth can be achieved. Development का मतलब यह भी है कि जैसे आपको ग्रोथ अचीव करनी है वो कैसे करेंगे, क्योंकि आप समझिए आपके पास एक सिचुएशन आज है, आप कह रहे हो मुझे डेवलप्ड होना है, तो आप ये कहना चाहोगे कि आज अगर मेरे पास 100 रुपीज है तो आप डेवलपमेंट में क्या चाहोगे बताओ? क्या 90 रुपीज डेवलप्ड स्टेज है कि नहीं बताइए, यस और नो। क्या 90 रुपीज डेवलप्ड स्टेज है कि नहीं है बताइए, बताइए बच्चों, बताइए बच्चों, क्या 90 रुपीज को आप डेवलप्ड स्टेज कहोगे क्या? यस बिल्कुल करेक्ट, नो हम नहीं कह सकते। हम क्या चाहेंगे इससे अच्छा हो, चाहे 101 ही क्यों ना हो जाए, एटलीस्ट 1 रुपया बढ़ा तो कम से कम डेवलप, कुछ तो डेवलप्ड हुआ। सो आपको डेवलपमेंट में हमेशा जो है जो कंसीडर करना होता है बच्चों वो पास्ट करना होता है। पास्ट से हम सीखते हैं। आज जो हमारी कंडीशन है वो पास्ट से बेहतर है। That is why we are saying कि इंडिया जो है डेवलप्ड हो रहा है। हम फिर क्यों कहते हैं अरे पहले रेलवे नहीं थी, रोड नहीं थे, ऐसे भाई मेट्रो नहीं थी, ऐसी अच्छी एजुकेशन नहीं थी, इतना सिस्टम जो है टेक्निकल नहीं था, इतना एडवांसमेंट नहीं थी। सो पहले के मुकाबले सब हुआ है। That is why we are saying कि डेवलपमेंट जो है वो पास्ट पे डिपेंडेंट होती है। डेवलपमेंट क्या है बच्चों? एक प्रोसेस है। Why we are saying कि डेवलपमेंट एक प्रोसेस है। अरे मैं आज कहूं कि डेवलप हो गया, एक दिन से तो नहीं हुआ हूंगा, धीरे धीरे ग्रेजुअली ग्रेजुअली एकदम हुआ हूंगा। पहले सोचो आप बच्चे को ही देख लो, अगर एक बच्चा होता है, छोटा होता है, तो वो एकदम से बड़ा नहीं होता है, बच्चा धीरे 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 बड़ा हो रहा होता है। तो it's a process, कोई एकदम से सडनली कुछ नहीं हुआ है, एकदम से कंट्री डेवलप नहीं बनी। 1951 में हमारी जो कंडीशन थी वो और आज की 2023 में जो कंडीशन है वो धीरे धीरे ग्रेजुअली इंप्रूव होती गई है। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो?
समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो बताइए। चलिए, so development is a process. Process इसलिए कह रहे हैं क्योंकि टाइम लगता है चीजों को डेवलप होने में, which is influenced by past. अभी मैंने समझाया, आज जो आप हो आप आज से और बेहतर करना चाहोगे। जो माँ बाप आज बच्चों को पढ़ा रहे हैं, बच्चों ने देख लिया कि हमारे मदर फादर पे इतना पैसा नहीं है, सो उन्होंने जितना हमें पढ़ाया ठीक है, हम अच्छी नौकरी इस बेस पे पाएंगे जिससे भी मिलेगी, और अपने बच्चों को फिर और इससे अच्छा पढ़ाएंगे। कोई भी माँ बाप अपने बच्चों को अब से अपने से कम नहीं पढ़ाता, अपने बराबर नहीं पढ़ाता, माँ बाप अपने से ज्यादा पढ़ाते हैं। कोई भी जो कंट्री है जो पहली उसकी स्टेज थी उससे कई गुना ज्यादा आगे काम करना चाहता है, आगे ज्यादा डेवलप्ड होना चाहता है, तो ही development का सेंस है। सो याद रखना बच्चों, development is a process, development influence by past and why, क्यों अभी समझाया, because the way we live today is influenced by the past. जैसे आज हम रह रहे हैं वो सब इन्फ्लुएंस्ड है पास्ट से। हमने देखा पहले रोड ऐसा होता था, देख लिया ठीक है रोड है, अरे यार मतलब एक रोड इधर चला गया, हमें तो सीधा जाना था, अरे यार काश रोड ऐसा जाता, तो सरकार ने रोड फिर ऐसे बना दिया। अरे यार बस से जा रहे हैं बहुत टाइम लग रहा है, सरकार ने फिर क्या हुआ इलेक्ट्रिक बस आ गई, अरे उससे भी काम नहीं चला तो फिर मेट्रो आ गई, अभी अगर उससे भी काम नहीं चला तो बैटरी वाले रिक्शा, और देखो एडवांसमेंट आती जा रही है। So development is a process influenced by the past. Why we are saying, क्योंकि जो आज हम हैं उससे आगे जो है इन्फ्लुएंस होते हैं कि भैया इससे और अच्छा करना है। क्लियर है कि नहीं क्लियर है बताइए, क्लियर है बच्चों? आयुष आप पीछे थोड़ा सा सेकंड पीछे जाके देख सकते हैं, इंस्टेड ऑफ रिपीटिंग कि अभी सब कुछ हुआ है, ज्यादा कुछ हुआ ही नहीं, आप थोड़ा सा पीछे जाके देखिए आपको सब क्लियर हो जाएगा। मैं मानता हूं शायद आप लोगों के स्कूल होंगे, आप लोग अभी अभी आए होंगे, शायद वक्त लग जाता है। SST कैसे याद करें? सो SST पहली बात तो याद करने का सब्जेक्ट है ही नहीं। बहुत गलत फहमी है लोगों के बीच में कि SST को याद किया जाता है। याद किसे करते हैं बताइए मुझे, बताइए याद किसको करते हैं? आप मैथ को याद कर सकते हो? नहीं कर सकते। English को याद कर सकते हो? नहीं कर सकते। आप किसी भी सब्जेक्ट को याद कर ही नहीं सकते हो। मैं पहले बता दूं, याद क्या होता है? अपने मदर फादर, अपने जिसको आप पसंद कर रहे हो उसकी यादें, वो होती है याद करने की चीज। SST, geography, history, polity, economics, ये याद करने की नहीं है। पढ़ाई जो होती है वो समझने की होती है। पढ़ाई याद कब से करने लगे बताओ? पढ़ाई को आपको समझना होता है। ये किसी ने नहीं कहा कि आप ये यहां से याद करके और वहां जाके लिख दोगे, याद होगा ही नहीं। अरे जिंदगी में इतने सारे काम है याद करने के लिए। मम्मी ने बोला था सामान ले आना, ये याद आने वाली चीज है। पापा ने बोला था सुबह स्कूल में जाना, भाई साहब फीस जमा करनी है, ये याद करने की चीज है। SST याद करने की चीज नहीं है, SST समझने की चीज है। आपको चीजें समझनी होंगी कि सर क्या कह रहे हैं। कोई डेवलपमेंट नई चीज नहीं है। आप अपने आप को रख के देखो ना, आप छोटे से बड़े हो गए, अरे सर डेवलपमेंट का मतलब समझ में आ गया, बस। पापा की इनकम पहले कम थी, आज ज्यादा हो गई, डेवलपमेंट समझ में आ गई। घर छोटा था, बड़ा हो गया, समझ में आ गया। अरे गली में रोड छोटा था, आज बड़ा हो गया, समझ में आ गई। इलाके में बड़ी बड़ी बसें आ गई सर, मेट्रो आ गई, डेवलप्ड हो गया, बस खत्म।
समझ आ रही बात? कभी जिंदगी में ये किसी को मत कहना कि भैया याद करना है। अगर कभी यूपीएससी का एग्जाम, एनडीए का एग्जाम, सीडीएस, एसएससी का दोगे और अगर यही आपका स्टाइल रहा कि हमें चीजें याद करनी है, तो जिंदगी में नहीं होगा। जितने लोगों का एग्जाम क्लियर नहीं होता है ना, वो सारे वही लोग हैं जो याद कर रहे होते हैं। चीजें याद करने की है ही नहीं। अरे पढ़ाई कभी याद की जाती है क्या? पढ़ाई समझी जाती है। आप अपने बच्चों को आज से DEVELOPMENT समझाओगे तो यही रट के यही डेफिनेशन चपेट दोगे क्या? बच्चे को कुछ प्रैक्टिकल नया समझाना होगा, और नया तब समझा पाओगे जब आपको चीजें समझ में आएंगी, ना कि याद रहेंगी। क्लियर है बच्चों? समझ गए तो लिखेंगे कैसे बताइए मुझे। DEVELOPMENT अगर मुझे पता चल गया कि DEVELOPMENT में इतने सारे एग्जाम्पल सर ने दे दिए, अरे मुझे याद क्या करना है, मुझे समझ में आ गई चीजें, DEVELOPMENT क्या है, कुछ भी लिख दो जाके। याद क्या करना है? याद करना है ये सब। यही लिखने वाले हो क्या पेपर में? बताओ मुझे, क्या यही लिखने वाले हो क्या? ऐसा थोड़ी है, ऐसा नहीं होता बच्चों। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट देखते हैं। So this concept is not new to all of us. इसीलिए मैं कह रहा हूं कि जो आप कह रहे हो याद करने की, this is not a new concept. हम बचपन से DEVELOPMENT चीजें देखते आ रहे हैं, हम बचपन से डेवलप चीजें देखते आ रहे हैं। कैसे भाई? जो हमारे पास पहले था और जो आज है, कुछ बदलाव देख रहे हो? 9 से 10, 10 से 11 जाओगे, कुछ बदलाव है? वही DEVELOPMENT है। पापा पहले आपको 10 रुपए देते थे पेटीज खाने के लिए, 50 और 100 रुपए मिलते हैं, बदलाव है? आपकी पहले नाक छोटी थी, आज बड़ी हो गई, दिमाग छोटा था बड़ा हो गया, बदलाव है? आपका घर किसी का छोटा होगा बहुत पहले तो फिर बड़ा हो गया, बदलाव है? सो DEVELOPMENT का जो कंसेप्ट है वो नया नहीं है। We all have aspirations, ideas, development and desires to live. जब इंसान पैदा होता है या कोई कंट्री बनती है तो उसकी कुछ उम्मीदें होती हैं, उनके कुछ डिजायर्स होते हैं, उनके कुछ एस्पिरेशंस होते हैं, कुछ एक दिमाग में होता है कि मुझे इससे अच्छा करना है। अब जब आप वो करोगे तो वही DEVELOPMENT है। और DEVELOPMENT तभी हो सकती है जब मन में एस्पिरेशंस, आइडियाज और डिजायर्स हो। जब चाहोगे कि अच्छा हो तब होगा ना। आप ये कहो कि मैं जैसा हूं, जैसी सिचुएशन में हूं, फिर तो आप अंडर डेवलप भी हो सकते हो और डेवलप क्या जिंदगी भर वहां पे भी रह सकते हो। सो प्रॉब्लम आपको समझ में आ रही है कि नहीं? प्रॉब्लम समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है बताइए। DEVELOPMENT कुछ नया नहीं है। And at the same time we also have ideas about what a country should like. हम अपनी तो फिक्र करते ही करते हैं, और हम ये भी सोचते हैं कि यार जहां हम रह रहे हैं, क्योंकि देखो इंसान कभी भी सेफ एंड सिक्योर्ड कैसे फील होता है? जब उसके आसपास का इलाका सेफ एंड सिक्योर होता है। आप कहोगे मेरा देश डेवलप्ड है तो मैं तो डेवलप्ड होऊंगा ही ना फिर, क्योंकि देश किससे बना है? हमसे। अरे रेजिडेंट्स ने उसको देश बनाया, नहीं तो देश में क्या कोई क्या रहता है बताइए? देश में कैसे कहोगे कोई देश है? उसके अंदर लोग जो रहते हैं। अब जो लोग एक नेशन को छोड़कर दूसरे नेशन में जाते हैं वो क्यों जाते हैं? अपनी DEVELOPMENT के लिए।
सो कहीं ना कहीं आपको अपनी कंट्री को भी सोच के रखा हुआ होगा कि कैसा होना चाहिए। आप भी सोचते होगे, कोई लोग मान लो बाहर विदेश में घूमने, अरे यार अपना इंडिया भी ना ऐसा होना चाहिए, अपने इंडिया में ये होना चाहिए। सो आप इमेजिन कर रहे हो अपनी इंडिया की डेवलपमेंट के लिए, और यही है फिर आपकी और अपने देश की डेवलपमेंट। आप अपनी डेवलपमेंट की भी चिंता करोगे और बोलोगे यार कंट्री में इंडिया में होना चाहिए, क्योंकि जब इंसान बाहर कमाता है तो वो क्या कहता है, अरे यार 1 करोड़ तो मैं कमा रहा हूं, पर यहां जैसे रोड है ना वो भी अगर होते तो और मजा आता अपने देश में। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? क्लियर है बच्चों? एस्पिरेशन मतलब बच्चों उम्मीदें। प्रथम शालिया पर कैपिटा इनकम मतलब जैसे मैं हूं और आप हैं, तो आपकी अपनी इनकम मेरी अपनी इनकम, तो हम दोनों की अपनी अपनी इनकम है ना, तो इसे कहते हैं पर कैपिटा इनकम, मतलब एक एक इंसान की इनकम। क्लियर है बच्चों? क्लियर है बच्चों? पर कैपिटा इनकम का मतलब समझ में आ गया? क्लियर है बच्चों? बच्चा GDP and per capita means ये है, GDP means gross domestic product, जो तीनों सेक्टर है वो जो प्रोडक्ट करते हैं, टोटल जो उनकी प्रोडक्ट का जो प्रोडक्शन होता है उसको टोटल करते हैं तो जीडीपी होता है। और पर कैपिटा इनकम मतलब एक इंसान की इनकम, पर इंसान की इनकम। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट देखते हैं। So do you think all this possible in non democracy? क्या ये सब नॉन डेमोक्रेटिक में पॉसिबल है कि आपको आपकी फ्रीडम दे दी जाए, कंट्री जो है आपके अकॉर्डिंग चले? क्या ये सब पॉसिबल है? नो। क्या ये पॉसिबल है बच्चों? नो। क्यों पॉसिबल नहीं है? अरे जो तानाशाह देश है, जो ऑटोक्रेटिक है, आपने फ्रांस पढ़ा था भाई, है ना, आप यूरोप का पढ़ के आए हो, और तो और छोड़ो ब्रिटिश का ही देख लो, आपके कंट्री में रह के आपको क्या करने देते थे बताइए। सो ये जो सारी चीजें आप देख रहे हो, ये आइडियाज, आपके विचार जो आप चाहते हो कि मैं खुलकर बोलूं, जो आप चाहते हो मैं खुलकर सोचूं, मैं डेवलपमेंट की बात करूं, ये सब चीजें जो हैं कहीं ना कहीं नॉन डेमोक्रेटिक में पॉसिबल नहीं है। ये केवल डेमोक्रेटिक कंट्री में ही पॉसिबल है, जहां पर आपको इतना सोचने की और इतना बोलने की आजादी होती है। क्लियर है बच्चों? चलिए नेक्स्ट देखते हैं। So all such ideas are to be filled only in a democratic form of government. So हम ये कह सकते हैं कि ये जो एस्पिरेशंस है, आपके आइडियाज हैं, जो आपके विचार हैं, ये केवल डेमोक्रेटिक कंट्री में ही फुलफिल हो सकते हैं, केवल डेमोक्रेटिक कंट्री में ही फुलफिल हो सकते हैं। समझ में आ रहे बच्चों? क्लियर है? क्लियर है बच्चों?
ठीक है। So here people have the right to vote, speak, move and live freely. So क्या होता है, जो डेमोक्रेटिक कंट्री होती है वहां पे लोगों को बोलने का अधिकार होता है, मूव करने का, एक जगह से दूसरी जगह जाने का, मतलब दिल्ली से यूपी, यूपी से बिहार जाने का अधिकार है और फ्रीली रहने का अधिकार है। यहां पर कोई पुलिस या आर्मी आपको ये नहीं कहती कि भाई साहब हाँ आप यहां से कहीं और नहीं जा सकते, आप हमारे अब जो है ना कब्जे में रहोगे। लोग फ्रीली कहीं भी आ जा सकते हैं, कमा रहे हैं, खा रहे हैं, जा रहे हैं, बोल रहे हैं, सब कुछ है। सो ये सब कहां हो रहा है बच्चों? डेमोक्रेटिक कंट्री में। क्या हो रहा है बच्चों? डेमोक्रेटिक कंट्री में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। So if a country does not provide freedom, अगर कोई कंट्री फ्रीडम नहीं प्रोवाइड करती, आजादी किनको? टू their citizens, कि भाई आपको बोलने नहीं दिया जाएगा, आपको वोटिंग का अधिकार नहीं है, आपको कोई भी ऑर्गेनाइजेशन एसोसिएशन बनाने का अधिकार नहीं है, कोई फंडामेंटल राइट नहीं है। In all aspects that country can not be called a developed country. जब आपकी कंट्री आपको अलाउड ही नहीं करती ये सब करने के लिए, तो आप कैसे कहोगे कि आप डेवलप्ड कंट्री में रहते हो? डेवलपमेंट मतलब सबकी आजादी, सबकी ग्रोथ, सबकी इकोनॉमिक ग्रोथ, सबके पास पैसा, सब फ्री मूव कर रहे हैं, बट यहां तो आप करने ही नहीं दे रहे हो। सो आप उसको फिर डेवलप कंट्री नहीं कह सकते। डेवलप कहने के लिए क्या होगा, आपको सारे एस्पेक्ट्स को जो है वो ओके करना होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, meaning of development goals to different categories of person. अलग अलग लोगों के लिए डेवलपमेंट के जो गोल्स हैं वो अलग अलग कैसे हो सकते हैं? भाई एक जो लेबर है जो रोड पे काम कर रहा है उसका डेवलपमेंट गोल अलग है, और जो एक टीचर स्कूल में काम कर रहा है उसका डेवलपमेंट गोल अलग है। जो एक बस ड्राइवर जो अपनी गाड़ी चला रहा है उसका डेवलपमेंट गोल अलग है, और जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं उसका डेवलपमेंट गोल अलग है। सभी के अपने अपने डेवलपमेंट गोल हैं, जरूरी नहीं है कि वो सेम हो, because her person के पास अपना दिमाग है, हर पर्सन की अपनी प्रायोरिटी है। हो सकता है किसी को पहले खाना पसंद हो पढ़ने से पहले, और किसी को पढ़ने पहले पसंद हो बजाय कि खाने के। सो अलग अलग है। So do we all have same goals? क्या हमारे गोल सेम है? नहीं। अरे आपका गोल जो है वो 12th class के बच्चे का जो स्पोर्ट्स में होगा उसका गोल सेम नहीं हो सकता, वो क्रिकेट या किसी एथलेटिक में अच्छा करना चाहता होगा। वहीं जैसे मेरा गोल है और आपके जो अदर टीचर्स हैं उन सबका गोल अलग होगा। कोई आपको चाहता होगा कि भाई साइंस में मेरे बच्चे के ज्यादा नंबर आए, मैं चाहूंगा SST में ज्यादा नंबर आए। तो सबके गोल्स जो बटे हुए हैं। वैसे आपका भाई वो चाहेगा क्या कि मुझे भाई साहब खुल के पढ़ने दिया जाए, कोई रोके नहीं, कोई टोके नहीं। वहीं आपका गोल होगा कि यार मुझे भी मेरे भाई की तरह ही फ्रीडम मिले। तो ये सब चीजें होती है, इसलिए हम क्या कह सकते हैं बच्चों, no we do not have same goals. हम सबके जो गोल्स हैं वो सेम नहीं है, because the meaning of development differs for each of us. क्यों नहीं है सेम? क्योंकि हम सबका डेवलपमेंट का जो मतलब है हमारे लिए वो अलग है। मेरे लिए मैं चाहता हूं कि मेरा इंडिया ज्यादा बढ़े, हर किसी के लिए ऐसा नहीं होगा। कोई सोच रहा होगा कि यार मेरे पे ज्यादा पैसा आ जाए मैं बाहर चला जाऊं, अपना विदेश विदेश में रहूं, तो हो गया ना गोल अलग। तो गोल अलग हो गया तो कॉन्ट्राडिक्टरी भी हो सकता है कि जो मेरे को पसंद हो वो दूसरे को ना पसंद हो, और ये बहुत कॉमन है, ये बहुत कॉमन है। So why we have like different meanings, क्यों है बच्चों?
So everyone has their own goals, aspiration, desires and path. हर कोई अपने हिसाब से सोचता है। हर कोई चाहता है कि मेरी इनकम ज्यादा हो, कोई चाह रहा होगा यार मेरे को पढ़ाई में मार्क्स अच्छे आ जाए, कोई चाह रहा होगा जल्दी से फिल्म स्टार बन जाऊं, कोई सोच रहा होगा यार इंस्टाग्राम पे मेरे लाखों फॉलोवर हो जाएं, करोड़ों फॉलोवर हो जाएं, कोई सोच रहा होगा अरे सर हम सबका नाम ही ले लें, समझ रहे हो? यहीं पर देख लो आप, कोई चाह रहा है कि डाउट बता दें, कोई कह रहा है कि सर इंस्टाग्राम के आईडी दे दो, कोई कह रहा है कि सर मतलब हमको जो है ज्यादा मतलब डाउट समझा दो, कोई क्या कह रहा है, कोई क्या कह रहा है, सबका अलग अलग है। जैसे अभी देख लो आप कह रहे हो कि सर नोट्स कैसे बनाए, एक का एक गोल है, है ना। एक कह रहा है सर you are amazing, एक का गोल अलग है। एक कह रहा है कि sir I want to live foreign country, ये इस बंदे का गोल अलग है। तो सबके अपने अपने गोल हैं, सबके अपने अपने एस्पिरेशन, एस्पिरेशन मतलब उम्मीदें, डिजायर, इच्छा। So to achieve their development goals, सब कोई अपना पाथ चुनते हैं। देखो कीड़ा मकोड़े देखें, उनके भी गोल्स हैं, वो अपने हिसाब से चल रहे हैं, आपके अपने गोल्स अपने हिसाब से चल रहे हो। अगर आपको कहीं जाना है तो अगर मान लो जब रेस लगती है तो हर एक को एम क्लियर होता है कि मुझे स्ट्रेट जाना है या मुझे ऐसे घूम के जाना है, क्योंकि एंड क्या है कि जीतना है। सो आप कैसे भी जा सकते हो, सीधा भागो, टेढ़ा भागो, जैसे आप भागो भाई एंड बस पहुंचना है कैसे भी। सो सबके जो है गोल्स अलग हैं, उनको अचीव करने के लिए रास्ते अलग है, सोच अलग हो सकती है। जैसे आप एग्जाम जब अटेम्प्ट करते हो तो क्या होता है, पहले आप कोई करता होगा टफ पहले अटेम्प्ट, कोई करता होगा इजी पहले अटेम्प्ट, और कोई तो पहले आधे घंटे 15 मिनट बैठ के एनालाइज कर रहा होता है पेपर को कि मैं कैसे इस पर क्या स्ट्रेटेजी बना के लेके आया था, क्या करना है क्या नहीं। समझ रहे हो कि नहीं, समझ रहे हो कि नहीं? यस, बहुत बढ़िया छवि प्रजापति, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा है। चलिए, so people set their goals according to their priority. लोग अपने गोल्स को अपनी प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग सेट करते हैं। ये बात सच है भाई, मुझे अगर खाना पहले पसंद है तो मैं फिर अगर मुझे कहीं जाना भी हो तो मैं तो पहले खाना खाऊंगा, है ना। मुझे अगर खाने से पहले मतलब ये हो कि भाई मुझे कोई और चीजें पसंद है, मेरी प्रायोरिटी में कुछ और है, मतलब मैं अपना शेड्यूल बनाता हूं। जब बच्चे अपना अभी एग्जाम टाइम पे जो अपना स्लॉट और शेड्यूल बना रहे होंगे, उनमें जो पहला सब्जेक्ट उन्होंने रखा कि मुझे इस पे ज्यादा फोकस करना है, क्यों किया? क्योंकि उनकी प्रायोरिटी उस सब्जेक्ट की है पहले। सबसे लास्ट में जो बचा है वो सबसे लास्ट में क्यों आया? क्यों? क्योंकि उसकी प्रायोरिटी जो है वो सबसे लीस्ट है। सो ये फर्क रखता है बच्चों कि आपकी प्रायोरिटी किस चीज को लेके है। आप अपने गोल्स उसी अकॉर्डिंग सेट करते हो। जैसे पहला हो गया कि सर पहले तो कैसे भी करके 12th में 99% मार्क्स आ जाएं, पहला गोल तो आपकी प्रायोरिटी ये है। सेकंड सर फिर अच्छी एक सरकारी नौकरी या प्राइवेट नौकरी जैसा भी हो वो मिल जाए। थर्ड फिर सर अच्छी शादी हो जाए, फिर होगा घर ले लूंगा, फिर होगा गाड़ी। तो आप गोल्स ऐसे कर रहे हो। कोई ऐसे बोलता है कि सर सबसे पहले मेरी तमन्ना है कि सबसे पहले मेरी शादी हो जाए बहुत अच्छे से, मतलब पढ़ाई वढ़ाई कुछ नहीं, तो गोल्स ऐसे हो गए किसी के। कोई बोल रहा होगा सर सबसे पहले मेरे को गाड़ी मिलनी चाहिए, मतलब अच्छी महंगी से महंगी गाड़ी ले लूं मैं। सो गोल्स जो है वो पीपल के अलग अलग होते हैं। क्लियर है कि नहीं क्लियर है बताइए?
ठीक है बच्चों, क्लियर है कि नहीं क्लियर है? भाई सबके अपने गोल्स हैं, कुछ भी हो सकता है। ठीक है बच्चों, सो फॉर एग्जांपल लैंडलेस जो रूरल गांव का लेबर है वो क्या चाहता है? वो चाहता है उसे ज्यादा दिन का काम मिले, अच्छी तनख्वाह मिले। अरे लोग अपने हिसाब से गोल सेट करते हैं, ऐसा नहीं होता कि पूरे देश में सब लोग अमीर हैं तो सब यही चाह रहे होंगे कि पहले गाड़ी मिल जाए। कोई कहता होगा पैसा मल्टीप्लाई होके ज्यादा आ जाए, कोई कह रहा होगा अरे यार इस पैसे को बैंक में रख दूं, कोई कहता होगा इस पैसे को मैं लोन पे दे दूं। तो सबके अपने अपने हैं। जैसे हमारा ये जो फार्मर है, ये जो लेबर है, ये क्या चाहता है? ये चाहता है ज्यादा दिन का काम मिले, है ना, ज्यादा दिन का काम मिले और साथ ही साथ बच्चों क्या, ज्यादा दिन के काम के साथ ही उसको तनख्वाह भी अच्छी मिले। इसकी तमन्ना यही है ना, यही हो सकती है। और किसी की बात करें, किसान क्या चाहेगा? उसके जो एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स हैं उनका प्राइस ज्यादा मिले, अरे तभी वो अपने आप को ग्रोथ समझेगा, डेवलप समझेगा। अनएम्प्लॉयड जो यूथ है जिसके पास नौकरी नहीं है, तो भाई जिसके पास नौकरी नहीं है सबसे पहली इच्छा उसकी रोटी की नहीं होगी, उसकी होगी क्या बच्चों? रेगुलर जॉब्स, वो भी अच्छी इनकम के साथ। वहीं एक लड़की, अगर एक लड़की की बात करूं, मान लो बहन भाई है, भाई को बहुत आजादी मिली हुई है, भाई कभी भी आए जाए, कहीं कुछ पड़े, 10,000 रुपए मांगे, माँ बाप ने 10,000 रुपए दे दिए, बट लड़की बेचारी ये क्या है पापा, तो लड़की क्या चाहेगी? मुझे मेरे भाई जैसी आजादी मिले। भाई उसने वो दुनिया नहीं देखी कि उसको और क्या गोल है, उसको बस ये है कि अभी मैं छोटी हूं तो मुझे जो भाई इंजॉय कर रहा है, भाई मेरे को भी यही आजादी चाहिए। सो लड़की क्या चाहती है? अपने भाई के बराबर इक्वालिटी, फ्रीडम, सारी अपॉर्चुनिटी जो एक भाई को मिल रही है। तो आप देख रहे हो अलग अलग लोगों की अलग अलग जो है अप्रोच है, अलग अलग उनके डेवलपमेंट गोल्स हैं और वो उसी के अकॉर्डिंग काम करेंगे। सबकी अपनी अपनी प्रायोरिटी है। ऐसा नहीं है कि इस लड़की को खाना नहीं चाहिए होगा, ऐसा नहीं है ये यूथ खाना नहीं खाने वाला है, ऐसा नहीं है ये फार्मर खाना नहीं खाने वाला है, सब खाएंगे, बट उनकी प्रायोरिटी लिस्ट में उनके अपने ये जरूरी काम है। सो ये जो प्रायोरिटी है वो इसीलिए है और इसी के अकॉर्डिंग वो अपने रास्ते जो पाथ डिजायर्स हैं, जो रास्ता बनाएंगे कि कैसे इसको अचीव करें, उस पर काम करेंगे। क्लियर है कि नहीं क्लियर है बताइए बच्चों? पीयूष कोई दिक्कत नहीं है, प्रीबोर्ड में मार्क्स कम आने से कुछ नहीं होता है। कई बार तो ऐसा किस्मत और ऐसा धमाका हो जाता है बच्चे को, आपको पता चल गया कि मेरे मार्क्स कम है, सो आपके सामने एक टारगेट आ चुका है कि भाई ये तो मेरे इतने पढ़कर इतनी मेहनत करके ये आए हैं, अब मैं इससे ज्यादा करूंगा और इससे ज्यादा मार्क्स लेके आऊंगा। अरे आपके पास मिशन है, आपके पास एम है। बाकी उनका सोचो जिनका 90 आ गया उनको लग रहा होगा कि मेरे तो 90 आएंगे, हो सकता है कम हो जाए या हो सकता है बढ़ जाए। सो वो आपकी कंसिस्टेंसी पे फर्क रखता है कि आप पढ़ भी रहे हो कि नहीं। अगर ये गिल्टी लेके बैठ गए कि मार्क्स कम है और आप क्या ही होगा, देखो दुखी होने से कुछ नहीं होगा, समझ लो ये बात। सो पढ़ाई जरूरी है। क्लियर है बच्चों यहां तक? देवोजीत चक्रवर्ती कहते हैं चाइना कैसे डेवलप कंट्री है क्योंकि वहां पर क्योंकि थोड़ा सा यार हिंदी सही करो, थोड़ा सा खतरनाक बोल रहे हो मुझे लग रहा है, क्योंकि वहां तो डिक्टेटरशिप आप ये कह रहे होगे भाई साहब चाइना में चीप लेबर ये सब हुआ है, चाइना ने हमेशा जो ऐसी स्ट्रेटेजी पॉलिसी बना के रखी, आप पता है आइसोलेट हुआ था, और चाइना कई बार अपने आप को ट्रेड से आइसोलेट करता है, फिर वो इंटरनल अपना डेवलप करता है। डिक्टेटरशिप में डिसीजन तो फास्ट होते हैं ना, ये कौन कहता है कि डिक्टेटरशिप में कंट्री डेवलप नहीं होती है? डिक्टेटरशिप में भी कंट्री डेवलप होती है, बल्कि डिसीजंस तो और फास्ट हो जाते हैं। ये मैंने आपको पढ़ाया भी है लास्ट टाइम कि जो है डिक्टेटरशिप वालों में डिसीजन फास्ट होते हैं, क्यों? किसी की सुननी नहीं है। कोई भी कंट्री, कोई भी राजा जो है डिक्टेटर क्यों ना हो, कोई भी तानाशाह क्यों ना हो, वो ये थोड़ी चाहेगा कि मेरी कंट्री डूब जाए दूसरे के मुकाबले, वो तो यही चाहेगा कि बढ़े। अब उसमें जैसे अपनी पॉलिसी है अपने मनमानी मर्जी से चलाएगा, पर वहां आपको फ्रीडम थोड़ी मिलने वाली है। आप ये सोचो कि अरे सर हमको तो ये वाले राइट ज्यादा, चाइना में इतना नहीं होता है, एक बंदे की चलती है, पता है ना। मुदित कुमार, कोई फर्क नहीं पड़ता कम मार्क्स आने, किसी के भी मार्क्स कम आए कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। प्री बोर्ड थे, याद करो, प्री बोर्ड, बोर्ड से पहले की कहानी है वो, बोर्ड तक आते आते कहानी बदलने में कुछ ही समय लगता है, कुछ ही समय लगता है बच्चों। बच्चों करेक्टरिस्टिक्स वगैरह सब मैं पढ़ा चुका हूं, आप एक बार जो है प्रीवियस में थोड़ा सा बैक जाके देखेंगे आपको समझ में आ जाएंगी चीजें, कोई ज्यादा ज्यादा नहीं पढ़ाया, इतना टफ नहीं पढ़ाया, ठीक है ना बच्चों। डिक्टेटरशिप, शिखा सिंह, डिक्टेटरशिप मतलब मान लो मैं हूं और इंडिया में मेरी चल रही है, कोई प्रधानमंत्री नहीं, कोई मंत्री नहीं, कोई पुलिस नहीं, कोई आर्मी नहीं, मैं जिसको जैसा ऑर्डर दूंगा वो होगा। मतलब आर्मी रहेगी, सब कुछ रहेगी, पर और लोगों की नहीं चलेगी, सिर्फ मेरी मर्जी होगी। मतलब ये मान लो कि हमारे इंडिया में सिर्फ मोदी जी की चले, बाकी कोई मिनिस्टर की नहीं चलेगी, कोई आर्मी का हेड की नहीं चलेगी, जो प्रधानमंत्री ने कह दिया वही होगा। ये होती है डिक्टेटरशिप, ठीक है बच्चों। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। So everyone looks for things which can fulfil their aspiration and desires. और मैं हमेशा जब भी development की बात करूंगा तो मुझे क्या लगेगा, मेरे दो दोस्त बैठे मान लो, एक तरफ सोनू बैठा है, एक तरफ रोहन बैठा है और मैं बीच में बैठा हूं, तो मेरी हमेशा ये दिमाग में चलती रहेगी कि भाई मैं इनसे ज्यादा मार्क्स लेके आऊं। अगर मैं क्लास वाला बच्चा हूं तो, अगर मैं क्लास वाला बच्चा हूं तो मैं तो ये चाहूंगा सोनू और मोनू से मेरे जो मार्क्स है वो हमेशा ज्यादा रहे, और हमेशा दिमाग में चलती रहेगी। सो हर एक बंदा जो development चाहता है, जो एक सोचता है, वो हमेशा उसी के बारे में सोचता रहता है कि यार कैसे अच्छा हो। किसी एक गरीब से पूछना कि भाई उसको जिस दिन तनख्वाह कम मिलती है, उसको जिस दिन भीख कम मिलती है, उसको टेंशन होती है, हर दिन वो दुआ करता है कि भाई उसको ज्यादा से ज्यादा मिले। सो यही है development. तो इसीलिए मैं कह रहा हूं कि हर बंदा जो है वो अपने अपने पाथ को, एस्पिरेशन को डिजायर करने के लिए सोचता रहता है। So it is possible that conflict may arise between two persons और ग्रुप ऑफ पीपल। बहन कह रही है कि नहीं मुझे तेरे जितनी आजादी चाहिए, भाई कह रहा है ऐसे कैसे मिल जाएगी, भाई कह रहा है मेरे को तो पापा ने बोला भाई ऐसा करने के लिए, बहन बोली तो फिर मेरे को भी पापा बोलेंगे नहीं तुझे कैसे मिल जाएगी। सो यहां पर दो लोग ये चाह रहे हैं कि मेरी एस्पिरेशंस पूरी हो, मेरी डिजायर्स पूरी हो, मुझे मोर फ्रीडम मिले। सो बहन की लड़ाई इस समय यह है कि भाई को मिल चुकी है भैया आजादी, अब मुझे भी मिल जाए।
अल्टीमेटली क्या होता है कि आप जब भी development के बारे में सोचते हो तो दूसरे के लिए हो सकता है वो development ना हो, ये बात सच है। क्योंकि आप एक चीज समझो, आप जब भी कोई काम करने जाओगे आप तो अपने हिसाब से करोगे ना यार, आपको अपने आप से मतलब, आप कहोगे मेरी गोल मेरा मर्जी है ना, दूसरे से आपको क्या लेना देना। तो दूसरा वाला हो सकता है जब आप कोई काम करोगे तो दूसरे वाले के लिए नुकसान हो जाए। जैसे फॉर एग्जाम्पल इंडस्ट्रियलिस्ट जो होते हैं, व्यापारी जो लोग होते हैं, बड़े बड़े पैसे वाले लोग, किसी की मान लो बिजली की कंपनी है तो वो क्या चाहेगा, ज्यादा से ज्यादा डैम बनाओ भाई, मुझे तो बिजली चाहिए। उसका एंड गोल यही है कि ज्यादा से ज्यादा बिजली। अब जब बिजली लाने के लिए जो डैम्स बनेंगे और डैम्स के लिए जो लोगों को डिस्प्लेस करना पड़ेगा उनके इलाके से, वेजिटेशन खत्म होगी, नेचुरल वेजिटेशन फर्क आएगा, लोग डिस्प्लेस होंगे, उनका सब कम्युनिटी, सब काम धंधा, लाइवलीहुड सब जो है ना डिस्प्लेस हो जाएगा। तो बड़ा आदमी के चक्कर में छोटा आदमी क्यों पिसे? छोटा कहेगा मुझे तो नहीं चाहिए development, बड़ा कहेगा नहीं मुझे तो चाहिए development. So conflict may arise, conflict आ सकते हैं, क्योंकि एक के लिए आजादी का मतलब दूसरे के लिए नहीं होता। अगर एक कंट्री ने दूसरे पर हमला किया तो दूसरे की उसमें आजादी नहीं है, इसने तो हमला करके टेरिटरी बढ़ा ली पर दूसरा तो छोटा हो गया। सो कॉन्फ्लिक्ट आ सकते हैं। मींस क्या है, let's understand by an example. एक एग्जांपल के थ्रू आपको समझाता हूं कि क्या है development का मतलब। यहां तक क्लियर है बच्चों? कोई बड़ी बात नहीं है, टॉप मारना बहुत आसान काम है। टॉप मारना तो एक दो बार करोगे भाई साहब, कंसिस्टेंसी बनाए रखो, आपको आगे भी 11th में भी टॉप मारना है, एक पे मत सोचो बस। क्लियर है बच्चों? क्लियर है बच्चों? ठीक बानी, ठीक बानी। चलिए आइए। If a country fulfills the aspirations of industrialist for having more dams, जो मैंने आपको डैम का एग्जांपल समझाया, आप उसको एज it is यहां लिख सकते हो। अगर एक कंट्री इंडस्ट्रियलिस्ट का सोचे कि भाई साहब इनके लिए ज्यादा से ज्यादा डैम बनाओ, केवल अमीरों का सोच रही है, तो गरीबों का क्या होगा? तो जो अमीरों का बेनिफिट है, अमीर क्या चाहेगा, देखा आपने, बैंक क्या चाहता है। चलो हम यहाँ पे एक और एग्जांपल दे देते हैं आपको, इंडस्ट्रियलिस्ट पे तो आ ही रहा हूं, चलो इंडस्ट्रियलिस्ट पहले समझा देता हूं फिर एक और आता हूं। सरकार जो देश है इंडस्ट्रियलिस्ट के बारे में सोचती है और उनके लिए ज्यादा से ज्यादा डैम बना रही है। Then at the same time, उसी time it may disrupt the livings of या लाइव्स ऑफ लोकल पीपल। जब डैम बनेंगे तो वो जगह लेंगे, जिस जगह पे बनाए जाएंगे वहां लोग भी रहते होंगे, तो वो लोगों को हटाना पड़ेगा, उनके गाय भैंसों को हटाना पड़ेगा, वो जो काम धंधा करते होंगे छोड़ के जाना पड़ेगा। सो टोटल डिस्प्लेसमेंट होगी। डिस्प्लेसमेंट मतलब जगह से हटाना, डिस्प्लेस, ठीक है, मिसप्लेस मत कर देना, मिसप्लेस मतलब गायब हो जाता है एकदम। सो डिस्प्लेसमेंट होगी, तो इसमें फायदा किसका है? अमीरों का। अरे गरीबों का क्या फायदा है? सो कॉन्फ्लिक्ट हुआ ना। So the aspirations of these people are very different from industrialist. क्यों हुआ? क्योंकि भाई गरीब आदमी अपने हिसाब से सोच रहा था, उसको लग रहा था कि मेरे लिए तो इनकम ये है कि मेरे को तो ज्यादा फसल हो जाए, उसके ज्यादा पैसे मिल जाए, जानवरों का दूध बेच के मैं ज्यादा पैसे कमा लूं, 100-200 रुपए लीटर दूध बेच दूं, तो वो थी। So this why they prefer to have small dams, tanks to irrigate their lands. अरे अगर उनको ये बोला जाए, इंडस्ट्रीज ये बोले अरे आपको पानी मिलेगा, आपको पानी मिलेगा, क्या टेंशन ले रहे हो, इतना बड़ा डैम मिल रहा है, इतना पानी है, जितना मर्जी ले लेना, तो वो तो ये कहेगा भाई साहब इस बड़े के चक्कर में मेरा बाकी इलाका भी तो बदल रहा है, बाकी इलाका भी तो जो गायब हो रहा है, मुझे थोड़ा सा पानी चाहिए खेती करने के लिए।
आपको अगर प्यास लगे और कोई बंदा एक टंकी 500 लीटर के पास ले जाके खड़ा कर दे, ले पी ले पानी, तो क्या वो आपका गोल था उस समय? अरे आपको एक गिलास पानी चाहिए था, आपको इतना पानी थोड़ी चाहिए। सो वो बोलेंगे ना कि हमको डैम्स के क्या करेंगे हम, हमको खेती पानी करने के लिए दिन में 10-15 लीटर पानी चाहिए, 50 लीटर चाहिए, 100 लीटर, 200 लीटर, और तुम दे रहे हो हमें 2.5-3 लाख लीटर क्यूबिक पानी के हिसाब से। सो ये तो नहीं चाहिए। So we all have different development goals. अब क्यों ये उनसे क्लैश कर रहे हैं? Because इनके डेवलपमेंट गोल्स अलग हैं और इंडस्ट्रीज के अलग है। इंडस्ट्री पैसा बनाना चाह रहा है, ये देखो। और एक चीज और ध्यान रखना कि ना तो ये डेवलपमेंट में रुकने वाले हैं ना वो डेवलपमेंट में रुकने वाले हैं। दोनों डेवलप तो चाहते हैं, दोनों के लिए जो विकास चाहिए भाई, दोनों विकास चाहते हैं। कौन चाहता है कि बुरी स्थिति में और जाए? सो दोनों डेवलपमेंट चाहते हैं, बट डेवलपमेंट के जो गोल्स हैं वो अलग हैं बस। ठीक है, क्लियर है? So development of one doesn't mean development for other. Industries की डेवलपमेंट से ये नहीं कह सकते कि गरीबों की डेवलपमेंट होगी, गरीबों की डेवलपमेंट से ये नहीं कह सकते कि इंडस्ट्रियलिस्ट की डेवलपमेंट होगी। दोनों के गोल्स अलग हैं तो दोनों उसी अकॉर्डिंग काम करेंगे। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? बताइए, क्लियर है कि नहीं क्लियर है? क्लियर है बच्चों? और आता हूं एक और एग्जांपल पे। मान लीजिए आप बैंक से लोन लेने जाते हो, आप क्या चाहोगे? जो ब्याज है, जो इंटरेस्ट है वो कम से कम हो, और बैंक क्या चाहेगा? इंटरेस्ट ज्यादा से ज्यादा हो। कॉन्फ्लिक्ट है कि नहीं है बताइए? आप चाहते हो कि भैया मैं सस्ते से सस्ता लोन मिले, और बैंक चाहेगा कि महंगे से महंगा लोन मिले। सो दोनों के गोल अलग है। बैंक कमाना चाहता है, आप अपना पैसा बचाना चाहते हो। समझ में आ रही है कि नहीं आ रही बच्चों? क्लियर है बच्चों? बताइए यहां तक। शैलेश निषाद, क्या समझ में नहीं आया बताइए, बताइए क्या सब कुछ क्लियर है? बताइए बच्चों, क्लियर है यहां तक? सारे एग्जाम्पल मैं आपको वही देता हूं ताकि आप लोगों को लोकली समझ में आ सके। पढ़ा लिखे एग्जाम्पल से शायद उसको इंटरप्रेट करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। क्लियर है बच्चों? चलिए बढ़ते हैं next. So income and other goals, हम सेकंड अपने उस पर पहुंच चुके हैं, पैसा और अदर गोल्स। पैसा मतलब मनी, मनी, एक तरफ मनी है और एक तरफ परिवार है। आपके सामने चॉइस रख दी जाए कि आप परिवार चुनेंगे या पैसा। अब ये कैसे आप सिलेक्ट करोगे डिपेंड करता है आपके डेवलपमेंट गोल्स पर। बहुत सारे लोग प्रैक्टिकल होते हैं लाइफ में, बहुत सारे लोग प्रैक्टिकल होते हैं। उनका क्या होता है कि अगर उनके, मैंने देखा है ऐसा, मेरे कुछ मित्र कुछ दोस्त हैं ऐसे, उनके घर परिवार से उनके सगे संबंधी मर गए, फिर भी उनके आंसू नहीं निकल रहे। पता है क्या रिप्लाई देते हैं? एक दिन तो सबको जाना है, एक दिन तो सबको जाना है।
ठीक है बच्चों, ठीक है बच्चों, क्लियर है बच्चों कि आप सीधी सी बात है सबके डेवलपमेंट गोल्स अलग हैं। सो इनकम आपको प्रेफर करोगे, इनकम आप चुनोगे या अदर गोल्स आपके लिए मायने रखते हैं, ये इससे चैप्टर, इस टॉपिक से अभी क्लियर हो जाएगा। मैं आपको एग्जांपल दूंगा, आप समझ जाओगे और ये क्वेश्चन भी आपका क्लियर हो जाएगा। So have you ever thought about the importance of money in your life? क्या आपने कभी पैसे की जरूरत को अपनी जिंदगी में समझा? अरे ये तो बहुत छोटा सवाल है ना, सबको पता है पैसा कितना अहमियत रखता है। भाई साहब शादी से लेके, जन्म से लेके मरने तक पैसा ही पैसा काम आता है सर, और कुछ काम नहीं आता। ऐसा कुछ लोगों की सोच होगी। मैं इसको नेगेटिव नहीं बोल रहा हूं, मैं इसको पूरी तरीके से पॉजिटिव नहीं बोल रहा हूं, मैं बिल्कुल न्यूट्रल होके आपको दोनों सब्जेक्ट समझाऊंगा। मान लीजिए मैं एक दिन कहता हूं कि मुझे पैसा बहुत अच्छा लगता है और काश मेरी जिंदगी में पैसा हो, कुछ रहे ना रहे कोई फर्क नहीं पड़ता। दूसरे ही दिन मैं कहता हूं यार ऐसा पैसा कमाने का क्या फायदा जब परिवार ही साथ में नहीं है। दो बात मैंने आपको बोली है, एक दिन मैं बोल रहा हूं पैसा बहुत जरूरी है, कुछ हो ना हो चल जाएगा वक्त, और एक दिन मैं आपको बोल रहा हूं कि यार क्या पैसा कमाया, परिवार तो साथ ही नहीं है। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? समझ आ गई बच्चों? सो चलिए देखते हैं अब। So does it serve all the purchases या purposes of your life? Purchases मतलब जिंदगी में जो आप खरीद सकते हो, बिल्कुल पैसा आपकी मदद करेगा, बट क्या वो पर्पसेस सॉल्व करेगा वो आपको समझना है। पैसों के दम पे कितने रिश्ता ले लोगे? पैसों के दम पे क्या आप प्यार पा सकते हैं अपने परिवार का? क्या आप फैमिली फ्रेंड्स बना सकते हो पैसे के दम पे? वो मत कहना बच्चों के पैसे होंगे तो 10 दोस्त आ जाएंगे, वो सिर्फ टेम्पररी है, वो छपरी लोग हैं, बस कुछ समय का आपका पैसे के लालच में चिपक गए हैं, जैसे गुड़ पे मक्खियां चिपकती है ना, बस वैसे ही, बस उतना ही। सो आपको यही चीज समझनी है, क्या ये सारे पर्पस सॉल्व कर सकता है। So let's understand the importance of money. So money एक सिग्निफिकेंट रोल है, करेक्ट है? क्यों है? Because we can not purchase anything और think of our development and wellbeing. मुझे अपने लिए पढ़ाई करनी है तो पैसा चाहिए, मुझे गाड़ी खरीदनी है तो पैसा चाहिए, मुझे खाना खाना है तो पैसा चाहिए, मुझे अपने शरीर पे कपड़े पहनने हैं तो भी पैसा चाहिए। तो इसका मतलब आप हर जो जिंदगी की जरूरत की चीज है जो आप कंज्यूम कर सकते हैं, जो आप कंज्यूम समझिए, जो आप कंज्यूम कर सकते हैं वो पैसे से खरीदी जा सकती है। और मनी नो डाउट एक इंपॉर्टेंट पार्ट है आपकी लाइफ का, मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है, बट होल पार्ट नहीं है। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है पर सब कुछ नहीं हो सकता। पैसा बहुत कुछ है पर पैसा सब कुछ नहीं है। क्लियर है बच्चों? पैसा सब कुछ नहीं है। So does it serve all the purpose for your life? तो क्या अगर पैसा इतना जरूरी है, पैसे से आप सब कुछ खरीद सकते हो, सो क्या फिर हम ये कह दें कि पैसा जो है आपकी सारी पर्पसेस को सॉल्व कर देता है? क्या ये कह दूं? क्या बताइए, कह दूं क्या ये सब? तो देख लेते हैं। So money is important in life.
जो आप डिसीजन ढूंढ रहे हो कि क्या पैसा सब कुछ है, मैंने आपको बोला पैसा बहुत कुछ है पर पैसा सब कुछ नहीं है। बहुत कुछ तो है ही है, क्योंकि हम पैसे से सब कुछ खरीद सकते हैं। अगर आपको गाड़ी में घूमने जाना है तो भी आप पैसे जाओगे। घर से बाहर निकलते ही आपको पैसे की जरूरत पड़ती है, क्योंकि भाई घर से बाहर निकलोगे, स्कूल जाना है, रिक्शा बाइक कुछ तो खरीदोगे, कुछ किराए पे लोगे, भाड़े पे लोगे, तो पैसा चाहिए। तो पैसा तो भाई बहुत कुछ है पर सब कुछ नहीं है। क्यों? Because there are other goals that a person always looks for. और भी चीजें हैं। घर से बाहर निकले, एक दोस्त मिल गया अपनी साइकिल पे आपको ले जाते हुए, भाई बैठ ले जाता हूं स्कूल, अरे यार क्या ही बात है, चल पड़े। आ गया एक प्यार मोहब्बत, सेफ सिक्योरिटी आ गई, मैं अपने दोस्त के साथ जा रहा हूं। वहीं आप मान लीजिए किसी के घर में, भगवान ना करे ऐसा हो, पर ऐसा एक दिन होना है, ये तो सत्य बात है, किसी घर में कोई दुख घटना हो गई, अब पैसा आपके पास बहुत है, बुला लोगे लोगों को, पैसा देके 100-100 रुपए दोगे कि आ जाओ रो लो, नहीं। जब बिलोंगिंगनेस होती है, प्यार मोहब्बत होती है, वहां लोग खुद चिंता करते हुए आपके घर पहुंच जाएंगे। ये आप पैसे से नहीं कमा पाओगे। चेहरे पे दुख है बहुत ज्यादा, किसी के मुंह पे नोट की गड्डी फेंक के मारोगे, हंस हंस के दिखाओ किसी को, क्या कोई हंस सकता है पैसों से? बताइए मुझे। बहुत जिंदगी में दुख है किसी के, हंसाने के लिए आपको किसकी जरूरत पड़ेगी? एक इंसान की, जो आपको उस समय चुटकुला सुनाएगा या आपके चेहरे पे कोई ऐसी मुस्कान वाली बात कर देगा कि जिससे मुस्कान आ जाए। बट गड्डी से, पैसों से कभी मुस्कान नहीं आने वाली। ऊपर से गड्डी जाके नाक पे लगी ना तो सामने वाला पलट के मारेगा और चार कि बच्ची कुची आंसू तो आ ही रहे थे, नाक भी टेढ़ी कर दी। समझ रहे हो कि नहीं? क्लियर है कि नहीं बताइए? क्लियर है यहां तक? चलो, सो हम क्या देखते हैं हमेशा बच्चों, हम ढूंढते हैं दोस्त, हम ढूंढते हैं परिवार, हम ढूंढते हैं सिक्योरिटी, हम ढूंढते हैं आजादी, हम ढूंढते हैं इक्वल ट्रीटमेंट। मेरे को देश में बहुत पैसा मिला पर बोलने नहीं दिया जाता। मेरे को देश में बहुत पैसा मिला पर मेरे को जिससे प्यार करता हूं मैं उससे शादी नहीं करने दे रहे। क्या समझ रहे हो? समझ रहे हो कि नहीं, है ना? मेरा परिवार ले गए मुझसे दूर। कुल मिला के आपको एक ऐसा कंपनी ने ऑफर दे दिया, मान लीजिए एक कंपनी ने ऑफर आपको दे दिया कि मैं आपको साल का 10 करोड़ रुपया दूंगा, बट आप अपने परिवार से नहीं मिलोगे, आप ना शादी कर सकते हो, ना आप कुछ बोल सकते हो, मैं जो कहूंगा गूंगे की तरह, रोबोट की तरह सिर्फ सुनते जाओ। तो बताओ क्या क्या करोगे 10 करोड़ रुपए का? कहां रखोगे 10 करोड़ रुपए को? बताओ, समझ रहे हो कि नहीं? समझ रहे हो कि नहीं? समझ रहे हो कि नहीं? सो let's understand. जो नहीं समझ रहे चलिए समझा देते हैं। प्यार, मोहब्बत, परिवार, आजादी, सुरक्षा, सेफ्टी, सिक्योरिटी, फैमिली, फ्रेंड्स, ये बहुत जरूरी है जिंदगी में भाई, बहुत जरूरी है। शादी होगी ना तो दो ही दोस्त आएंगे वही तोहफा लेके कि भाई ये ले। पैसे वाले होगे ना अकेले खड़े रह जाओगे।
सामने वाली पार्टी भी ये कहती है कि अरे क्या है एटीट्यूड वाला बंदा, इतने बंदे, ज्यादा पैसे वालों की शादियां होने में बड़ी प्रॉब्लम होती है। वो कहते हैं अब भाई हम तो गरीब आदमी है, मान लो आपको कोई ज्यादा फिल्मों में देखा है ना, अमीर आदमी को गरीब लड़की पसंद आ गई, कम पैसे वाली पसंद आ गई, फिल्मों में तो बन जाती है कहानी, असली में नहीं बनती। लड़की के फादर ये कहते हैं अरे यार इतना पैसे वाला पता नहीं कितना दहेज मांगे, चाहे मांगो ना मांगो, पहले वाला बंदा एक स्टेप पहले पीछे हो गया, तो ज्यादा दिक्कत हो जाती है। चलिए, so suppose you are a hard working CEO of any company. मान लीजिए आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझा रहा हूं, आप एक कंपनी के बहुत बड़े सीईओ हैं, बहुत बड़े मतलब क्या सीईओ ही हैं आप, मान लीजिए एक कंपनी के सबसे बड़े अधिकारी हैं आप, ऑब्वियसली बात है पैसा भी बहुत कमाते होंगे। So to fulfil company's aspirations you work 10-12 hours. Company ने आपको टारगेट दिया है, आप 10 से 12 घंटे काम करते हो, बहुत बढ़िया, कंपनी पैसा भी देगी बदले में आपको, आप कंपनी के सीईओ हैं भाई साहब, आप 10 से 12 घंटे काम करते हैं और you earn a good income, और आपको कंपनी बदले में बहुत पैसा देती है, 10 करोड़ 20 करोड़ जो भी आप दे। So however this job does not give you enough time to spend time with your family and friends. पैसा बहुत मिल गया, आपके घर में गाड़ी खड़ी है, आपके घर में बंगला बंगला सब एकदम अच्छे से बढ़िया बन रखा है, जिंदगी एकदम फुल टू आराम में चल रही है, ऐश में, बहुत कैश है आपके पास, पर आपके पास इतना सा एक छोटा सा आदमी नहीं आता, लेबर भी नहीं आता आपके कदम, मतलब समझ लो गेट पर, भिखारी भी कहता है जाऊंगा तो साहब के सिक्योरिटी गार्ड है मारेंगे, मैं नहीं जाऊंगा। मतलब मैं ये आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आपके परिवार तो बहुत दूर की बात है, एक अनजान व्यक्ति भी आपके दरवाजे पे आ नहीं सकता। आपके पैसे ने इतना सिक्योर आपको कर दिया है, आप अपने परिवार से नहीं मिल सकते हो, आप पे टाइम नहीं है, आपको लगता है माँ रो रही है रोज रोज, अरे ये तो क्या है, ये रोज बचपन से देखता आ रहा हूं माँ को रो रही है, ये रोज का काम है। पापा है, बेटा आता नहीं है घर पे, इनके तो टर टर रोज की चलती है, क्या है ऐसा सुनना। पैसा आ गया ना अब तो दिमाग में सिर्फ पैसा चल रहा है, परिवार नहीं है अभी, समझ रहे हो। आप सीईओ बड़े कंपनी के तो आप उतना ही प्रैक्टिकल सोचते हो कंपनी के लिए, उतना ही आप परिवार के लिए सोच रहे हो। बहन है राखी तो क्या हो गया, एक दिन नहीं बनी तो कुछ हो थोड़ी जाएगा, मर थोड़ी जाऊंगा मैं, पैसे के लिए कर रही है बस, राखी बांधेंगे पैसा लेंगे, समझ रहे हो। सो जब आदमी प्रैक्टिकल हो जाता है, पैसे वाला हो जाता है बहुत ज्यादा, तब ऐसे विचार आते हैं। और एक तरफ एक और कहानी बताऊंगा जहां पर पैसा नहीं होगा पर परिवार जरूर होगा। सो इस व्यक्ति को बहुत पैसा मिलता है, अच्छी कंपनी में काम करता है, पर परिवार के साथ एक वक्त नहीं मिलता साथ में बैठने का। ठीक है बच्चों, so does this job fulfilled your aspiration, या फिर इस बंदे की एस्पिरेशन पूरी करती है। भाई आपको पैसा चाहिए था, आपको पैसा मिल गया, अब परिवारवाद और प्यारवाद कुछ नहीं है। So it is also noted, ध्यान दीजिएगा, that the goals other than income becomes very important to survive. अब क्यों इंपॉर्टेंट है? इस बंदे को बीमार हो गया, यही सीईओ था जिसका बहुत पैसा था, नौकर थे, चाकर थे, सब कुछ था, पैसा ही पैसा था, तो लोगों की बहुत वहां पे वेटिंग रहती थी हमेशा ही कि भाई साहब हाँ हमारा मालिक है। अब एक दिन ये बंदा बीमार हो गया, नौकर गया एडमिट करने, एडमिट कर दिया, साहब है, हक निभा रहे हैं। कितने दिन नौकर वहां बैठेगा बताइए? एक दिन बैठ लिया होगा, दो दिन बैठ लिया होगा। नौकर का भी तो अपना परिवार है, बीबी ने फोन कर दिया चुपचाप आ जाए यहाँ पे, नहीं तो टांगे तोड़ के फोल्ड कर दूंगी। हम किसके भरोसे हैं भाई? तू तो मालिक के भरोसे, हम तेरे भरोसे, तो तू इधर आ। बुला लिया अपने पति को। अब मालिक अकेला पड़ा है। जो अपना परिवार का आदमी होता है वो अपना काम धाम सब छोड़कर सिर्फ आपके प्यार की खातिर वहां पे इंतजार करेगा जब तक आप ठीक नहीं हो जाओगे। नौकर है, पटक के स्ट्रेचर पे भागेगा, ये लो मेरा मालिक, और इसके अकाउंट से पैसे काट लेना। डॉक्टर भी आएगा, बोलेगा हाँ भैया इसके सूचना मरने की, जीने की, इसके इंप्रूवमेंट की किसको दूं, इसका तो कोई परिवार वाला ही नहीं है पीछे, तो कैसे होगा? सोचो ना, ऐसी सिचुएशन बन जाए और जिसका कोई ना हो, फिर क्या करोगे? पैसे का क्या करोगे? गड्डियां बिछा कर बैठोगे कि ये देखिए मेरे ये गांधी जी हैं 1000 रुपये नोट वाले, ये मेरे 2000 नोट वाले, ये 500 वाले गांधी जी, इनसे बातें कर लो। सोचिए सिचुएशन, समझ रहे हो कि नहीं? चलिए, so materials and goods are not all we need to live. So हमें इन चीजों की जरूरत के, ऐसा नहीं है कि इनकी नहीं पड़ती, केवल पैसा मिल गया, गुड्स मिल गया, इनसे ही जिंदगी कट जाएगी, नहीं। That all are not need to live, ये जरूरी नहीं है। Money can be a factor on which our lives depend. Money एक जरिया है जिसपे हमारी जिंदगी निर्भर है, पर जिंदगी जीने के लिए परिवार की जरूरत है। पैसे से थोड़ी जिंदगी जी जाती है। आप क्या करो, रोज रोज बाहर से करोड़ों का पैसा खाना खाना के भी जब घर पे कोई ध्यान रखने वाला ना हो, मां पूछने वाली ना हो, पापा ये रोक टोक करने वाले ना हो, राखी पे बहन ना आए और आप मर गए, चार लोग रोने वाले ना हो, तो पैसे का क्या फायदा? क्या फायदा पैसे का बताइए? आप समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? कितनों को एग्जाम्पल से समझ में आ गया है कि भाई money is important factor, but ये हमारे पर्पसेस को सॉल्व नहीं करता है कंप्लीटली। समझ आ रही नहीं आ रही बात? समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है बात? क्लियर है बच्चों? और जिनको लग रहा है स्कूल से बच्चे आए होंगे, मम्मी ने बोला होगा बेटा खाना खा ले, आपका बैग वैग एकदम साइड में रखवा के आपके भाई फ्रेश खाना आपको दिया होगा, आपको देख रहे होंगे कि मेरा बेटा सही से खा रहा है नहीं खा रहा है, माँ देखे कि बच्चा शरीर से डेवलप कर रहा है नहीं कर रहा है, पढ़ रहा है नहीं पढ़ रहा है। ये पैसा नहीं कर सकता, ये सिर्फ फैमिली, फ्रेंड्स, ये प्यार वाली माँ कर सकती है बस। इसलिए आप सोचो पैसा जरूरी है कि माँ बाप। चलिए चलिए नेक्स्ट देखते हैं। So but ignoring other factors, यानी कि अगर मैंने परिवार को, पैसे को सिर्फ प्रायोरिटी दी और बाकी चीजों को अगर इग्नोर किया, so that would also not possible, वो जरूरी नहीं है। क्यों जरूरी नहीं है? अभी उस मालिक लड़के का एग्जाम्पल दिया मैंने जो एडमिट हो गया, पैसा तो था, अब कुछ नहीं है तो जिंदगी कैसे जिएगा? तो वो भी ये चाहेगा कि पैसे के साथ मुझे अदर फैक्टर्स भी मिले। समझ आ गई बात बच्चों?
चलिए, इंपॉर्टेंस ऑफ फैमिली बहुत जरूरी है, मां बाप का प्यार बहुत जरूरी है, दोस्तों का भी होना जरूरी है। मैं कह रहा हूं कोई एक पर्टिकुलर चीजों का अधिक हो जाना, एक्स्ट्रा हो जाना जरूरी नहीं है। मां बाप के अलावा दोस्त भी होते हैं यार। कई बार इंसान ऐसी सिचुएशन में फंस जाता है जहां मां बाप को नहीं समझा सकता। इसमें दो बातें हैं, एक बंदा तो ये चाहेगा, एक ही बंदा है जो एक बार को ये सोचेगा मैं माँ बाप को टेंशन ना दूं, दूसरी बार ये सोचेगा यार ये पुराने जमाने के मैं जो समझाना चाहता हूं वो नहीं समझेंगे। जैसे प्यार मोहब्बत की कहानी होती है, लड़का कहता है कि जब शादी के टाइम पे कि माँ बाप पूछते हैं कि भाई कोई लड़की पसंद है, तो वो बोल नहीं पा रहा है। लड़की जब पूछते हैं कोई पसंद है, वो लड़की बोल नहीं पा रही है। वो एक्चुअल में बोलना चाहते हैं, वो अपने दोस्तों से वो बात शेयर करते हैं कि यार मुझे ना वो लड़का पसंद है एकदम चपलू सा है ना। लड़का भी कहता है उधर मुझे भी वो वही पसंद है, वो जो मेरे को चपलू कह रही थी। सो ये दोस्तों से बात हो सकती है। माँ बाप को बोलोगे मुझे चपलू लड़की पसंद है, चपलू लड़का पसंद है, चप्पल निकाल के मारेंगे, कहेंगे क्या चपलू चपलू लगा रखा है इधर, है ना। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? अरे भैया मेरी एज जान के क्या करोगे, तुमको क्या लग रहा है बाल कम है तो एज ज्यादा है, बुढ़ापा चल रहा है क्या? अरे 30 में ही है यार, तुम लोग क्या कैसी बातें कर रहे हो, समझ रहे हो कि नहीं? एक पता नहीं कौन बच्चा कह रहा था कि भाई साहब ऐसा लगता है 40-45, तुम्हें शर्म नहीं आती ये बात कहते हुए? हैं, तुम्हारी जबान नहीं लड़खड़ाई ये बात कहते हुए कि मुझे 40 साल का बना रहे हो तुम। अगले टाइम होगा बच्चों money and credit, so we can not ignore them, हम इसको इग्नोर नहीं कर सकते, है ना। हम इसको इग्नोर, मुझे हंसी आ रही है आपके कमेंट देख के, है ना, हम इसको इग्नोर नहीं कर सकते। So although these factors are not measurable, अब हम माँ के प्यार को नहीं गिन सकते। माँ के प्यार को क्या बोलेंगे, मेरी मम्मी ने आज मुझे 10 किलो प्यार किया है, पापा ने मुझे 50 किलो डांट मारी है, क्या ये सोचोगे क्या भाई? माँ बाप के डांटने को भी गिनोगे क्या? अरे 2 किलो ही सिर्फ डांटना है, 3 किलो डांटा ना तो इसका एक्स्ट्रा चार्ज लगेगा। ऐसा कर सकते हैं क्या? बताओ मुझे, बताओ ऐसा कर सकते हैं क्या? Comparing states on the basis of development आ रहे हैं इस पर सार्थक, आगे है अभी कहानी बहुत बाकी है। येट they are significant, बेशक आप अपनी मां के प्यार को ना नाप पाओ, अपने दोस्त की दोस्ती को ना नाप पाओ, कैसे बोलोगे मेरे दोस्त ने मुझे 15 किलो दोस्ती दी है, ऐसे नापोगे? नहीं नाप सकते। But yet these are very important, बहुत जरूरी है जिंदगी जीने के लिए। और क्यों जरूरी है ये आप पढ़ चुके हो, है ना, बहुत जरूरी है। चलिए नेशनल डेवलपमेंट पे आ गए भाई साहब, राष्ट्र के विकास पर आ चुके हैं। कितनी खुशी हो रही है ना, प्यार मोहब्बत की बातें करती तो सबके एकदम लाल गाल हो गए, सबके सब कहीं ना कहीं भाई साहब बस भगवान से 2 दिन छोटा हूं आप। हाँ सही बात है, तुमने भगवान की उम्र देख ली है ना, मुझे भी वहीं पहुंचाने के उसमें लग रहे हो तुम लोग। इनकम कितनी है मेरी? अरे यार 2 वक्त की रोटी, माँ का प्यार, बाप का साथ मिल रहा है, परिवार का साथ मिल रहा है, यही इनकम है असली इनकम। इनकम से क्या करोगे, नहीं भी मिलेगी तो घर वाले खिला देंगे खाना, ठीक है ना। नमस्कार नमस्कार, ठीक है वर्षो, चलो आप लोगों को समझ में आ चुका है। चलिए आते हैं सो अगर नेशनल DEVELOPMENT की बात करें बच्चों, मैं स्पेशली अगर इंडिया की बात करूं आप लोगों से, तो आप मुझे एक बात बताइए कि इंडिया में DEVELOPMENT के लिए आप जो कुछ देख रहे हो, तो आप ये तो कह रहे हो ना कि इंडिया डेवलप हो रहा है, हो रहा है कि नहीं हो रहा है? तो क्या आप ये कह सकते हो नेशनल DEVELOPMENT हो रही है? बिल्कुल हो रही है। इसके लिए कुछ फैक्टर्स होते हैं, क्या होते हैं वो हम अभी पढ़ लेंगे, है ना। So everyone has their way of thinking about development. अभी एक बच्चे की थिंकिंग अलग थी, एक बेटी की थिंकिंग अलग थी, एक लेबर की थिंकिंग अलग थी, फार्मर की थिंकिंग अलग थी, मेरी थिंकिंग अलग है, आपकी थिंकिंग अलग है, हम सबके DEVELOPMENT के लिए अलग है। Yes, they have different goals. Why? Because all of us, जितने भी हम लोग देख रहे हो, बच्चा, फार्मर, लेबर, टीचर, स्टूडेंट, जो कोई भी है, हम सबके अपने अपने DEVELOPMENT गोल्स हैं, ठीक है। So it might be possible that every person's ideas for national development also not match. अरे मैं कहूंगा मेरे देश में सड़क बहुत ज्यादा अच्छी होनी चाहिए, दूसरा बोला पागल है क्या, सड़क पर सोएगा क्या, घर अच्छे होने चाहिए। एक बोला पागल है क्या, घर करके क्या करेगा, इनकम बहुत होनी चाहिए। एक बोला पागल है, घर होना चाहिए, इनकम होनी चाहिए, सब कैसी फालतू की बातें कर रहे हो तुम। मैं कह रहा हूं देश में सबको फ्रीडम होनी चाहिए, कहीं घूमो बिंदास, इंस्टाग्राम पाउट बनाया, किधर भी सेल्फी डाली, ये आजादी है। चौथा है पागल है, इंस्टाग्राम फोटो डालेगा, 24 घंटे इंस्टाग्राम करेगा। अरे मैं तो कह रहा हूं मैं कहीं भी घूमू बिंदास एकदम, मनाली जाऊं, इधर जाऊं, उधर जाऊं, ये आजादी है। तो इन चारों पांचों दोस्तों के जो गोल है वो मैच नहीं कर रहे हैं, ये देश को अपने अपने हिसाब से DEVELOPMENT में देखना चाहते हैं। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? क्लियर है कि नहीं क्लियर है? बताइए बताइए, क्लियर है? चलिए, so what when we talk about national development, जब हम देश की DEVELOPMENT की बात करते हैं, अभी तक हमने फार्मर की DEVELOPMENT देखी जो अपने एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स के लिए ज्यादा पैसा चाहता है। मैंने बहन की बात बताई जो भाई के बराबर आजादी चाहती है। मैंने यूथ की बात बताई जिनके लिए DEVELOPMENT गोल क्या है बच्चों, यूथ के लिए DEVELOPMENT गोल क्या है, अच्छी नौकरी साथ में अच्छी इनकम, ये चाहता है वो। अब मैं देश की बात कर रहा हूं, देश के लिए क्या है? So we must consider the whole country's development. जब मैं नेशनल DEVELOPMENT की बात करूंगा, इंडिया की DEVELOPMENT की बात करूंगा, तो मैं फिर हर स्टेट की DEVELOPMENT की बात करूंगा, क्योंकि इस उंगलियों से ना हाथ बनाए। मैं कहूं मेरा हाथ बहुत अच्छा है, अरे हाथ से क्या करोगे, उंगलियां भी तो अच्छी होनी चाहिए, है ना। ये परिवार बहुत अच्छा है, एक घर बहुत अच्छा है, मतलब एक परिवार जैसे बोल रहे हैं कि ये परिवार बहुत अच्छा है, तो कैसे मम्मी पापा अच्छे होंगे, बच्चे अच्छे होंगे। ऐसा थोड़ी कोई कोई बच्चा ऐसा होगा खराब सा, चलते फिरते अंकल कहते हैं आंटी तुम ना बहुत चिड़चिड़ी हो। बोला कैसे, मैंने अंकल के साथ लड़ते हुए देखा था तुम्हें, है ना, ऐसे। अब जैसे चलते चलते टीचर से कहते हो ए टीचर तुम ना बहुत ज्यादा खतरनाक हो। बोला क्यों? बोला तुम हमको नंबर नहीं देती। होते बहुत सारे बच्चे, उनको वो टीचर पसंद नहीं होते जो उनको नंबर आसानी से नहीं देते। तो जो टीचर डिफिकल्ट सिचुएशन में उनके नंबर खींच लेते हैं, जैसे बोर्ड में खिंचाई बिल्ले से हो जाओगे, बिल्ला बन जाओगे आप। अरे वो मैडम की गलती थी, मैं तो सब कुछ लिख के आया था।
क्या लिखा है ये सब नहीं पता। सो DEVELOPMENT जो गोल्स होते हैं वो सबके अलग अलग होते हैं, लोगों के भी अलग हैं, इसलिए देश के भी अलग हैं। सो हमें क्या है, जब हम बात करेंगे कंट्री के DEVELOPMENT की तो हम बात करेंगे पूरे नेशन की, होल नेशन की। So we can say that national development क्या है, is a development of every person, हर इंसान की DEVELOPMENT और group living in the country. एक एक आदमी अगर डेवलप्ड है, एक एक आदमी, एक एक राज्य की DEVELOPMENT है, आदमी फिर आदमी से बड़ा राज्य, राज्य से फिर नेशन। तो अगर इंसान की DEVELOPMENT है, हर इंसान डेवलप्ड है, जब चाहा जिस मन में आया, मन में आया एकदम अभी अमेरिका पहुंच जाऊं, तुरंत फ्लाइट पकड़ी पहुंच गए। एक बंदा बोला यार अभी के अभी एकदम से डोमिनोज हो जाए, तुरंत खाना मंगा लिया। सो जो आप सोचो, जो इच्छा पूरी हो जाए तो डेवलप्ड कंडीशन में हो आप। सो आप डेवलप्ड कंडीशन में हो। किसको सोचना पड़ता है मजबूरी में? अरे गरीब को। वो सोचता है मेरे पास इतना ही पैसा है, मुझे इसी पैसे से बच्चों को पढ़ाना भी है। एक माँ बाप से पूछ रहा है जिनकी इनकम बहुत कम होती है, उसी इनकम में बच्चों को पढ़ाना है, उसी इनकम में उसकी दवाई बीमारी, उसी इनकम में घर का किराया, उसी इनकम में आगे आने वाले खर्च और उसी पैसे में सेविंग। सो जो डेवलप कंडीशन होती है तो फिर ऐसा थोड़ी होता है। डेवलप आदमी कैसा होता है, देखा नहीं ऐसा जो ज्यादा पैसे वाले बच्चे होते हैं कैसे होते हैं, गोलू मोलू से गाल होते हैं उनके, और जो कम पैसे वाले तो देखिए हमारे देखो बाहर निकल गए, समझ रहे हो। सो सिचुएशन DEVELOPMENT की अलग है। क्लियर है कि नहीं क्लियर है बताइए, बताइए क्लियर है कि नहीं क्लियर है बच्चों? अभी तो कुछ भी टाइम नहीं हुआ है बच्चों, 3 बजे, इतनी जल्दी कौन लेता भाई ब्रेक। चलिए नेशनल DEVELOPMENT में क्या क्या आता है? अपने सिटीजन का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ जाना, यानी कि इंडिया में आप सभी बच्चों का लिविंग स्टैंडर्ड बहुत अच्छा है, अच्छे से खाते हो पीते हो, सब कुछ है। साथ ही साथ इक्वालिटी, अगर देश में यह कहते हैं कि डीपीएस स्कूल के बच्चे बहुत ऊपर हैं या फिर किसी और स्कूल के बच्चे बहुत नीचे हैं, जैसा कि होता है कई बार टीचर बोलता है प्राइवेट जब ट्यूशन बच्चे पढ़ते हैं तो वहां पे स्कूल वाइज आप थोड़ा सा डिमार्केट करते हो, वो गलत है। इक्वालिटी, बेसिक एमिनिटीज, रोड, सड़क, बिजली, पानी सभी को मिली हुई है। अगर सड़क पर चढ़ने से पहले यह बोल दिया जाए कि इस सड़क पर केवल हाई पैसे इनकम वाले लोग ही चढ़ेंगे, ज्यादा पैसे इनकम कमाने वाले लोग ही इस हाईवे को यूज कर सकेंगे, तो इक्वालिटी नहीं है। बेसिक एमिनिटीज सबको मिले, सड़क, बिजली, पानी, घर, रोड, कपड़ा, मकान। हाई पर कैपिटा इनकम, हर इंसान को पर कैपिटा इनकम। बच्चों अभी बार बार भी आप पूछ रहे थे कि हाई पर कैपिटा इनकम क्या है, तो सबसे पहले मैं बता दूं कि पर कैपिटा, पर का मतलब समझते हो, एक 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 इनकम किसकी, पर्सन की, एक एक पर्सन की इनकम। मेरे घर में 4 लोग हैं, हम चारों की इनकम, आप मेरे 15 बच्चों, मतलब स्टूडेंट जो है ना, कोई सोचेगा सर 15 बच्चे, मतलब इसमें भी मजाक बना देंगे बस। आप सब मान लो 20-25 बच्चे बैठे हो, उन सब की इनकम, मेरे 4 घर के लोगों की इनकम, अगर सिर्फ यही देश खत्म है, मतलब इतना ही बड़ा देश है, तो हम जो 6-7 लोगों की इनकम जो है वो क्या बन जाएगी, पर कैपिटा इनकम। तो हर इंसान की इनकम हो ये तो ठीक है, पर नेशन जब हाई नेशन, मतलब जब डेवलप्ड नेशन होगा तो उसके लोगों की इनकम भी तो ज्यादा होगी। तो हम किसी भी नेशन को डेवलप कब कह सकते हैं, जहां पे स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग वहां के सिटीजन्स का बहुत अच्छा हो।
उनको बेसिक एमिनिटीज पूरी मिल रही हो, उनके पास इक्वालिटी राइट्स हो, उनके पास इनकम जो है पर कैपिटा जो इनकम कमाते हैं वो बहुत ज्यादा हो। 20,000 कमाता था 10 साल पहले, आज 2 लाख रुपए कमा रहा हूं, ये हाई पर कैपिटा इनकम है। सो हम इस बात से हम ये कह सकते हैं कि कंट्री जो है डेवलप्ड है। So therefore the countries must cater to such, countries must cater to such aspiration and desires of the people. लोगों की अगर जब ये इच्छाएं पूरी हो जाएंगी, उनको इनकम अच्छी मिलेगी, उनको इक्वालिटी मिलेगी, वो जीवन अच्छा जिएंगे। जैसे होता है ना, आप विदेश में देखते हो कि अरे इतने अच्छे अच्छे रोड है, बेसिक कम्युनिटीज बहुत अच्छी है, फोन किया तुरंत पुलिस आ गई। इधर तो पुलिस आते के साथ ही कैसे बोलते हो, हाँ भाई साहब क्या हुआ था बताइए। तो जो पार्टी ऐसा दिखता है कि मतलब हाँ यही थोड़ा सा कम पढ़ा लिखा है, इक्वालिटी नहीं मिलती, तो वो क्या करते हैं, अमीर का साइड लेते हैं। फिर ऐसा जो थोड़ा सा कम पढ़ा लिखा है उसको दबाने की कोशिश करते हैं, तो इक्वालिटी नहीं। विदेश में कैसा होता है, पहले दोनों को गाड़ी में डालो, वहां बाहर डील करेंगे अपने ले जाके, इधर नहीं। सो इक्वालिटी चाहिए आपको एवरी मैटर में, हर मैटर में। क्लियर है बच्चों? क्लियर है कि नहीं क्लियर बच्चों? क्लियर है बच्चों? बताइए यहां तक क्लियर है सबको? नेशनल DEVELOPMENT के क्या क्या एस्पेक्ट्स हो सकते हैं आपको क्लियर पता चल गया। जो बच्चे पूछ रहे थे कि नेशनल DEVELOPMENT के क्या एस्पेक्ट्स हैं, तो आप ये एस्पेक्ट्स लिख सकते हो। क्लियर है बच्चों? बताइए क्लियर है सबको? लो वॉइस। चलिए क्लियर है सबको बच्चों, ये चैप्टर क्लियर है? चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं बच्चों, how to compare different countries और स्टेट्स। अब मैंने ये तो बोल दिया कि हम हर एक इंसान की स्टेज जो DEVELOPMENT है वो जैसे जैसे डेवलप होता जाएगा उसे DEVELOPMENT कह देंगे। पर बात यह कि हम कंपेयर कैसे करें भाई इनको, क्या किस बेस पे कंपेयर करें? मैडम ने बोला ये बच्चा बहुत अच्छा है, ये बच्चा बहुत खराब है, पढ़ता नहीं है। क्या बेस रखा मैडम ने इस कंपैरिजन का? क्या पढ़ाई रखा? या ये तो नहीं मान लिया कि इसके चश्मा लगा है तो ये बहुत इंटेलिजेंट है और इसके नहीं लगा है तो इंटेलिजेंट नहीं है, क्या ये तो नहीं मान लिया है? सो देख लेते हैं, when we compare different things, जब हम बहुत सारी चीजों को कंपेयर करते हैं, जैसे मान लीजिए आपने स्कूटी कोई बाइक लेने गए तो आप उस टाइम सीसी इंजन देख रहे हो, इस एवरेज देख रहे हो, पैसा देख रहे हो, डिजाइन देख रहे हो, कंपनी देख रहे हो। So could have similarities and dissimilarities. जब हम चीजों को कंपेयर करते हैं तो ऑब्वियसली सिमिलरिटीज होती है। ऐसा तो है नहीं जो बाइक आपने कंपेयर करी थी एक तो बहुत ही महंगी कंपेयर कर ली 1 करोड़ की और 10 लाख के साथ कंपेयर कर रहे हो, ऐसा नहीं करोगे। 10-11 वाली बाइक दिखा दो भैया, है ना, या फिर जब कपड़े लेने जाते हो भैया ऐसा दिखा दो, 2000 तक का कोई ड्रेस दिखा दो, ऐसा ही बोलते हो। ऐसा तो बोलते भैया कंपेयर करना है, एक 2000 का दिखा दे और एक 2 लाख का, बताइए ऐसा तो कंपेयर नहीं करते ना। बताइए मैथ में 22 मार्क्स आए भाई साहब, SST की बात करो ना, SST बढ़ा लो, मुझे ही मैथ नहीं आती, मैं आपकी जगह होता तो मेरे 22 भी नहीं आएंगे।
है ना। Ayush Kumar Singh, no voice prank करो, क्या है ये? पढ़ाई करने आए हो प्रैंक करने आए हो बताओ? बाद में करेंगे ना प्रैंक, फिर मैं प्रैंक बताऊंगा आपको रियल प्रैंक कैसे होते हैं। So which aspects do we use to compare them? जब हम कंट्री स्टेट को कंपेयर कर रहे हैं तो फिर आखिर क्या वो एस्पेक्ट है, क्या वो जरिया है जिससे नेशनल DEVELOPMENT को आप कंपेयर करने वाले हो, बताइए। So let's start with your class. आपके क्लास के साथ स्टार्ट कर लेते हैं भाई साहब। देखिए there are so many students, आपकी क्लास में बहुत सारे बच्चे होंगे, आप प्रैक्टिकल अपनी क्लास में पहुंच जाइए। मैडम यानी कि मैं खड़ा हूं आपके सामने और आप सब देख रहा हूं कि आपकी क्लास में बहुत सारे बच्चे हैं, ठीक है, बहुत सारे बच्चे हैं। They differ in their height, health, talent, hobbies etcetera. कोई बच्चा चश्मा लगाता है, किसी को क्रिकेट पसंद है, किसी को पढ़ना पसंद है, कोई 5 फीट का है, कोई 2 फीट का है, कोई 10 फीट का है, सबकी हाइट अलग है, सबके हॉबीज अलग है, सब कुछ अलग है। So it may be possible, क्या यह पॉसिबल नहीं है कि जो सबसे ज्यादा तंदुरुस्त दिख रहा है, जिसको मैडम कह रही है कि हाँ ये सबसे ज्यादा तंदुरुस्त है, वो बच्चा जो है पढ़ने में बिल्कुल अच्छा ना हो। जो बच्चा बिल्कुल मरियल पतला सा दिख रहा है, मैडम के सामने मैडम जिसकी हड्डियां चमकती देख सो, उस बच्चे को कभी फिजिकल एजुकेशन का जैसा पेपर होता, जब उसने जैसे अपनी शर्ट उतारी, उसकी कॉलर बोन, सारे लंग्स, फेफड़े सब हड्डी नजर आ रही है। मैडम भी ऐसे देख रहे हैं, क्या पढ़ेगा रे तू, चल तू ज्यादा पहले खाना पीना खा। वही बच्चा स्कूल में फिर टॉपर कर रहा होता है, मैडम फिर हाय दैया, ये तो सोचा ही नहीं था। सो जरूरी नहीं है कि जो चश्मा लगाता है वो बहुत पढ़ने वाला होगा और जिसके सर पे बाल नहीं होंगे वो 40 साल का होगा, समझ रहे हो कि नहीं? जरूरी नहीं है। नहीं भाई साहब, किसी प्रकार का सेवन नहीं करते हम। क्लियर है बच्चों? क्लियर है यहां तक सबको क्लियर है बच्चों कि कैसे हम स्टूडेंट को किन बेस पे कंपेयर, अगर हम ऐसे जनरल कर रहे हैं तो नहीं कर सकते। बट ये तो चलो क्लास का मुद्दा है, देश को जब कंपेयर करना हो तो फिर थोड़ा सा फर्क सोचना पड़ेगा। So the most intelligent student may not be the friendliest one. जो ज्यादा जिसके बच्चे पे चश्मा लगाए वो ज्यादा पढ़ा लिखा हो जरूरी नहीं है, और जो बच्चा बिल्कुल पढ़ा लिखा हो वो दोस्त बन जाए सबका इजीली, वो भी जरूरी नहीं है। सो फैक्टर्स अलग अलग है, समझिए कि नहीं, समझिए कि नहीं? आपके सारे क्वेश्चन जो भी स्ट्रीम रिगार्डिंग है बाद में मैं आपको क्लियर कर दूंगा, सारे आपके फोकस एम को जानकर कर देंगे क्लियर, एम के हिसाब से सब चीजें क्लियर होती हैं। So how do we compare them, हम फिर इन बच्चों को कैसे कंपेयर करें? क्योंकि ये तो मान लिया जो चश्मा लगाता है वो पढ़ाकू नहीं है, और जो पढ़ाकू है वो ज्यादा दोस्ती नहीं रखता है, और जो ज्यादा दोस्त रखता है वो लफंडर नहीं है। क्या है फिर base? What is the base of comparison? क्या है फिर? So we have to choose the criteria fall The all round progress of children in the class. हम क्या देखेंगे फिर, कैसे कंपेयर करेंगे कि ओवरऑल जो प्रोग्रेस है वो कैसे हो रही है। जो बच्चा खेलता भी हो, पढ़ भी लेता हो, दोस्त भी बनाता हो, भाई ऐसा नहीं है कि क्लास में नफरत फैला के बैठा है, मैडम कुछ भी हो जाए ये जो लड़की है लड़का है ना इसको कॉपी नहीं दूंगा, इसने मेरी कॉपी फाड़ दी थी, अभी मैं इसको कॉपी नहीं दूंगा मैडम। मैडम कह रही बेटा दे दे कोई बात नहीं, आगे से नहीं करेगा। नहीं मैडम मैं नहीं करूंगा, अगर तुम जिम्मेदारी लेती हो तो दे दूंगा मैडम। अब मैडम भी कैसे जिम्मेदारी ले रहे, मैडम ने भी देखा है वो बच्चा ऐसा ही है। सो मैडम चाह रही है कि माहौल जो हार्मनी पीस शांति का बना रहे, पर नहीं बनाने चाहते। कुछ बच्चे होते हैं ऐसे, मैडम आई आते के साथ ओ, मैडम कहते क्या हो, बोला ओ ओ मैडम वो देखो मछली ऊपर छिपकली, मछली देख रहे हो क्लास में मछली लाती मैंने, समझ रहे हो कि नहीं? क्लियर है बच्चों? डाली भाई साहब थोड़ा कंट्रोल, थोड़ा कंट्रोल, ठीक है ना, क्योंकि हमने भी अपने स्कूल टाइम में यही है कि जब मैडम हमसे कहती थी कॉपी देते तो मैं बहुत कम ही कॉपी शेयर करता था। रीजन ये था कि भाई साहब दूसरा फिर चीटिंग कर लेता था, अपनी मेहनत दूसरे की मेहनत हो गई और दूसरा फिर अपनी मेहनत तो करेगा ही, सो ओवरलैप हो जाती थी मेहनत। बहुत सारे बच्चे जो नकल मारते हैं ना उनके नंबर हमेशा उनसे ज्यादा आते हैं जिनसे उनसे नकल मारते हैं। बताओ सच है कि नहीं है ये? इसीलिए तो होता है क्योंकि आपने अपनी मेहनत दूसरे को दिखा दी और दूसरे पर अपनी मेहनत थी तो डबल मार्क्स की पावर आ गई ना भाई साहब। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? क्लियर है। चलिए, so we take one or more important या फिर फीचर्स या फिर characteristics of person and start comparing them. हम एक इंसान का बेस बना लेते हैं कि हमको इस बेस पे कंपेयर करना है। मान लो आपने कह दिया कि भाई साहब 50% से ऊपर मार्क्स होने चाहिए, हाइट इतनी होनी चाहिए, इतने मतलब ज्यादा शैतान नहीं होना चाहिए, पढ़ा लिखा होना चाहिए। सो फिर उस बेस पे जो जो बच्चे आएंगे फिर आप उसको कंपेयर कर लेंगे। सिमिलरली अगर हम कंट्रीज को कंपेयर करें सो इनकम को कंसीडर किया जाता है। भाई कोई भी पैसा, आप कहते हो पैसे वाला आदमी है, बहुत डेवलप्ड आदमी है, बहुत पैसा, अमीर है। अमीर कैसे है? पैसा बहुत है। अमीर देश है, क्या है? पैसा बहुत है। अमीर दोस्त है, क्या है उस दोस्त के पास? पैसा बहुत है। यही एक चीज है। समझ आ गई बात? चलिए, सो पैसा is one of the most important feature, ये तो हम जानते हैं। पैसे से जब सब कुछ बदल सकता है तो देश भी तो बदल सकता है। सो पैसा जो है वो नेशन को कंपेयर करने के लिए कि अब डेवलप है कि नहीं है, वन ऑफ the, समझ लो वन ऑफ the लिखा है मैंने, मैंने ये नहीं लिखा कि भाई यही है इकलौता, this is the only criteria, ये नहीं लिखा मैंने, मैंने लिखा वन ऑफ the है। This means higher income means more development. तो हम ये तो कह सकते हैं अभी के लिए, जब तक मैं आगे आपको समझा नहीं रहा हूं, आप ये मान लो जिस देश में ज्यादा पैसा है वो डेवलप तो होगा, no doubt, no doubt. So how to calculate the income of a country. चलो, तो इनकम से अगर आप मानते हैं देश अमीर होता है तो ठीक है, तो इनकम कैसे कैलकुलेट करें ये भी बता दीजिए। How to calculate income. So आइए कैसे करते हैं, एडिशंस ऑफ रेजिडेंट्स कैसे करेंगे। मान लीजिए राम है, मोहन है, सीता है, ये राहुल है और ये पपीता, मतलब कि क्या है भाई साहब, प्रीतम है। चलिए पपीता नहीं लिखते, किसी का नाम होगा भी नहीं ऐसा, बट पुराने जमाने में होते थे। सो ये बेसिकली आपके सामने क्या है, 1 2 3 4 5, 5 पीपल है और हर बंदा 1000 रुपए कमाता है, तो इनकी इनकम कितनी हो गई, 5000। तो यही है इस देश की इनकम, क्योंकि इस देश में 5 ही लोग थे तो 5000 इस देश की इनकम हो गई। यही है फिर क्या, नेशनल इनकम। और ये 1000 ईच है, तो यही क्या है बच्चों, पर कैपिटा इनकम। क्या है बच्चों, पर कैपिटा इनकम। उन 5 लोगों की अपनी अपनी इनकम पर कैपिटा इनकम, उन 5 लोगों की टोटल इनकम नेशनल इनकम। चलिए नेशनल इनकम बन गई। However it is not a useful measure. अरे यार अभी नेशनल इनकम समझा, समझ में आ गया कि पैसा ज्यादा है, डेवलपमेंट ज्यादा है, बट सर आपने तभी बोल दिया it is not a useful measure, यानी कि ये ज्यादा काम का नहीं है। अब क्यों काम का नहीं है समझिए, क्योंकि डिफरेंट कंट्रीज में डिफरेंट पॉपुलेशन है। यानी कि अब आगे वो स्कूल वाली कहानी, जो बच्चा चश्मा लगाता है वो पढ़ा लिखा हो जरूरी नहीं है। जिस देश में लोग ज्यादा पैसे कमाते हो वो डेवलप्ड हो जरूरी थोड़ी है। हो सकता है वहां पे हेल्थ फैसिलिटीज गई गुजरी हो, बिल्कुल लोगों को बीमारी का इलाज ही ना होता हो, रोड सड़क पानी ना हो, पैसा बहुत है पर बाकी चीजें जीरो है। So why? Because different countries have different population. बहुत सारे देश हैं जिनमें आबादी बहुत ज्यादा है। अरे अमेरिका की आबादी, अमेरिका की वो देख लो आबादी और हमारी देख लो, तो जितनी आबादी हमारी उस हिसाब से तो हम होने चाहिए वर्ल्ड में डेवलप्ड कंट्रीज, बट हम तो डेवलपिंग है। समझ में आ रही कि नहीं आ रही बात, बताइए बताइए, समझ में आ रही कि नहीं आ रही है, बताइए बच्चों, क्लियर है? चलिए, so we compare the average income. So हम इसलिए क्या करते हैं, एवरेज इनकम निकाल लेते हैं। टोटल निकालने जाएंगे तो भाई हर बंदे की इनकम निकालेंगे तो जिसकी देश में ज्यादा लोग होंगे वहां तो पैसा ही ज्यादा कमा रहे होंगे, और जिनमें 10-5 ही लोग रह रहे होंगे, 10 लाख 2 लाख, तो वो तो वैसे ही गरीब हो गए। सो ऐसा नहीं है। सो हम एवरेज इनकम निकालते हैं। क्या निकालते हैं बच्चों? Average income. अब एवरेज क्या मतलब होता है? एवरेज मतलब इधर भी उधर नहीं, ऐसा थोड़ा सा स्टैंड मिड में करता है। सो क्या होगा, ये कैसे कैलकुलेट करते हैं एवरेज इनकम? एवरेज इनकम कैसे काउंट होती है? देश में वो 5 लोगों की इनकम याद है, उनकी टोटल इनकम लिख लो, और 5 लोग थे तो 1000 होगी एवरेज इनकम। हर बंदा 1000 रुपए कमाता है, जिसे आप पर कैपिटा इनकम कह रहे थे। So average income is also known as per capita income. Average income is also known as per capita income, क्योंकि आ गई ना वही total income divided by population, तो 1000। क्लियर है बच्चों? क्या आपको पर कैपिटा इनकम का कंसेप्ट, नेशनल इनकम का कंसेप्ट, एवरेज इनकम का कंसेप्ट क्लियर है कि नहीं है? बताइए, हाथ उठा के बताइए सबको। ये चारों पांचों टर्म क्लियर है? जीडीपी भी क्लियर है कि नहीं क्लियर है? बताइए, क्लियर है सबको? बताइए, क्लियर है सबको बच्चों?
ये 4-5 लोग मिलकर जो कह रहे हैं 1 रुपया खो गया, ये चारों पांचों एक जगह बैठ के उसी रुपये को खो रहे हैं क्या? इनके पास और पैसा नहीं था, एक ही रुपये में बैठे हैं सारे लोग, आसपास ही बैठे हैं मुझे लग रहा है, तभी उनका वो एक ही रुपया है जो सबका खो रहा है। तो जिनका खो रहा है भाई साहब खोने दीजिए, पढ़ाई जरूरी है। चलिए बहुत अच्छी बात है बच्चों, चलिए सबका क्लियर है। किसी को कोई भी डाउट अगर इन 4-5 टर्म्स में तो अभी बता दो, अभी बता दो। क्या है average income and GDP? Average income बता देता हूं बच्चों। एवरेज इनकम का मतलब होता है टोटल इनकम। मैंने अभी वो राम सोहन 5 लोग बताए थे, मान लीजिए, चलो फिर से बताता हूं, 1 2 3 4 5, 5 पीपल है। ये बंदा 1000 रुपए कमाता है, ये बंदा भी 1000 रुपए कमाता है, ज्यादा भी कमा सकते हैं कम भी, बट मैं on an average calculation fast करने के लिए कर रहा हूं। ये भी 1000, ये भी 1000, तो टोटल इनकम कितनी आई इन पांचों लोगों की मिला के? 5000। 5000 लोग 5 मिलके कमाते हैं, तो एक बंदा कितना कमाएगा? डिवाइड बाय 5 करोगे कि नहीं करोगे? सो 1000 आ गया। सो जो एवरेज इनकम है वो टोटल कितनी कमाई थी बताओ? 5000 थी टोटल इनकम, कितने लोग थे? 5, तो डिवाइड करोगे तो क्या आएगा? 1000। What is 1000? Average income. Average income को कहते हैं पर कैपिटा इनकम, मतलब एक एक बंदे की आय। जीडीपी मींस प्राइमरी सेक्टर। अगर मैं बात करूं यहां पे जीडीपी मतलब बोला था मैंने, जीडीपी मतलब बच्चों ग्रॉस, आइए समझिए यहीं से मतलब ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। क्या मैंने यहां पे यह बोला है कि इनकम है? नहीं। क्या यहां पे कहीं भी इनकम वर्ड यूज हुआ है? देखो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, क्या यहां पे कहीं इनकम वर्ड हुआ? नहीं हुआ। ग्रॉस का मतलब क्या होता है बच्चों? टोटल। क्या होता है ग्रॉस का मतलब? टोटल, ठीक है। डोमेस्टिक मतलब क्या? डोमेस्टिक, डोमेस्टिक मतलब घर का, हिंदुस्तान हमारा घर है तो पूरा इंडिया, टोटल इंडिया का प्रोडक्ट, प्रोडक्ट मतलब प्रोडक्शन, टोटल इंडिया की प्रोडक्शन करनी है बस। इंडिया में जो कुछ प्रोड्यूस हुआ है, गुड सर्विस जो कुछ प्रोड्यूस हुआ है उस सब का टोटल कर दो। तो इसके लिए 3 सेक्टर होते हैं, primary, secondary and tertiary, PST sector. इन तीनों सेक्टर की जब भी जो कुछ भी इन्होंने प्रोडक्शन की है इंडिया में, वो ऐड कर दो, जीडीपी कहलाता है। Now it's clear और नॉट? बताइए, बताइए बच्चों, क्लियर है? Definition of per capita income बच्चा, definition of average income. Per capita income means the total, when total income of a country is divided by total population is called per capita income और एवरेज इनकम। दोनों सेम है, एवरेज और पर कैपिटा इनकम सेम है। यही है इसकी डेफिनेशन, ये रही। आप डेफिनेशन जैसी आए ना, आप लिख देना total income of a country divided by total population, madam correct कर देगी, मिल जाएंगे मार्क्स।
क्लियर है बच्चों? चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं बच्चों। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट 2019 क्या कहती है? 2019 जो रिपोर्ट आई थी उसमें यह कहा गया कि जिन जिन कंट्री की income US dollar 49,300 rupees, 49,000 rupees मतलब इतनी साल में या इससे ज्यादा होगी तो वो देश क्या कहलाएगा? अमीर देश कहलाएगा। कैसा देश कहलाएगा? अमीर, रिच देश कहलाएगा। कैसा देश कहलाएगा बच्चों? रिच देश कहलाएगा, अमीर देश हो गया। जो लोग भी 49,300 डॉलर के आसपास कमाएंगे या उससे ज्यादा कमाएंगे वो सब अमीर हैं, they consider rich countries. और जो लोग 2500 और 6700, दो डाटा और दिए गए थे, 6700 मतलब लो मिडल इनकम कंट्रीज, मतलब कि लो मिडल इनकम मतलब एक होता है हाई, एक होता है मिडल और एक होता है लो। लो मिडल बोल रहा है यानी कि इस कैटेगरी में तो नहीं आते, इससे ऊपर है और इसमें भी पूरी तरीके से नहीं आते ना ऊपर जाते, यहां कहीं फंस के रह गए इसके एक बीच की स्टेज में, थोड़ा मिडल भी है और थोड़ा लो भी है। लो से बिल्कुल तरीके से नहीं निकले हैं और पूरी तरीके से मिडल में नहीं पहुंचे, तो लो मिडल। तो ऐसी कंट्री जैसे कि इंडिया, ना ही ऊपर है ना ही नीचे है, बीच में लटके हुए खजूर की तरह। सो जिनकी इनकम यूएस डॉलर 25 से है वो तो छोड़ ही दो, लो इनकम गरीब देश। क्लियर है कि नहीं क्लियर है बताइए, बताइए क्लियर है कि नहीं क्लियर है? 65 आए हैं, आगे 100 भी आ जाएंगे, पूरे आ जाएंगे, चिंता मत करो। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बच्चों। So income and other criteria की बात कर लूं आपके सामने तो मैं एक टेबल बना के लेके आया हूं जिसमें क्या है, हरियाणा, केरला और आप देखोगे भाई साहब आपके सामने ही है बिहार। थोड़ा सा ध्यान रखना बिहार को फोकस करते हुए बता देते हैं क्योंकि डाटा थोड़ा सा फ्लक्चुएट होता रहता है, क्योंकि भाई साहब बिहार पे थोड़ा सा संकट ज्यादा रहता है। सो आइए हरियाणा की आप देख लीजिए इनकम 2,47,628 पर बंदा पर कैपिटा इनकम है, ये ध्यान रखना, पर कैपिटा इनकम हर एक बंदे की इनकम है। 2019-20 का डाटा कहता है, 2019-20 का डाटा लेके आए हैं भाई। 2,47,628 बंदा एक इंसान कमाता है एक साल में हरियाणा में। वहीं केरला की बात करूं तो 2,21,904 रुपया कमाता है एक बंदा एक साल में। वहीं बिहार की बात कर लूं तो 46,292 रुपया कमाता है एक बंदा एक साल में बिहार में। क्लियर है कि नहीं क्लियर है बताइए। इनकम का डाटा समझ लीजिए पहले तो, कौन सी इनकम करंट ले भाई। चलिए समझ में आ गई बात। सबसे ज्यादा इनकम किसकी है बच्चों? क्राइटेरिया मतलब बच्चों, क्राइटेरिया मतलब कैसा होता है? क्राइटेरिया मतलब आप समझो कि पैमान होता है ना, इस तर्ज पे इस बेस पे नापोगे आप कि भाई क्राइटेरिया बना दिया मैंने, जो बच्चा 10th तक पढ़ा है वो यहां बैठे, जो बच्चा 10th तक नहीं पढ़ा वो वहां बैठे। क्राइटेरिया एक डिवीजन बना के रख दिया। क्लियर है बच्चों?
क्लियर है? रिधिमा अग्रवाल, बस बस किसी को डराना नहीं है, ठीक है बच्चों। चलो, so income is not the only criteria for measuring the development of any nation. मैं इन तीनों स्टेट का आपको बता रहा हूं, उसी बेस पे आप देख लो कि पूरे नेशन को भी अगर ऐसे ही कंपेयर करना हो तो आप एक बात समझ लीजिए कि इनकम अकेला बेस नहीं है। रीजन क्या है, अगर आपको कहानी पता हो अपने इंडिया में हरियाणा बेशक ज्यादा कमा रहा है, बेशक नॉर्थ इंडिया वाले ज्यादा कमा रहे हैं, पर साउथ में एजुकेशन में केरला बहुत आगे है, लिटरेसी रेट में केरला ही नंबर 1 है, जबकि केरला यहां पे नंबर 1 नहीं है। समझ रहे हो कि नहीं? लेबर रेट में बिहार बहुत आगे है, पर यहां पे इनकम देख लीजिए, लेबर सबसे ज्यादा बिहार, यूपी बिहार का आता है, पर यहां तो नंबर देखिए आप हरियाणा का है। सो क्या हरियाणा के पास ज्यादा इनकम है तो ये डेवलप्ड हो गया हर मैटर में, एजुकेशन में, फ्रीडम में, बेसिक एमिनिटीज में, सब में। बट नहीं, हमने तो सर ये पढ़ा है कि केरला एजुकेशन के मामले में 100% लिटरेसी रेट रखता है, अदर डेवलपमेंट्स में भी है। सो टेबल देख लेते हैं अब। आपने टेबल देख ली, टेबल देख लो अच्छे से बच्चों, ताकि आप अगर कल को कोई भी डाटा बनाओ अपने हिसाब से भी वहां आप लिख सकते हो not actual figure. अगर आपको पेपर में और अच्छे से लिखना है तो आप कोई भी डाटा बना के लिख दो not actual figures, और 2 लाख फिर 1,70,000 और 30-40 हजार ऐसे डाल दो। फिर टीचर को भी और अच्छे से दिखेगा कि मतलब हाँ बच्चा मतलब एक्चुअल में मेहनत कर रहा है रिप्रेजेंट करने के लिए चीजों को। चीजें किताबों में इसलिए नहीं बनी है कि आप उनसे समझ के सीख के बस छोड़ दो, उन पे आप बना सकते हो ना। मैंने अभी बोला ना, रटना सीखना है, क्या करना है ये आपकी जिम्मेदारी है। आप चीजों को याद रखोगे, इसको याद रखेंगे। बताओ क्या ये डेटा याद होने वाला है? नहीं याद होता, चेकर को भी याद नहीं है। सो आप समझ के अपने हिसाब से बना सकते हो। सो ये फिगर जो आपकी पर कैपिटा इनकम बता रही है वो भी कैसी, नेट स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट की at current prices. Current price मतलब अगर ये 2019 की है, राइट, 2019-20 की है, अगर मैं ये आज नापता तो ये 2022-23 हो जाती, अब नापूंगा तो 23-24 होगा। तो करंट का मतलब जिस साल आप नाप रहे हो। और नेट स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट क्यों कह रहा हूं, क्योंकि Haryana is a state, Kerala is a state, Bihar is a state. मैंने इंडिया की नहीं नापी है, मैंने स्टेट वाइज नापी है, तो नेट स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट है। नेट स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट समझ रहे हो? अब तक आप जीडीपी पढ़ रहे थे, जीडीपी मतलब ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। अब वो तो होगी इंडिया की, जब आप स्टेट की गिनोगे तो फिर एनएसडीपी पढ़ोगे, नेट स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट। तो कैसे कैलकुलेट करते हैं? सो when depreciation को हटा दें, किसमें से, ग्रॉस में से, तो आपको मिल जाएगा क्या, नेट स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट या फिर नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट। मैं आपको बता दूं कि कैलकुलेट जब करते हैं, ये क्या आ गया है, GDP is equal to NDP बिठाया जा सकता है। ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट कैसे कैलकुलेट करते हैं? जब आप हर स्टेट की नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट को जी और एन, सिर्फ देखो डी सही है, पी सही है, डी पी सेम है, जो चीजें सेम है उसे मिटा देते हैं। डीपी बच्चा क्या, जी और एन, जी मतलब ग्रॉस, नेशनल। तो ग्रॉस कैसे आता है मुझे बताइए? नेट निकालनी है कोई चीज तो कैसे निकालोगे? अरे ग्रॉस में से माइनस कर दो डेप्रिसिएशन, आ जाएगा। कोई इनकम टैक्स वाले इनकम टैक्स कैसे बनाते हैं? इनकम जितनी होती है उसमें सारे खर्चे घटा दो। आप अपनी सेविंग कैसे बनाते हो? इनकम में से सारे खर्चे घटाने के बाद जो बचा वो सेविंग है। कि पहले ही बोल देते हो कि जो इनकम आई है वही सेविंग है? नहीं ना। तो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? Net domestic product plus depreciation चलता है, और वहीं अगर आपको नेट निकालना है तो डेप्रिसिएशन माइनस कर दो जी में से। क्लियर है कि नहीं क्लियर है बच्चों? क्लियर है कि नहीं क्लियर है बताइए? लेंगे ब्रेक, लेंगे बच्चों, लेंगे भी। So total value of all goods and services, this is what GDP. इंतजार कर रहे थे ना, GDP, gross domestic product, total value of all goods and services produced in a country during a period of 1 year. 2023 में प्राइमरी सेक्टर ने कितना प्रोड्यूस किया, 2023 में सेकेंडरी सेक्टर ने कितना प्रोड्यूस किया, 2024 मतलब 23 में टर्शियरी सेक्टर ने कितना प्रोड्यूस किया, तीनों सेक्टर का टोटल कर दूं 2023 की टोटल प्रोडक्शन, तो जीडीपी 2023 का निकल जाएगा। अगर टेबल की बात करें तो आप अच्छे से जानते हो, पीछे हरियाणा था ऊपर, फिर केरला था, बिहार था। So Haryana has the highest per capita income और not, agree कि नहीं? 2,47,000 था ना था, देखो 2,47,628 रुपए इनकम है हरियाणा की। सो ये तो भाई बिल्कुल सच बात है कि हरियाणा के पास मोस्ट इनकम है। उसके बाद बिहार बॉटम पे है, केरला बीच में, सच बात है कि नहीं बताइए? ठीक है बच्चों, समझ में आ गई। डेप्रिसिएशन बच्चों घटना, मतलब एक आप गाड़ी लेते हो, अब आप गाड़ी लेते हो तो गाड़ी यूज करोगे, गाड़ी जब आपने ली थी 10 लाख रुपए की ली थी, जब आप बेचोगे तो 5 लाख की बिक्री है, सो 5 लाख रुपए कहां गए? आपने चलाया ना, आपने यूज की तो डेप्रिसिएशन हुआ। डेप्रिसिएशन मतलब उसकी वैल्यू कम होती गई, वैल्यू कम होती गई। अब जो आपने बुक खरीदी थी 10th की, वो आपने 100-100 रुपए की खरीदी, मान लो सपोज एक बुक 100 रुपए खरीदी, आप बेचोगे तो हाफ रेट जाएगी, बाई चांस हाफ रेट ले रहा है, जो भी ले रहा है 100 रुपए नहीं मिलेंगे। पर तो जो घटे वैल्यू क्यों घटी है? डेप्रिशिएट, आपने उसको उतना यूटिलाइज कर लिया, तो यूटिलाइजेशन की वैल्यू भी तो घटाओगे ना, नई चीज थोड़ी है वो, पुरानी है। क्लियर है कि नहीं क्लियर है बताइए, बताइए क्लियर है कि नहीं क्लियर है बताइए, बताइए क्लियर है बच्चों? इनकम कम है बच्चों क्योंकि वो दूसरे स्टेट में जाके काम कर रहे हैं, वहां से उतनी आ रही है, उनके स्टेट में अपनी इनकम सोर्स नहीं है ना, उतना वहां पे पैसा ज्यादा नहीं मिलता है। दिल्ली में जो इनकम मिलेगी वो क्या सोच रहे हो आप, नॉर्थ ईस्ट में जाके किसी स्टेट में उतनी इनकम थोड़ी मिलेगी।
ठीक है बच्चों, चलिए। सो पर्सन इन हरियाणा, हरियाणा में जो आदमी है वो 2,47,628 रुपए कमाता है। वहीं बिहार में 46,000 समथिंग रुपीस कमाता है। अकॉर्डिंग टू हरियाणा क्या हो गया, मोस्ट डेवलप्ड स्टेट हो गया, राइट, और बिहार जो हो गया वो लीस्ट हो गया। इस डाटा से क्लियर है ये बात ही तो समझ में आ रही है। हरियाणा की ज्यादा इनकम है, मैंने बोला था ना, ज्यादा इनकम मतलब मोस्ट डेवलप्ड, कम इनकम मतलब बिल्कुल खराब। सो आप एग्री कर रहे हो इस बात से कि हरियाणा डेवलप्ड स्टेट, क्लियर कर दूं मैं, डिक्लेयर कर दूं कि हरियाणा बहुत डेवलप्ड कंट्री है, मतलब स्टेट है हरियाणा, हरियाणा बहुत स्टेट जो है क्या हो चुका है, बहुत डेवलप हो चुका है। बिहार, केरला, कर्नाटका सबसे आगे। अभी तक का जो डाटा देखा उसमें हरियाणा बिल्कुल टॉप पर है। क्यों? हरियाणा पैसा ज्यादा कमाता है। तो क्या मैं कह दूं, क्या do you agree और नॉट, बताइए। क्या हम कह सकते हैं कि हरियाणा बिल्कुल डेवलप्ड है, अब कोई दिक्कत नहीं है हरियाणा में? बताइए। बिल्कुल सही बात, नो। अदर फैक्टर देखेंगे भाई साहब। अब आ जाइए दूसरे टेबल पे, दूसरे टेबल पे आ जाइए। दूसरे टेबल की हालत देख लीजिए क्या कह रहा है। हरियाणा की टाइटा फेस हो जाएगी अभी देखिए। हरियाणा में मॉर्टेलिटी रेट जो है, यानी कि जो बच्चे हजार जीवन, जो हजार बच्चे जब बर्थ लेते हैं उसमें कितने लोग मरते हैं, 27 लोग मर जाते हैं। वहीं केरला में 6 लोग मरते हैं, बिहार में 29 मरते हैं। लीजिए, जो केरला हरियाणा से पीछे था यहां आगे हो चुका है। ध्यान से देखिए भक्तों, ध्यान से देखिए भक्तों, हरियाणा और केरला का डिफरेंस समझ लीजिए। वहां हरियाणा ज्यादा था इनकम कमाने में, अब मृत्यु की बच्चों की बात आई तो केरला ज्यादा मतलब सेफ है। यहां पे पढ़ाई की बात कर लीजिए, हरियाणा में लिटरेसी रेट 80%, 80% लोग पढ़ते हैं, 100 में से 80 लोग पढ़ रहे हैं। केरला देख लीजिए 92, और अव्वल चला गया। बिहार तो देख ही लीजिए। नेट अटेंडेंस रेशियो, कितने बच्चे आते हैं स्कूल पढ़ने, तो हरियाणा में देखिए 61। क्या पढ़ेंगे सर, क्या पढ़ेंगे सर, अपना खेत है, आराम से एकदम खेलेंगे। 98 केरला, 43 बिहार। अब बताइए कि जो बिहार अभी तक हमने पिछली स्लाइड पे बोला कि the most developed state, अब यहां आके क्या हो गया, डेवलपमेंट कहां गई भाई? और फैक्टर्स में क्या हो गया? केवल इनकम ही अदर फैक्टर नहीं है, मतलब इंपॉर्टेंट फैक्टर नहीं है, there are other factors which decides कि भाई स्टेट डेवलप्ड है या नहीं है। ये आपके सामने फैक्टर्स हैं, बताइए चीज समझ में आई कि नहीं आई, किनको नहीं आई वो बताइए। क्लियर है बच्चों? क्लियर है बच्चों? क्लियर है बच्चों? चलिए, in the first row IMR में केरला जो है आउट ऑफ 1000 चिल्ड्रन में 6 मरते हैं केवल, समझ रहे हो आप, 6 मरते हैं केवल एक साल की एज पहुंचने तक। यही क्या है बच्चों, आईएमआर जो है, आईएमआर की डेफिनेशन ही यही है कि 1 ईयर तक, मान लीजिए 1000 बच्चे पैदा हुए और उनमें से कितने बच्चे 1 ईयर तक पहुंचे, एक साल तक उनकी उम्र हो पाई, एक साल से पहले जितने मर गए वो सारे के सारे क्या हो गए बच्चों, मॉर्टेलिटी रेट में काउंट हो गए। क्लियर है कि नहीं क्लियर है बताइए बच्चों, बताइए बच्चों, क्लियर है कि नहीं क्लियर है बताइए।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं। हरियाणा की बात करें 27 है, but remember the per capita income of Haryana is the higher than the Kerala. Kerala में बेशक आज बाजी मार ली इन अदर फैक्टर्स में, बट इनकम में हरियाणा की ज्यादा थी, इसके बावजूद भी हम हरियाणा को डेवलप नहीं कह पाएंगे। So are you thinking about IMR? कि आईएमआर क्या था? तो आईएमआर क्या है बच्चों? इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, जो हमने पीछे देखा केरला के लिए 1000 बच्चों का जन्म होता है और कितने बच्चे 1 ईयर तक के हो गए, जितने हो गए सपोज 500 हो गए, तो 500 कहां गए? 500 डेथ हो गई, 500 मर गए। सो 500 is IMR. Clear है कि नहीं क्लियर है आईएमआर? बताइए। आईएमआर क्लियर है बच्चों सबको? आईएमआर क्या होता है? यही डेफिनेशन है, 1000 लिविंग बर्थ्स में कितने बच्चे 1 ईयर के पहुंचने तक खत्म हो गए उसे कहते हैं। क्लियर है बच्चों? चलिए, सो आईएमआर आपको क्लियर हो चुका है, I hope आपको समझ में आ गया होगा, ये मैं मान के चल रहा हूं। चलिए, so if we talk about literacy, अगर हम लिटरेसी की बात करें, पढ़े लिखे की, तो कौन आगे बच्चों? Kerala has the highest literacy rate. Kerala has the highest literacy rate. Now what is literacy rate? पढ़ी लिखी दर क्या है, साक्षरता दर। So the proportion of the literacy, यानी कि किसकी, पॉपुलेशन की, in the 7 and the age of group, 7 साल से ऊपर वाले लोग कितने पढ़े लिखे हैं। और पढ़ाई लिखाई में लिटरेसी में ध्यान रखना, रीड एंड राइट दोनों काउंट होता है, रीड प्लस राइट, पढ़ भी सके और लिख भी सके। केवल अगर पढ़ना आता है तो पढ़ा लिखा नहीं है, लिखना आता है तो पढ़ा लिखा नहीं है, दोनों आता है तो पढ़ा लिखा है। सो लिटरेसी रेट में वही है, 7 साल या उससे ऊपर के लोग पढ़े लिखे होने चाहिए। 7 साल से नीचे के बच्चे को सब कुछ आए जरूरी थोड़ी है, वो तो बच्चा है फिर। सो the last table जो आप देखा आप लोगों ने, तो चिल्ड्रन जो है कितने थे भाई साहब? 14 से 15 साल के बच्चों का हम दिखा रहे थे कि कितने पढ़े लिखे बच्चे कितना है। सो आपको ओवरऑल मतलब डाटा समझाना था, वो मैंने समझा दिया। सो आप लास्ट टेबल में देख के आए हो, अगर मैं बिहार वाला ले जाऊं तो आप ये देख लो, ये जो 43 दिख रहा है आपको क्या है बच्चों? Net attendance ratio. अब मैं ये आपको समझा चुका हूं, ये आपको समझा चुका हूं, मैं पहुंच गया हूं नेट अटेंडेंस रेशियो पे, यानी कि कितने बच्चे स्कूल आते हैं और स्कूल आकर पढ़ाई करते हैं। अगर वहीं मैं बात कर लूं बिहार की, सो अटेंडिंग क्या है, नहीं कर रहे हैं बियॉन्ड 8th class. बच्चा 8वीं क्लास के बाद, डाटा कहता है ऐसा, हम नहीं कह रहे हैं, डेटा कह रहा है ऐसा कि 8th class के बाद बच्चा जो है क्लास छोड़ देता है या फिर पढ़ना छोड़ देता है या काम धंधे में पड़ जाता है, जो भी रहा हो। So they measure through net attendance ratio. कोई बच्चा अगर कितना स्कूल में आ रहा है, पढ़ रहा है, नहीं पढ़ रहा है, तो ये जो परसेंटेज निकालनी है ये निकलती है बच्चों नेट अटेंडेंस रेशियो के थ्रू। अटेंडेंस मतलब कैसे, स्कूल में जाएंगे भैया, टीचर देखेगी कितने बच्चे आए क्लास में, मैडम एवरेज कैसे निकालती है कि आप 10% जो है मिसिंग थे, कैसे मिसिंग थे, टोटल अटेंडेंस को देखा, महीने में कितनी बार आ रहे हो, साल में कितनी बार आ रहे हो। समझ में आ रही कि नहीं आ रही बात?
समझ में आ रही कि नहीं आ रही बात? ठीक है। So what is net attendance ratio? Net attendance ratio क्या है बच्चों? Total number of children in the age group, 14-15 साल के बच्चे कितने स्कूल आ रहे हैं, इन बच्चों को देखना है कितने स्कूल आ रहे हैं भाई। 14-15 साल के मान लो एक इलाके में 2 लाख बच्चे हैं, अब तो 1 ही लाख आ रहे हैं, सो 1 लाख ही नेट अटेंडेंस रेशियो है, बाकी के नहीं है। क्लियर है बच्चों? क्लियर है बच्चों? सो कंपेयर करिया हमने टेबल पूरा, और क्या समझते हैं हम? We can not decide the status of development merely based on income. Haryana की स्थिति देखें, हरियाणा की सिचुएशन देखें, तो मैं कह सकता हूं कि डेवलपमेंट है, हरियाणा डेवलप्ड है। बट जैसे ही मैंने नेट अटेंडेंस रेशियो देखा, जैसे ही मैंने लिटरेसी रेट देखी, जैसे ही मैंने आईएमआर देखा, मुझे पता चला हरियाणा पैसा तो बहुत कमाता है पर यहां डेवलप नहीं है। केरला बेशक पैसा कम कमाता हो पर डेवलप्ड है। सो क्लियर है कि नहीं क्लियर बताइए? क्लियर है कि नहीं क्लियर है बच्चों बताइए? ऑल क्लियर है बच्चों बताइए? थम्स अप कर दीजिए यहां तक क्लियर है कि नहीं क्लियर है सबको? अभी तो ज्यादा कहां टाइम हुआ है बच्चों। Net ratio, net attendance ratio बच्चों, नेट अटेंडेंस रेशियो, अटेंडेंट कितने बच्चे स्कूल में आ रहे हैं स्कूल अटेंड करने, पढ़ने 14-15 साल से। अभी बताया ना, ये रहा आपका 14-15 साल वाले बच्चे जिनकी एज 14 और 15 है, वो कितने एक एरिया में मान लो 14-15 वाले 50,000 बच्चे हैं। हमने सर्वे किया और पता चला कि 14 और 15 दोनों एज मिला के बच्चे जो है 50,000 है। बट ये बच्चे जो स्कूल आते हैं केवल 10,000 आते हैं यार, बाकी के 40,000 का है पता ही नहीं है। सो नेट अटेंडेंस रेशियो 50 में से सिर्फ 10,000 की है, बाकी की नहीं है। क्लियर है बच्चों? अब क्लियर है बताइए, क्लियर है बच्चों? चलिए आप ब्रेक की कह रहे हैं, हम ब्रेक लेते हैं। पब्लिक फैसिलिटी से फिर स्टार्ट करेंगे। जस्ट 10 मिनट्स का ब्रेक। 342 हो रहे हैं, 352 पे हम क्लास को फिर से रिज्यूम करेंगे बच्चों। ठीक है बच्चों? हर्ष झा बताइए क्या प्रॉब्लम है बच्चों, बताइए क्या प्रॉब्लम है बच्चों? 10 मिनट का ब्रेक है बच्चों सबके लिए। अरे हर्ष प्रॉब्लम है तो बताओ ना, क्या प्रॉब्लम है, बता ही नहीं रहे हो प्रॉब्लम है, बताओगे नहीं पता कैसे चलेगा। What is depreciation? Depreciation मतलब बच्चों घटना, घटना मतलब रिड्यूस किसी प्राइस में। आपने एक गाड़ी खरीदी थी आज से 2 साल पहले 10 लाख की, आज बेचने जाओगे 10 लाख की नहीं बिकेगी, 8 लाख, 7 लाख, 6 लाख जो भी बिकेगी। आप पूछना कि मैंने 10 की खरीदी थी, आज तुम 8 की ले रहे हो, 2 लाख रुपए कम क्यों दे रहे हो? वही डेप्रिसिएशन है। वो बोलेगा भैया आपने गाड़ी चलाई भी है, आप गाड़ी में बैठ के भी गए हो, टायर भी घिसे, आपने यूज करी है ना, तो बस वही डेप्रिसिएशन है। Kerala is developed overall.
ठीक है बच्चों, हम लोग 10 मिनट्स का ब्रेक ले रहे हैं, आपसे फिर मिलता हूं ब्रेक के बाद। जब तक आप लोग थोड़ा सा देख लीजिए भाई, रिफ्रेशमेंट ले लीजिए अपनी।
आगे भाई सारे लोग बच्चे आ चुके हैं क्या? टाइम गैप पूरा हो चुका है, जितना दिया था भाई उतने से ज़्यादा टाइम नहीं देंगे। बच्चों आवाज़ आ रही है? एक बार फिर से कंफर्म कर दीजिए। I hope कि सबको आवाज़ आ रही होगी। क्लियर है वॉइस बच्चों, सबको आ रही आवाज़? हाय हाय एवरीवन, कैसे हो आप लोग भाई, कैसी आपकी पढ़ाई चल रही है? 2 घंटे पहले कैसी, मतलब करीबन होने को है इस वक्त में। I hope कि आपको जो कुछ पढ़ाया बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, और अगर समझ में आया तो एक बार हाथ तो उठाई दो, है ना, कि भाई साहब सबको समझ में आ चुका है। इर्तिका भट्ट बताइए क्या क्वेश्चन है आपका बच्चा, बताइए, आपके भी डाउट खत्म कर लेते हैं, अभी किसी के डाउट नहीं रहने वाले हैं। आदित्य क्या डाउट है आपका? ये डाउट है आपका, आपका नाम लेने का डाउट है, या आपको लग रहा है आपका नाम डाउट है? बताओ मुझे, कौन कौन कह रहा है कि ऐसे उनका नाम लेने पे डाउट है उनको? जिनके जो जो समस्याएं हैं बता दीजिए, जोगी बाबा सब खत्म कर देंगे, टेंशन ही नहीं रखनी। बताइए सार्थक सिंह क्या जानना चाहते हैं? पूरी केस स्टडी मैंने अच्छे समझाई है, I hope कि आपको सबको केस स्टडी बहुत अच्छे समझ में आ गई है।
पर कैपिटा इनकम क्या होता है ऋषि राठौर? बच्चों जिनको भी ये लग रहा है कि डेटा एज it is हमें याद करना है, आप डेटा चेंज कर दो और लिख देना ब्रैकेट में कि not in actual figures, so फिर कोई दिक्कत नहीं है भाई। 2,46,628 याद नहीं है, 2 लाख मतलब 47,628 याद नहीं है, 2,50,000 कर दो, रफ रफ लिख दो ना not in actual figures. Madam को डाटा, सरकारी डेटा नहीं जानना है किसी को भी, वो आपसे चीजें जानना चाहते हैं बस। टोटल पॉपुलेशन लेते हैं, आईएमआर मॉर्टेलिटी रेट, मरने वाले हजार में कितने लोग मरे, बस ये आईएमआर है। बच्चों जिनको ये लग रहा है ना कि मतलब क्वेश्चन क्या एमसीक्यू फॉर्म में ही आने वाले, मैं पहले एक चीज बता दूं, अभी फिलहाल में cbsE का एक एग्जाम चल रहा है जो आप लोग शायद नहीं समझते होंगे, सीटेट का एक एग्जाम होता है। बहुत पहले ना सीटेट एक बेस पैटर्न पे चल रहा था कि ऐसा ही आता है वैसा ही पूछते हैं, थोड़ा बहुत चेंज होता है। इस बार सारी काया पलट दी। वही cbsE के टीचर जो आपका पेपर बनाते हैं ना, उनकी मेथोडोलॉजी भी चेंज हो रही है। अब पेपर को पूछने का तरीका जो है वो एमसीक्यूज पूछे, वन लाइनर पूछ लें, या फिर आपका 2 मार्क्स में पूछ ले, कुछ भी पूछ सकते हैं, वो आपकी नॉलेज निकालना चाहते हैं। अब थोड़ा सा पैटर्न बोर्ड्स को ना लेके गवर्नमेंट भी ना सीरियस है, बच्चों का डेवलपमेंट करनी है, नहीं सैंपल पेपर से रटा और क्वेश्चन आ गए, अब ये सब नहीं होता। चेंजेस। पर कैपिटा इनकम क्या होती है सर? पर कैपिटा मतलब बच्चों जैसे आपकी, आप कभी कमाने जाओगे आपकी इनकम, आपका भाई कमाने जाएगा उसके भाई, मतलब वो भाई की इनकम, पापा कमाने जाएंगे पापा की इनकम, तो पर कैपिटा इनकम तीनों की अलग अलग है, यही है। जीडीपी का कंसेप्ट मुझे लगता है दुनिया में जीडीपी से आसान डेफिनेशन कोई चीज की है ही नहीं। अगर आपको ये बेसिक नहीं समझ में आया ना तो सीरियसली बता रहा हूं, इकोनॉमिक्स का समझना आपके लिए अत्यंत दुखदाई हो सकता है। रीजन ये है कि जीडीपी में है ही क्या, आप वो डेफिनेशन ही नहीं समझ पा रहे हो। आपको ये समझ में आया 3 सेक्टर होते हैं, बताओ मुझे क्या ये समझ में आता है सबको 3 सेक्टर होते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी? जिनको नहीं पढ़ा वो मेरी क्लासेस को देख सकते हैं, बताइए, वो क्लासेस को देख सकते हैं। बच्चों दो से 3 मार्क्स पे वेरी कर रहा है अभी ये चैप्टर। मैं आ रहा हूं एक एक करके सबके डाउट्स पे आ रहा हूं, मैं पढ़ाऊंगा, मैं आ रहा हूं सिर्फ 5 मिनट में आपके, और 3:55 हो रहे हैं, 5 मिनट्स के आपके रैंडम डाउट्स में उठा लेता हूं। बच्चों जो टॉपिक अभी आया नहीं है उसको बाद में, अभी जिनका है कि जीडीपी, जीडीपी मतलब ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, 3 सेक्टर्स है, तीनों सेक्टर में जितना जितना प्रोडक्शन हुआ उन सबको टोटल कर दें जीडीपी बनता है, बता रहा हूं। लिटरेसी रेट अभी बताया, 14 से 15 साल वो बताया आपको, नेट अटेंडेंस रेशियो, और 7 साल से ऊपर लोग कितने पढ़े लिखे हैं, रीड एंड राइट सब कुछ कर सके, 7 साल से ऊपर के जो भी लोग हैं वो पढ़ सकते हैं, लिख सकते हैं, लिटरेसी रेट है। एनएआर अभी बताया, नेट अटेंडेंस रेशियो, 14 से 15 साल बिहार का एग्जांपल दिया था, 50,000 बच्चे थे, 10,000 बच्चे स्कूल आता है तो 10,000 is NAR.
देखो सिर्फ इसी टॉपिक चैप्टर के भी डाउट करो, बाकी का नहीं। सर्विस सेक्टर का दूसरा नाम मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो होता है, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज होती है, तो उसे हम जो है सेकेंडरी सेक्टर को इंडस्ट्रियल सेक्टर भी कहते हैं, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर भी कह सकते हैं। नेशनल इनकम मतलब जब अभी मैंने बोला ना पापा की इनकम, भाई की इनकम और आपकी इनकम, ऐसे ही हर लोगों में घर में कमाने वाले लोग होंगे, उन सब की इनकम जोड़ दो, जो जो आदमी कमाता है देश में, नेशनल इनकम बन जाएगी। NSDP, net state domestic product, जैसे जीडीपी है ना, तो जीडीपी इंडिया का होता है। जब आपने तीनों सेक्टर्स का पूरे इंडिया का टोटल किया, अभी एक स्टेट पे आ जाओ, ऐसे सेम एक स्टेट में हरियाणा का है, हरियाणा का प्राइमरी सेक्टर भी है, हरियाणा में सेकेंडरी भी है, हरियाणा में टर्शियरी भी है, तीनों को ऐड कर दो, एनएसडीपी है। रिधिमा अग्रवाल ठीक है। जीडीपी गवर्नमेंट कैलकुलेट करती है, डिपार्टमेंट है इसके लिए, बताइए कमेंट सेक्शन में कौन सा डिपार्टमेंट है, बताया हुआ है। निशांत, मुझे नहीं लगता ये जो आप बोल रहे हैं ये क्लास में आपके आने वाला, अगर ये लिख दिया तो मेरी तरफ से श्योर हो कि आप एग्जाम से बिल्कुल आप जाने वाले हो बिल्कुल। एवरेज इनकम बताइए ना बच्चों, अभी बताया पापा है, भाई है और ये है, तीन लोग हैं, तीन लोगों की इनकम काउंट करिए आपने, उसको 3 से डिवाइड कर दो, कितना आया? तीन लोगों की मान लो 15,000 है, एक हर बंदे का 15,000 है, मान लो तीनों की मिला के 15,000 है, 5 पापा कमाते हैं, 5 आप और 5 आपका भाई, और आप लोग 3 हो, तो एक बंदे को डिवाइड करो कितना आ गया, 5,000 रुपए कमाते हो। इसका मतलब एवरेज पे आप, average income is per capita income. चलिए, शैलेंद्र सिंह का नाम दुनिया में कोई नहीं ले रहा है तो मैं ले रहा हूं, ठीक है भाई। चलिए let's continue. So public facilities का मतलब क्या है बच्चों? आप यमुना एक्सप्रेसवे में जाएंगे, नोएडा में कहीं जाएंगे, गुड़गांव जाएंगे, गाजियाबाद जाएंगे, एमपी जाएंगे, तो आपको रास्ते पे टेलीफोन बूथ की सुविधा होगी, वॉशरूम की सुविधा होगी, है ना, ऐसे रोड, सड़क, पानी, बिजली, हर राज्य में इंडिया में ये सुविधाएं हैं, तो पब्लिक फैसिलिटी कहते हैं। So to become a developed country और स्टेट, अगर कोई भी स्टेट कहता है कि मैं डेवलप्ड हूं, डेवलप सब तरीके से हूं, तो भाई साहब क्या है, they need overall development. Overall development मतलब आपके यहाँ रोड भी अच्छा होना चाहिए, आपके यहाँ सड़क, पानी, बिजली, आपके यहाँ हेल्थ फैसिलिटीज, ये सब है, हाँ है, तो आप डेवलप्ड हो, नहीं है तो नहीं हो। चलिए, सो ओवरऑल development का मतलब क्या है? अच्छी एजुकेशन, मेरे देश में हर बच्चा अच्छा पढ़ता हो, सबके पास जॉब अपॉर्चुनिटीज अच्छी हो, सबको हेल्थ फैसिलिटीज अच्छी मिलती हो, रोड्स अच्छे हो, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज हो, और ऐसी बहुत सारी बेसिक एमिनिटीज हो, तो आप जो कह सकते हो कि आप डेवलप्ड स्टेट या डेवलप्ड कंट्री में रहते हो। केवल income is not the sufficient to mark the status of development. Example आपने लिख देना है, हरियाणा और केरला का बना देना।
वो आप कर ही चुके हो कि हरियाणा की इनकम तो बहुत थी, पर वहीं हेल्थ में मामला बहुत खराब है, मॉर्टेलिटी डाउन है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी घटी हुई है, लिटरेसी घटी हुई है, सब कुछ घटा हुआ है। सो इनकम से आप DEVELOPMENT डिक्लेयर नहीं कर सकते हो, इनकम से आप DEVELOPMENT या फिर डेवलप्ड स्टेज क्रिएट नहीं कर सकते हो। रीजन ये कि पैसा जरिया है अपनी इच्छाओं को पूरा करने का, पर उस चीज के अलावा भी और भी चीजें, अगर इंसान को अच्छी मेडिकल फैसिलिटीज ही नहीं मिली तो पैसे का क्या करोगे आप? पैसा 1 करोड़ कमाते हो पर आपके देश में हॉस्पिटल नहीं है, आपके दिल में दर्द हो रहा है और आपको हॉस्पिटल जाना है, आपके रोड टूटे हुए ऐसे दो बार झटके लगे, आप वहीं खत्म हो गए, उस झटके में निकल गए शर्मा जी, तो शर्मा जी तो रोड से ही गए, तो रोड अच्छा होना चाहिए। वहां पहुंचे, डॉक्टर मिला, डॉक्टर मिला लेटाओ इसको, शर्मा जी को एकदम एक नंबर अभी ठीक करते, लिटाया शर्मा जी को, ऐसा बोला हाँ भाई इंजेक्शन लगाना है, बोला लगा दो साहब, इंजेक्शन लिया और धड़ाम से गाड़ दिया ऐसे। और उसके पेट में जैसे ही आके, मतलब समझ रहे हो ना कहाँ लगता है इंजेक्शन, थोड़ा सा बेल्ट के नीचे, वहां लगा, शर्मा जी तुरंत खड़े कर देते, ठीक भाग गया। तो ये हेल्थ फैसिलिटी कैसी है? डॉक्टर को नहीं पढ़ा लिखा, लेटाया किस पे था? खाट पे लेटाया था, स्ट्रेचर नहीं था डॉक्टर के पास। आते ना गांव में डॉक्टर खाट पे लेटा के अपना ड्रिप चढ़ा देते, मतलब ग्लूकोज की बोतल। सो अच्छी मेडिकल फैसिलिटीज हो, अच्छा हॉस्पिटल हो, साफ सुथरा हो, क्लिनिक एकदम ऐसा ना हो कि वहां कीड़े, छोटे छोटे कीड़े निकल रहे हैं, वहां मर रहे हैं, सो वो सब नहीं होना चाहिए। हेल्थ फैसिलिटीज अच्छी होनी चाहिए। Are public facilities good? Very good बच्चों, वेरी गुड, बिल्कुल सही होना चाहिए। ऐसा थोड़ी कि भाई रोड चल रहे हैं ऐसे जा रहे, बहुत सारे लोग होते हैं, खासकर दिल्ली में तो ऐसी बहुत जगहों पर रोड ऐसे हैं, दिल्ली में क्या कि गाँव में भी ऐसे रोड है। आप खाना खा के जाइए, बहुत सारे लोगों को डाइजेशन की दिक्कत होती है, खाना नहीं पचा पाते शहरों में, ऐसे टहल रहे होते हैं पार्क में ना, इधर उधर रात को घूमते हैं, डाइजेशन। आपको कुछ नहीं करना, टहलने की कोई जरूरत नहीं है, खराब रोड पर केवल गाड़ी लेके निकल जाइए। ऐसे ऐसे जब जाएंगे ना, ऐसे ऐसे करते पेट में देखना सब सामान ऊपर नीचे हो जाता है, खाना 2 मिनट में पच जाएगा। ऐसे रोड इसलिए बनाए गए हैं, ठीक है ना, तो ऐसे रोडों को इसलिए बनाया जाता है। चलो बच्चों, सो ये सब तो नहीं हो सकता। हरियाणा, केरला, बिहार का एग्जांपल मैं आपको दे चुका हूं कि केवल इनकम कुछ डिक्लेयर नहीं कर सकती। So I can prove that money alone is not a factor which helps you to live. यानी कि मैं I can prove, मैं प्रूव कर सकता हूं आपके सामने कि पैसा ही जिंदगी जीने के लिए जरूरी नहीं है, अकेला पैसा जरूरी नहीं है। फैमिली फ्रेंड वाला एग्जांपल आपको याद है ना, वही याद रखना। Suppose there are prevailing pandemic diseases, मान लीजिए आपके इलाके में बहुत बुरी बीमारी फैल गई, कोविड आ गया आपके इलाके में, केवल आपके इलाके में आया, सपोज करने करो आपके इलाके में कोविड आ गया, आपका पैसा बहुत है, अब कैसे बचोगे? मतलब आपको कोविड हो गया, पैसा बहुत है पर सामने हॉस्पिटल अच्छा नहीं है, रोड अच्छे नहीं है, जाते जाते प्राण त्याग दोगे। मैं बता रहा हूं, पैसा कुछ नहीं होता, पैसा ऐसा ही निकल जाता है। So your money can not save your life. अगर आपके इलाके में पेंडेमिक फैला हुआ है, आप क्या करोगे? ज्यादा से ज्यादा छत पे चढ़ जाओगे ऊपर, कोई मेरे पास नहीं आना, नो, कोई मत आना। पर होगा क्या? इलाके में तो पेंडेमिक फैला हुआ है, अरे आपका इलाका डेवलप होगा तो होगा सब कुछ सही। So unless the whole of your community takes preventive steps, तो आप बच ही नहीं सकते। क्यों? अब मान लीजिए आपने बोला मैं, मेरे एक होता है जैसे मैं अगर एक एग्जांपल दूं, जब मैं कॉलेज कोई फेस्ट वेस्ट होता, फेस्ट मतलब फेस्टिवल प्रोग्राम्स होते हैं कॉलेज में, दिल्ली यूनिवर्सिटी में जब जाते थे तो एकदम बढ़िया से कपड़े पहन के गए, किसी से टच नहीं हुए घर तक, बिल्कुल एकदम घर वालों को पता है भाई साहब एकदम अभी अभी कपड़े प्रेस करके पहने, क्यों इससे टच होना, बेवजह का प्रोग्राम में जाना है, कोई टच नहीं हुआ। पर जैसे ही मोहल्ले से बाहर निकला भाई साहब कपड़े खराब, कोई बच्चा साइकिल लेके और घुस गया एकदम सीधा कपड़ों पे, हो गए खराब। सो जब तक सोसाइटी में क्लीननेस नहीं होगा, आप कुछ भी कर लो, आप अकेले बच के क्या करोगे? सोसाइटी में महामारी या फिर बीमारी फैली हुई है और आप कह रहे हो मैं बच लूंगा, कैसे बचोगे? आप भी तो सोसाइटी में रहोगे, आप खाना लेने भी जाओगे बाहर, हो सकता है कब तक अपने घर के राशन से बनाओगे, कब तक? सो जब बगल में बीमारी हो तो फिर देश में महामारी होगी होगी। समझ में आ गई कि नहीं आ गई बात? अब देख लेते हैं भाई साहब, एक चार्ट आपके सामने, ग्रॉस नेशनल इनकम, और ये पूरा चार्ट भरा पूरा एक चार्ट है। मैंने देशों को कंपेयर करके आपको बताया है, सो आप वो पुरानी चीज तो समझ में आ गई होगी चार्ट की लेके। अब आप देख लीजिए ह्यूमन DEVELOPMENT इंडेक्स है, यानी कि जब मानव विकास को इनकम पे, हेल्थ पे, पर कैपिटा इनकम पे जब नापते हैं तो ह्यूमन DEVELOPMENT देखते हैं कि इंसान कितना ग्रो कर रहा है, पहले कितना अच्छा था हेल्थ के मामले, अब खराब हो गया या अच्छा हो गया, पहले कितनी इनकम कमाता था, बेसिक चीजों को लेके। श्रीलंका की जो ग्रॉस नेशनल इनकम है, जीएनआई मतलब बच्चों ग्रॉस नेशनल इनकम, पूरा देश जो जितनी कमाता है, पर कैपिटा इनकम तो एक इंसान कमाता है, जब टोटल हो जाती है तो ग्रॉस नेशनल इनकम या फिर नेशनल इनकम एक ही बात है, जीएनआई या फिर एनआई एक ही बात है, कोई डाउट नहीं है किसी को। श्रीलंका का आप डाटा देख लीजिए, लगभग 14,000 रुपए, इंडिया लगभग 7200 के आसपास, म्यांमार 4200, पाकिस्तान 58, नेपाल 1480 और जो बांग्लादेश है 69 के अप्रॉक्स। ये डाटा देख लिया। जिंदगी कितना कोई जीता है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी कितनी है, तो श्रीलंका में 77 है, इंडिया में 70 साल तक जिंदगी है, म्यांमार में देख लीजिए, पाकिस्तान, नेपाल और बांग्लादेश, इन सब में देख लीजिए, ठीक है। वहीं ह्यूमन DEVELOPMENT देखें भाई, देखिए 72, 131, 147, 154, 142, 133। आपको जो फोकस करना है वो आप करेंगे किस पर बच्चों, इंडिया का डेटा देखिए, यहां पर सबसे ज्यादा कौन है, देखिए श्रीलंका आपके सामने है, इंडिया आपके सामने। चलिए मार्कर दूसरा कलर बदल लेते हैं। अब यहां देखिए इंडिया की 70 है, इंडिया से ऊपर कितने लोग हैं, 1, 2 और 3। यहां देखिए 131 है, इंडिया से ऊपर कितने हैं, 1, 2, 3 एंड 4। अब ये जो कंपैरिजन देखा आपने, ये 2 3 4 वालों को एक बार देख लीजिए, 2 3 4 2 3 4 यानी कि लगभग नेपाल बांग्लादेश, ये लोग इंडिया से ह्यूमन DEVELOPMENT इंडेक्स में ज्यादा है, पर इनकी इनकम देखना हमसे कम है, पर ह्यूमन DEVELOPMENT इंडेक्स में ज्यादा है, यानी कि यहां पे अदर फैसिलिटीज इनको ज्यादा अच्छी मिल रही है। वहीं अगर आप ये देखो तो इंडिया से ज्यादा यहां भी ये आगे हैं। सो अब समझ लेते हैं So before the Sri Lankan crisis, जब 2022 में अभी हाल फिलहाल में श्रीलंका में प्रेसिडेंट और देश में अर्थव्यवस्था यानी पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी हो गई थी, सिचुएशन बिगड़ गई थी। So it was surprising for us, हमारे लिए बड़े चौंकने के लिए वाली बात है। अब तो क्राइसिस आ गए तो वो हमसे पीछे चल रहे हैं, अब तो मतलब ऐसे ऐसे घूम रहे हैं, बट इससे पहले क्या था, श्रीलंका हमसे आगे है। कैसे नहीं है देख लो, इन जीएनआई देखने जरा, लगभग आधा सा है, लगभग आधा है। श्रीलंका है ही कितना सा, इतना सा श्रीलंका है। हनुमान जी ने एक पैर में नाप दिया था पूरा, इतना सा है बस, ठीक है। सो आइलैंड है, Sri Lanka is far ahead of India in every aspect. कैसे नहीं है देख लो भाई, इनकम देखो आगे है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी देखो आगे है, सिर्फ ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में ही तो है, मतलब इसके अलावा और भी फैक्टर्स हैं जिनमें श्रीलंका आगे है। So even the per capita income of Nepal and Bangladesh, जो कि मैंने अभी नीचे की तरफ बताया, बेशक हमसे कम है, but their life expectancy is higher. Income देखो हमसे कितनी कम है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी देखना, हमारे यहाँ 70 साल तक आदमी जीता है, वहां पे 71 और 73 जीता है, हमसे ज्यादा है कि नहीं है। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स देख लो, हमसे ज्यादा है कि नहीं है। इनकम कम है बट अदर फैक्टर्स में हमसे आगे है। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? क्लियर है बच्चों? एचडीआई में क्या गड़बड़ है बताइए। क्लियर है बच्चों? क्लियर है कि नहीं क्लियर है बताइए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बच्चों। सो अगर आपको ये चैप्टर नजर समझ में आ गया तो एक चीज समझ में आ गई कि खाली इनकम से ही आप जो है चीजें नहीं देख सकते, बाकी अदर फैक्टर्स भी आपको जानना जरूरी है। इसीलिए इंडिया से आपको अदर जो नेशंस हैं वो बेशक इनकम के मामले में कम होंगे, बट अदर फैक्टर्स में आपको इंडिया से आगे नजर आ रहे हैं। समझ में आ रही कि नहीं आ रही बात? समझ में आ रही कि नहीं आ रही बात बताइए। Human development index HDI, human development index क्या मेजर करता है बच्चों? कि आपकी जो हेल्थ है वो लॉन्ग है कि नहीं है, अच्छी है कि नहीं है, सुधरी है कि नहीं है। हेल्थ देखता है, नॉलेज देखता है, डिसेंट स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, जिंदगी भी देखता है कि आदमी किस स्तर से सुधर रहा है, मतलब पहले गरीबी थी अब उसकी इंप्रूवमेंट हुई नहीं हुई, इनकम के मामले में, हेल्थ के मामले में। सो सब देखते हैं what is human development index. तो बच्चों human development index like a table, table है एक टेबल, उसमें क्या क्या होता है, आपका इनकम देखेगा, हेल्थ फैसिलिटी देखेगा, बेसिक एमिनिटीज को देखकर मेजर किया जाता है। So these are the vital dimensions of the human development. एक इंसान की डेवलपमेंट देखनी है तो क्या देखना आना चाहिए, वो उसकी हेल्थ कितनी सुधरी है, उसके पास इनकम कितनी सुधरी है, उसकी ओवरऑल ग्रोथ कितनी हो रही है। सो ये सब जो होता है इसको देखते हैं। एंड ह्यूमन डेवलपमेंट जो रिपोर्ट है वो यूनाइटेड नेशनल डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है वो प्रिपेयर करता है। यूएनडीपी मतलब बच्चों यूनाइटेड नेशंस development प्रोग्राम।
क्लियर है बच्चों? यूएनडीपी उसको जो प्रिपेयर करता है, यूनाइटेड एचडीआई मतलब ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट को। इवैल्यूएटर्स क्या सा हो सकते हैं, किन तर्ज पे हम नापते हैं, तो मैंने अभी पहले बताया लाइफ एक्सपेक्टेंसी, कौन बंदा कितने साल जी रहा है। मीन ईयर ऑफ स्कूलिंग, कौन बच्चा कितने साल स्कूलिंग करता है, ऐसा तो नहीं कि कम ही कम साल पढ़ रहे हैं, या जिनमें 25 साल से अधिक और मोर के लोग पर पर्सन 25 एज, 25 साल तक के तो वो बेसिक शिक्षा में आई गए, उससे आगे कौन पढ़ रहा है, क्योंकि यूथ 15 से 25 वाला वो पढ़ा, 25 से आगे वाला पढ़ा, और भी मतलब जिस भी आप एज में चाहो तो पढ़ाई की तो खैर कोई एज नहीं है, बट हम यहाँ 25 तक गिन रहे हैं। And gross national per capita, यानी कि लोगों की इनकम इन शॉर्ट, यहां पे इनकम की बात हो रही है। एचडीआई मतलब बच्चों ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, ये है एचडीआई। ठीक है बच्चों। सो अमर्त्य सेन और महबूब उल हक, ये वो दो लोग हैं जिन्होंने ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को बनाया था पहली बार 1999, मतलब 1990 में, ज्यादा ही लंबा हो गया 1990, सो 1990 में महबूब उल हक एंड अमर्त्य सेन जो थे, इन लोगों ने ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को प्रिपेयर किया, एक टेबल बनाया कि एक इंसान की अगर डेवलपमेंट नापनी है तो उनमें क्या क्या फैक्टर्स रखे हैं, ये फैक्टर्स रखकर आप नाप सकते हैं। क्लियर है बच्चों? चलिए नेक्स्ट देखते हैं सस्टेनेबिलिटी ऑफ डेवलपमेंट क्या होता है। तो सस्टेनेबिलिटी मतलब ठहर ठहर के डेवलपमेंट हो। आज एकदम से इंडिया चमक गया, पर आगे चल के इंडिया पे डेवलपमेंट करने के लिए कुछ है ही नहीं, वहीं स्टैग्नेंट हो गया। आज एक रोड बनाया, कल एक और रोड बना, फिर एक और रोड, तो डेवलपमेंट नजर आ रही है। दसों साल से पचासों साल से वही दो रोड है, बेकार हो गया। तो development which not only meets the needs of the present, ना केवल आज की नीड की जरूरत पूरी हो जाए, आज जो हमें चाहिए वो तो मिल ही रहा है, but it also kept for the future, अगर भविष्य में मुझे कभी जरूरत पड़ी तो भी पूरी हो जाए, so that future generation can meet requirements without compromise. आज हमारे पास पैसे की कमी हो सकती है, कल को इतना पैसा होना चाहिए कि आने वाली जनरेशन ये ना कहे कि हमें चॉइस करनी है, ये खरीदूं या ये खरीदूं, अरे मैं तो सब खरीदूंगा, पैसा बहुत है। समझ आ गई बात? समझ आ गई बात बच्चों? चलो, सो इन 1983 ब्रंटलैंड कमीशन बना था, और ये कमीशन ने क्या बोला कि भाई साहब हम सबको सस्टेनेबिलिटी पर जोर देना चाहिए। सस्टेनेबिलिटी मतलब ऐसा मत करो कि इस नेचर से सब कुछ, रिसोर्स से, देश से सब रिसोर्स खत्म हो जाए, उन्हें इतना यूटिलाइज करो जितनी जरूरत है, और उसके बाद फ्यूचर की जनरेशन के लिए छोड़ दो ताकि वो भी इस चीज का यूटिलाइजेशन कर सके। जैसे आपका सस्टेनेबल एग्रीकल्चर होता है, आप एग्रीकल्चर कर रहे हो, बुरे तरीके से कर रहे हो खेती को, धरती को परेशान कर दिया, तीन तीन फार्मिंग क्रॉप्स ले रहे हो उससे, पहले एक होती थी अब तीन हो रही हैं, आने वाले टाइम में जब धरती पूरी तरीके से फर्टिलिटी खो देगी फिर एक भी नहीं होगी। सो सस्टेनेबिलिटी क्लियर है बच्चों? क्लियर है यहां तक बच्चों सबको? चलिए क्लियर है सबको बच्चों यहां तक?
चलिए ये है आपके सस्टेनेबिलिटी डेवलपमेंट गोल्स। मैं साइड हो जाता हूं एक बार, आप जरूर इसकी पिक फोटो खींच लीजिए ताकि आप लोगों को ये पता रहे कि भाई साहब क्या है, है ना। बहुत जरूरी है ये बच्चों, ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं बता दूंगा इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, बट फिर भी याद रखो बच्चों, आप देख लीजिए एक बार इसको बच्चों। I hope आपने इसका स्क्रीनशॉट वगैरह ले लिया होगा। अब मैं आपको बता देता हूं इसमें क्या क्या बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वैसे तो सारा ही, जब आप बड़ी क्लास में आ जाओगे तब सारा इंपॉर्टेंट है। एक बच्चा, कुछ डाउट है क्या किसी को? ठीक है, अच्छा एक बच्चे का बार बार रिपीटेड आ रहा है, और एक बार और आ जाए बच्चों, आपको कमेंट में देख लेता हूं। कोई मिनिस्ट्री शायद पूछ रहे हैं कि जीडीपी कौन कैलकुलेट करती है। सो मॉस्पी मिनिस्ट्री है, मॉस्पी, MOSPI। अब बोलोगे ये कौन सी मिनिस्ट्री है? तो ministry of statistics and programme implementation, ministry of statistics and programme implementation, इसे मॉस्पी कहते हैं। Sir please clear my doubts. Ridhima Agarwal बताइए क्या डाउट है आपका, बताइए क्या डाउट है बच्चों। सो देखिए ये टोटल अभी हमारे पास सस्टेनेबल गोल्स हैं, टोटल 17 सस्टेनेबल गोल्स हैं। इंपॉर्टेंट सारे हैं, सारे वैसे इंपॉर्टेंट है, बट जब आप सारे गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करोगे तब ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी फिलहाल आपको जो है नो पॉवर्टी बिल्कुल एकदम हाई कंसर्न है, zero hunger, good health, quality education, gender inequality, clean and ये साथ में जो हम टॉपिक पढ़ के गए सस्टेनेबल सिटीज, ये बहुत जरूरी है, अफोर्डेबल डिसेंट वर्क, हालांकि ये भी जरूरी है, बट अभी आपके एग्जाम में ये जो है उतना मायने रखते है तो सारे मायने, बट ये ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट मुझे लगते हैं आपके एग्जाम्स को देखते हुए। 2 and 7 number is blood. अब बच्चों ब्लड नहीं, एक्चुअली वो व्हाइट है। 2 का मतलब है बच्चों मैं लिख देता हूं जीरो हंगर, कोई भूखा नहीं रहेगा, ये भी एक सस्टेनेबल गोल था। एंड यहां पे है अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी, जैसे आप यूज कर रहे हैं ना इलेक्ट्रिसिटी से गाड़ियां चल रही हैं चार्ज हो गए ये सब। अब क्लियर है कि नहीं क्लियर है बताओ, मैं ब्लैक कलर से भी लिख दूंगा। आशुतोष मिश्रा अभी क्लियर है, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं फिर बच्चों। Renewable and non renewable energy resource का भी लफड़ा है, क्योंकि लोग तो रिसोर्स को यूज कर रहे हैं। अब रिसोर्स दो हिस्सों में बटे हुए हैं, या तो वो रिन्यू हो जाएंगे या नॉन रिन्यू हो जाएंगे। रिन्यूअल की बात करूं तो बायोमास आपको पता ही है, पेड़ है तो भैया जहान है। जियोथर्मल बिल्कुल है, हाइड्रो पानी लगता ही है कि खत्म, चलो ठीक है धीरे धीरे हो रहा है बट अभी तो है ही है। विंड एनर्जी ये सब है, सोलर एनर्जी ये सब भी है।
नॉन रिन्यूएबल की बात करूं तो फॉसिल फ्यूल यूज किया और फटाक देसी गाड़ी में से पेट्रोल हो जाता है, छू खत्म एकदम। न्यूक्लियर फटा बम धमाका खत्म। नेचुरल गैस भी वही है, कोल भी वही है, जला दो राख हो जाता है। मतलब रिन्यूएबल वो रिसोर्स होते हैं जिनको आप यूटिलाइज करने के बाद बाद में देख सकते हो वो रिन्यू हो जाएंगे, बट नॉन रिन्यूएबल दोष जो फिर कभी रिन्यू हो ही नहीं सकते, वन टाइम यूज, उसके बाद खल्लास खत्म। यस, लाइफ एक्सपेक्टेंसी परसेंट बच्चों, नेट अटेंडेंस रेशियो भी परसेंटेज में लेते हैं, आईएमआर भी परसेंटेज में लेते हैं, लाइफ एक्सपेक्टेंसी भी परसेंटेज में लेते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, आ गए हैं आपके क्वेश्चनों के साथ में भाई साहब। अब आपके क्वेश्चन के साथ आपको बताते हैं कि क्या है कैसे है। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, development का मतलब क्या है? क्या development का मतलब इकोनॉमिक ग्रोथ है? क्या development का मतलब बेटर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है, या फिर increase in per capita income है? बताइए, कितना सिंपल है, कितनी बार बताया है कि development में ये तीनों ही चीजें काउंट होती हैं। सो development का मतलब क्या है बच्चों? देश का विकास, economic growth, standard of living सबका सही हो जाए और सब पूरा टोटल विकास पैसों में भी हो जाए, यही है बच्चों। लंबा नहीं है वो, सिर्फ मैं बता दूं development चैप्टर वैसे बहुत छोटा है, एग्जाम्पल देके स्टोरी देके बहुत समझाया गया है। बात यह है कि आपको development पूरा डेप्थ में समझाना चाहते हैं कि development कोई बच्चा गलती से भी ये ना समझ ले कि पैसा बहुत आ गया तो डेवलप्ड हो गया, बस वही एक बेस है। development चैप्टर बहुत छोटा है, मैं आपको पहले बता दूं। development में इसलिए आपको लंबा लग रहा है क्योंकि development में आपको पैसे की development के साथ साथ आपको अदर फैक्टर्स भी समझाएं, वो अदर फैक्टर्स ही आपके चैप्टर में लंबे। पैसा तो कुछ है ही नहीं, बहुत सिंपल सा है, आप अपने आप से भी लिख सकते हो सर पैसा बहुत है तो डेवलप्ड है, बट मैडम पूछेगी ना what are the other factors, so इसलिए ठीक है बच्चों नेक्स्ट देख लेते हैं। सो development का मतलब ये तीनों है। The development of every person और group of people who are living in the country is called. देश में हर एक की development या ग्रुप की development क्या कहलाती है बताइए? अरे जब ऑल मतलब आ जाए, डेवलपमेंट ऑफ ऑल, तो क्या बनता है बच्चों? National development. सब है तो फिर देश ही डेवलप हो गया ना, बचा ही क्या है? National development. अरे आंसर तो इसलिए लिखे हैं ताकि आपको फिर कल को स्क्रीनशॉट लोगे कुछ लोगे तो वो रह जाए। कई बार बच्चों की रिक्वेस्ट आई थी कि सर स्क्रीनशॉट लेना होता है, तो स्क्रीनशॉट के साथ फिर आंसर भी तो आना चाहिए। ठीक है बच्चों नेक्स्ट देखते हैं। कोल किसका एग्जांपल है? अभी मैंने आपको रिन्यूएबल और नॉन रिन्यूएबल बताए थे। कोल, कोयला अगर आपने यूटिलाइज किया, आग लगाई, खाना बन गया, क्या कोयले के बाद कोयला बचता है क्या? कोयले के बाद क्या बचता है बच्चों? राख। इसका मतलब कोयला तो नहीं बच्चा, मतलब नॉन रिन्यूएबल है, रिन्यू नहीं होगा। कोल है, यूज किया, क्या बचेगा बाद में? ऐश, राख। क्या कोयला वापस आ सकता है क्या? क्या कोयला वापस आ सकता है? कैसा? मैटरनल मतलब मां जो बच्चे को जन्म देते हुए मर जाए वो बच्चा, वो टॉपिक आपके में है नहीं, मैटरनल मोर्टेलिटी रेट MMR।
ठीक है बच्चों, नेक्स्ट देखते हैं। ग्राउंड वाटर, जमीन में पानी गया, आप पानी यूज किया, फिर पिया होगा, टॉयलेट वॉयलेट किया, ऐसा नाली से गया वापस आ गया, तो कैसा रिसोर्स है बच्चों? रिन्यूएबल रिसोर्स है। कैसा रिसोर्स है बच्चों? रिन्यूएबल रिसोर्स है। कैसा रिसोर्स है बच्चों बताइए, कैसा रिसोर्स है? ग्राउंड वाटर भाई यूज करोगे फिर आएगा, ऐसा तो नहीं कि एक दिन यूज किया फिर वो दोबारा पानी नहीं आने वाला है। चलिए बहुत अच्छा, पीयूष कुमार thank you. कौन मेरा नाम अभी तक नहीं जान पाया? इतनी क्लासें मेरे साथ कर ली, तुम नाम भी नहीं जान पा रहे हो मेरा, बताओ कि चीटिंग है कि नहीं है ये बताओ। मैं अपने जिन दोस्तों के साथ रोज बैठता उठता हूं उनका नाम पूछो एक दिन जाके, तेरा क्या नाम है, मेरे को वो पूछेंगे भी नहीं अगले दिन। वर्षु, क्या डाउट है आपका बताइए तो सही। मनी एंड क्रेडिट देखते हैं बच्चों, होगा वो भी होगा, do not worry, आपको चार्ट शेड्यूल शेयर कर दिया जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Human development report published by, कौन करता है बच्चों? अभी बताई थी, यूनाइटेड नेशन development प्रोग्राम। कौन करता है? United Nations development programme, United Nation development programme. बताइए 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 बच्चों। मेरा नाम जोगिंदर है, यस पता है, फिर भी बीच में छुर्री छोड़ रहे हैं। मतलब देखो कितना जोक करने की पड़ी हुई है ना। बोर्ड के एग्जाम आ गए, बिल्कुल सर पे बैठे हैं, फिर भी जोक चल रहे हैं इनके। बड़े ही रिस्क हो भाई साहब, पता लग रहा है ड्यू पीते हो बहुत ज्यादा। ग्राउंड वाटर रिन्यूअल कैसे है? आप पानी निकाला, आपने पिया, आपने भी पानी निकाला, वो रोड पे गया, नाली में गया, आपके वॉशरूम में गया, कहीं तो गया, वहां से वो वापस ग्राउंड में पहुंचेगा, क्योंकि उसके नीचे कोई बैठ के और कोई पीने वाला नहीं है, तो ग्राउंड वाटर वापस आएगा। बच्चों या किसी न्यूज चैनल की बातें नहीं कर रहे बच्चों, अभी अभी फिलहाल अपना चैप्टर करना है यार, अपनी जिंदगी की पड़ी है, दूसरे की क्या सोचेंगे, कौन क्या कर रहा है छोड़ो ना। ग्राउंड रियलिटी कोई क्यों दिखाएगा बताओ? ग्राउंड रियलिटी दिखाएगा, लोगों को सच पता चलेगा तो लोग अवेयर नहीं हो जाएंगे। लोगों को अवेयर ना कराना ही तो पॉलिटिक्स है। Next, gross domestic product is the total value of dash produce in a country during a given period of time, usually 1 year. चलिए जीडीपी समझा देते हैं जिनको भी नहीं समझ में आया। जीडीपी फाइनल समझा रहा हूं आज, आखिरी बार समझा रहा हूं तुम सबको, लीवर फेफड़ों की कसम है, इस बार सीख लो, बता रहा हूं मैं। हर बार ऐसे बोलते हो जीडीपी बताता हूं और हर बार आके फिर आ जाते हो। मुझे पता है, पता है तुम सबको पता है सब कुछ, पर फिर भी मेरे दिल में दर्द कर रहे हो तुम, क्यों कर रहे हो देख लो।
कितना जरूरी है बताओ। अपने बच्चों को समझाने के बाद 10 बार बच्चा अगर पूछे तो कैसा लगता है, दिल में दर्द होता है कि इतनी मेहनत से पढ़ाया था और फिर भी नहीं जान पाए। GDP is gross domestic product. I hope definition की स्टैंड्स तो पता होगा कि जीडीपी का मतलब क्या है, ठीक है। चलिए, ग्रॉस मतलब टोटल, डोमेस्टिक मतलब इंडिया, प्रोडक्ट मतलब तीन सेक्टर्स, प्राइमरी सेक्टर का प्रोडक्शन, सेकेंडरी की प्रोडक्शन, टर्शरी की प्रोडक्शन, ठीक है। इन तीनों में मान लीजिए 10 रुपए का प्रोडक्शन हुआ, सेकेंडरी में 10 का हुआ, टर्शरी में 10 का हुआ। सो जीडीपी जो हो गई वो इस समय टोटल कितनी होगी बच्चों, 30। यानी कि टोटल इंडिया में इन तीनों सेक्टर ने कितना प्रोड्यूस किया इस जीडीपी। क्लियर है भाई? Yes, NCERT is completely sufficient. अरे पढ़ाने वाला भी वहीं से पढ़कर आता है, ठीक है बच्चों। चलिए, सो इसके आंसर पे आते हैं। जीडीपी क्या है बच्चों? All goods and services, all goods and services, सारा कुछ। इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट, जिस चीज का इंतजार कर रहे हो तुम्हारे सामने आ चुके हैं, कदमों में तुम्हारे सामने क्वेश्चन पड़ा हुआ है, उठाओ और चीजें समझो। Indicates the number of children, childrens गंवार वाली वैष्णव समझती है, डाई एक साल पहले पहले ही मर गए, वो बताना है। तो चिल्ड्रन मतलब बच्चे, indicate the number of children that die before, कितना साल पहले, 1 year, that die before 1 year. मान लो कल को एक बच्चा पैदा हुआ अपने गांव में और वो एक साल का हुआ भी नहीं था और उसकी डेथ हो गई। ना ये आईएमआर में काउंट होगा। इन्फेंट मॉर्टेलिटी, इन्फेंट मतलब छोटा, जो एक साल का भी नहीं होता, मासूम बच्चा होता है ना, गुड्डा जैसा दिखता है, क्यूट सा, पाउट बन के आता है, ऐसे खेलता रहता है अपना, ऐसे आराम आराम से, हाथ वाथ एंगल वेंगल बना रहा होता है, चाइनीज छोटी छोटी आंखें खोल के देखता है, उसकी आंखें पूरी संसार में खुली भी नहीं थी, उसने देखा भी नहीं, उससे पहले उसकी आंखें बंद हो गई। That is infant mortality rate, जो बहुत दुख वाली बात है, समझो। और बच्चा हर कोई प्यारा है, इसमें आप ये मत करना, इंसान के बच्चे की बात कर रहा हूं, कहीं सबके बच्चे काउंट कर लो कि इंडिया में आपने बोला था टोटल वैल्यू ऑफ वो जीडीपी है, आईएमआर में इंसान का बच्चा, कहीं कल को जानवर वानवर के बच्चे भी बोल दो कि सर उसने भी एक साल से पहले मर गया, वो भी हम नहीं देख पाया था। सचिन पूछ रहे कब तक क्लास चलेगा? क्लास यही है, क्लास कहीं चल नहीं रही है जाके, क्लास यही है, तुम चलोगे अभी थोड़ी देर बाद। अरे जिनका हुआ वो छोड़ो ना, तुम अपने का देखो। जीडीपी निकालने को देंगे, दे भी दें तो कोई ज्यादा फर्क पड़ नहीं रहा है, एक दो न्यूमेरिकल का क्वेश्चन का पूरा चांसेस है। मैं एक न्यूमेरिकल सॉल्व कराऊंगा, वैसा ही न्यूमेरिकल आएगा, सिर्फ फिगर नंबर चेंज हो सकते हैं बस, ठीक है।
चलिए, gross domestic product is the total value of all goods and services produced in the country. मैंने अभी जीडीपी बताया था, पिछली बार जीडीपी की डेफिनेशन बताई थी। यहां पर एक चीज पॉइंट करिए, ड्यूरिंग कितना, ड्यूरिंग 1 ईयर। 1 ईयर का मतलब यह है बच्चों, जब भी आप जीडीपी जिस भी ईयर में काउंट करोगे उस ईयर की बात, अगर इस साल काउंट करेंगे तो 2023, लास्ट ईयर की बात करेंगे तो 2022। तो पर्टिकुलर 1 ईयर का मतलब होता है जिस साल आप कैलकुलेट कर रहे हो उस साल का। क्लियर है बच्चों? क्लियर है बच्चों? क्लियर है बच्चों? ठीक है। Net attendance ratio is the total number of children of age. कौन सी साल के बच्चे, मैंने अभी बताया था 14 से 15, बिहार वाला एग्जांपल याद है, 14-15 साल के जो बच्चे थे गांव में, बिहार में मान लो 50,000 है, पर उस 50,000 में से 14 एज वाले और 15 एज वालों की जो काउंटिंग है वो 50,000 है, बट इस 50,000 में से केवल मान लो 10,000 बच्चे ही स्कूल आते हैं। So this is the net attendance ratio. तो ग्रुप कौन सा वाला, 14 से 15 साल वाला। क्लियर है बच्चों? किस किस को क्लियर है बताइए? निखिल गुज्जर बताइए क्या है भाई सब बताइए, नाम ले लेंगे बताइए, तुम्हारा पोस्टर वोस्टर सब छपवा देंगे बताओ। बहुत बढ़िया बच्चों, जो जो आंसर करेक्ट दे रहे हैं समझ लो उनका सबका पेपर में पूरा मार्क्स है भाई साहब, पूरा मार्क्स है, कोई दिक्कत ही नहीं है, क्योंकि आप सबको सब चीजें याद है, सबको सबको याद है, बहुत अच्छी बात है, सब क्लियर आंसर कर रहे हो, बहुत बढ़िया, शाबाश। What is the importance of GDP? GDP तो इंपॉर्टेंट है ना बच्चों, आप देश को कैसे नापोगे कि ग्रो कर रहा है? जीडीपी से। अरे प्राइमरी सेक्टर ने कितना प्रोड्यूस किया, सेकेंडरी ने कितना किया, टर्शरी ने कितना किया। आप बोलोगे मेरे देश में इतना माल प्रोड्यूस होता है, आप क्या बोलोगे मेरे को तो जीडीपी नहीं पता है, तो आप तो पागल हो यार। आप बताओ ना मेरी जीडीपी इतनी है, मेरी 7% जीडीपी, 8% है, 9, 10, 11, ये ऐसे काउंट करते हैं। नहीं, मैंने अपनी क्लास में कभी भी एनसीईआरटी के एग्जाम्पल्स को अलाउ ना करने के लिए बोला है। मैं कभी भी अपने एग्जाम्पल्स भी आप देखोगे, अगर आप देखो मेरे एग्जाम्पल जितने भी वीडियोस हैं, मैं एनसीईआरटी के एग्जाम्पल्स में बिल्कुल विश्वास नहीं रखता। अरे किताब से पढ़ना वो सिर्फ इसलिए कि आपकी बुद्धि में आइडिया दिया जा सके। आइडिया लेने के बाद भी ऐसे करोगे क्या? जब एक टीचर या फिर कोई आप कहीं सपोज करो आप मैकेनिक होते, आप जिसके अंडर ट्रेनिंग लेके आए हो तो ठीक वैसे ही काम करोगे जैसे मैकेनिक करता था कि सुबह उठता था, एक चाय पीता था, फिर शर्ट खोलता था, फिर लेबर कहता है छोटू लेके आ, फिर इधर ऐसा इधर पेचकस पकड़ता था, फिर आराम से ऐसा स्टाइल में फोटो खिंचाता, फिर काम करता था। ये पैटर्न आप रखोगे क्या? नहीं, आपने चीजें सीखी हैं, अब आप अपने हिसाब से करोगे। यही तो है DEVELOPMENT. क्लियर है कि नहीं? चलिए नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, लिटरेसी रेट क्या मेजर्स करती है, कौन सा एज ग्रुप आता है बच्चों? अभी बोला था लिटरेसी, पढ़ा लिखा 7 साल से ज्यादा, रीड एंड राइट कर सके, ध्यान रखना read plus write is equal to literate. कोई भी अगर एक काम होता है तो वो लिटरेट नहीं है। क्लियर है कि नहीं क्लियर बच्चों?
क्लियर है बच्चों? चलो नेक्स्ट देखते हैं। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट क्या कहती है भाई साहब, कौन है रिच पीपल, रिच कंट्रीज कौन सी हैं जिनकी इनकम कितनी है? 49,000 कितनी है बच्चों? $300। अरे रुपया लिख रहे हैं, ठीक है, 49,300। वर्ल्ड बैंक के हिसाब से जिनकी यूएस डॉलर 2500 है वो क्या है बच्चों? लो क्लास, गरीब। और जिनकी 6700 है वो क्या है बच्चों? Low middle. Clear है बच्चों? अरे हम नहीं थकेंगे भाई साहब, आपके बोर्ड के एग्जाम दिन तक पढ़ाते रहेंगे, आखिरी दिन तक भी तैयार है। Human development report was prepared by, या अभी भी करती है, is prepared by UNDP, United Nation Development Programme. Average income क्या होती है बच्चों बताइए? एवरेज इनकम कैसे काउंट करते हैं? एवरेज इनकम या फिर per capita income, sorry per capita, total income divided by total population. For example 2, 3 और 4 ये नंबर है आदमियों के। जो 2 नंबर का बंदा है वो 2000 रुपए कमाता है, जो 3 नंबर का बंदा है 4000 रुपए कमाता है, जो ये बंदा है ये 5000 रुपए कमाता है। तो 4 5 6 5 11, चलो एक और कर देते हैं, ये मान लो ये भी 5 कमाता है, 12 हो गया। तो 3 लोग हैं, तो 4000 जो आया यही है आपकी एवरेज इनकम और पर कैपिटा इनकम। क्लियर है बच्चों? क्लियर है कि नहीं क्लियर है बताइए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Dash top the country in terms of per capita net state 2002, मतलब 22 जो अभी हो रहा है उसके अकॉर्डिंग आपको पता है मैंने भाई साउथ का दे रखा है। सो आप स्टेट में अगर आपसे कोई पूछे मतलब लिटरेसी में या में, तो केरला वगैरह अगर कभी ऑप्शन में आ जाए तो वैसे याद रखना, बट ये इस तरह के क्वेश्चन आएंगे नहीं, बट आपके उसमें से जो हमने करवाए थे क्लास में उसमें प्रैक्टिस था तो उसमें बता दिया है। नेक्स्ट is development क्या है बच्चों? एक प्रोसेस है, है कि नहीं है, जो किससे इन्फ्लुएंस होता है? पहले क्या हुआ या अभी क्या हो रहा है, किससे प्रेजेंट होगा बताइए, बताइए, बताइए भाई। डेवलपमेंट एक प्रोसेस है। मैं कहूं कि मैं डेवलप्ड हो गया तो आप क्या बोलोगे कि कैसे हुआ? कि भाई मैं पहले 10 रुपए कमाता था, आज 20 रुपए कमा रहा हूं। तो पहले कब कमाता था? That is past. वो पास्ट की बात कर रहा हूं मैं, अभी भी पास्ट के बारे में बता रहा है। सो डेवलपमेंट पास्ट से इंफ्लुएंस होता है। हर इंसान बेहतर बनना चाहता है। आप आज प्री बोर्ड में कह रहे हैं 65 लेके आए हो, ये आपका पास्ट हो गया। अब आप आगे क्या करोगे बताइए? 95, 96 वो आपका फ्यूचर है। तो वो जो 65 कैसे आए, 65 कैसे आए? आपने पहले कभी और कमाए होंगे, अब 96 आएंगे तो आप ये कहोगे ना कि पहले से इंप्रूवमेंट है।
ठीक है बच्चों, चलिए नेक्स्ट देखते हैं, डिस्कस अबाउट development. अगर क्वेश्चन आ जाए 2 नंबर development, बड़े भी प्रैक्टिस करा दूंगा। वाह खुशी गुप्ता बहुत बढ़िया, इससे अच्छा एग्जाम्पल हो ही क्या सकते हैं, यही तो है। ठीक है, सो development आ रहा है आपका सस्टेनेबल development वाला भी question. Development is a process, ये मैं बता चुका हूं, which is influenced by past, ये भी अभी अभी बताया है। development में फैक्टर्स क्या क्या होते हैं? इकोनॉमिक ग्रोथ होनी चाहिए, increase in per capita income होनी चाहिए, नेशनल इनकम इंक्रीज होनी चाहिए, बेटर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग होना चाहिए, लोगों में इक्वालिटी होनी चाहिए, सस्टेनेबल ग्रोथ होनी चाहिए। किसकी? हर सेक्टर ऑफ इकोनॉमी की। पता चले आज एकदम से सर्विस सेक्टर बम्प कर गया, मतलब सर्विस सेक्टर में सबकी इनकम करोड़ों करोड़ों हो गई, फिर अगले साल सब भूखे मर रहे हैं। सेकेंडरी सेक्टर एकदम से फैक्ट्री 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 आ गई, अगले साल कोई फैक्ट्री नजर नहीं आ रही है, है ना। सो हर सेक्टर ऑफ इकोनॉमी धीरे धीरे ग्रो करे, ये सब कुछ development में आता है। क्लियर है कि नहीं क्लियर है बच्चों? बच्चों सस्टेनेबल development, सस्टेनेबल development नहीं समझ पाए? सस्टेनेबल धीरे धीरे development, विकास धीरे धीरे। अब एकदम से 100 मार्क्स आ जाते हैं ना, आपके दिल में दर्द हो जाएगा। पहले 90 आएंगे, 95 आएंगे, 98 आएंगे, तो आपको भी खुशी होगी, वो मजा फील, अरे यार ग्रोथ धीरे धीरे देखने में आनंद आता है। आप लोगों को क्या बताओगे, मैं एकदम से था, एकदम से रातों रात मेरे पास करोड़ रुपए आ गए, मजा नहीं आएगा अगले को। बोला कि कुछ एकदम टफरी वफरी लग रहा है, ऐसा भंगस काम किया इसने, पक्का झोल किया है कुछ। आप बोलोगे यार पहले मैं बहुत गरीब था, स्टोरी कैसे बताते फिल्म, मैं पहले बहुत गरीब था, फिर मैं 10 रुपए कमाए, फिर 10 रुपए से मैंने क्या किया, जाके मैंने PW में पढ़ाई कर ली, मतलब एग्जाम्पल। फिर मेरे को वहाँ अच्छी पढ़ाई कराई जोगिंदर सर ने, फिर मैं वहाँ पे अच्छे मार्क्स लेके आया, फिर मैं आज IAS officer बन गया। बस, तो मेरी तारीफ करोगे नहीं करोगे, है ना। सो ऐसे ही धीरे धीरे फिर मैं भी सुनूंगा, फिर मेरी भी आंखों में आंसू आएंगे, तो बहुत जहरीले एकदम आंसू आ रहे होंगे, यार मेरा ही बच्चा है ये, बेचारे ने बड़ा दुख सहन किया है। और एक बच्चा आया, मैं आया था, सीधा पढ़ा था अपनी मर्जी से अपने हिसाब से और टॉप कर गया। उस कहानी में मजा नहीं आ रहा, उस कहानी में मजा नहीं आ रहा। समझ में आई बात? यस बिल्कुल, development हर एक का होता है, नेशन में PW भी तो है। अमन अंसारी क्या करोगे किसी का नंबर मांग के? एक नंबर मेरे पास है, बहुत अच्छा नंबर है, पता है बोर्ड में नंबर नहीं आते ना जब सारे नंबर निकल जाते हैं। चलो, briefly explain the meaning of development goals to different categories of person. Every person has different goals. Explain the meaning of development goals to different categories of person. Again वैसा ही क्वेश्चन है सेम। सो मीनिंग क्या है, वेरीज करता है। क्यों? लैंडलेस जो रूरल लेबर है वो ज्यादा तनख्वाह और ज्यादा काम चाहता है। फार्मर जो अपने एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स के लिए पैसा ज्यादा चाहता है, फूड सिक्योरिटी चाहता है। वहीं यूथ जो है वो अपने लिए क्या चाहेगा भाई साहब, कहां गया यूथ का भी होगा मोर सैलरी, वो एग्जाम्पल आप लिख सकते हो। और बहन यानी लड़की जो अपने भाई के बराबर इक्वालिटी फ्रीडम चाहती है। सो यही बेसिकली है सारा development का मतलब। सब लोगों के लिए अलग अलग है, लड़की के लिए अलग है, लड़के के लिए अलग है, पापा के लिए अलग है। पापा चाहेगा बेटे को धुंधु दो धड़ाधड़, मन करता है ना किसी किसी पापा का, जैसी ऑफिस में गुस्सा आ रहा है, इधर नहीं बन रहा, बेटे ने जैसी गलती करी पटाख दे चप्पल उप्पल निकाली, कहता आज यही है बस मेरा बॉस। उसमें अपने बॉस की छवि नजर आती है, आज इसे कूटता हूं, वहां की खुंदक वहां निकालता है। बेटा लाल हो जाता है, कहता है बोल तू मेरा काम नहीं करे, पापा मैंने कौन सा काम नहीं किया, बोल तू मुझे ऑफिस में मीटिंग, पापा मैं ऑफिस जाता ही नहीं, बेटा सुन ही नहीं रहा, पापा सुन ही नहीं रहे, पापा दे दनादन लगे पड़े। हमारे एक स्कूल टाइम में ऐसे प्रिंसिपल हुआ करते थे, वो आंख बंद करके एकदम दांत दबा के लोगों को मारते थे, बहुत बुरा। स्कूल का नाम नहीं बताऊंगा, मोस्ट डेंजरस प्रिंसिपल है। मतलब मैं अपने दिल में डर बैठ गया था भाई साहब की इतनी बुरी पिटाई। चलो तो स्कूल के टॉपर थे, उसके बाद भी एक दो बार लपेट दिया होता बेवजह का, सिर्फ इसलिए कि क्वेश्चन डाउट ज्यादा पूछ लेगा, मैडम ने कही परेशान करते हैं जाके, मतलब समझ रहे हो, डर बिठा दिया था हमारे अंदर। Human development report is prepared by UNDP। बच्चों बताया, इंपॉर्टेंस बतानी है भाई साहब इनकम अदर गोल्स की। अभी तो बताया था कि वो गोल याद रखो कि आप एक कंपनी के सीईओ हो, आपको 10 से 12 घंटे काम करना पड़ता है, बहुत मोटी इनकम मिलती है, पर ये जॉब आपको कहीं ना कहीं अपनी फैमिली के लिए टाइम नहीं देती। अब बताइए क्या है। वहीं एक बंदा और है, राम है, जिसकी इनकम बहुत कम है पर परिवार के साथ अच्छा समय बिताता है, उसके दोस्त हैं, सब कुछ है, बस वही सिचुएशन कंपेयर कर दीजिए, दो लोगों की बना के हो गया। समझ आ गई नहीं आ गई बात? इन्फ्लुएंस का मतलब प्रभावित होना, जैसे मैं आपको कुछ बोलूं और आप मान जाओ, ये इन्फ्लुएंस है। आपको आपके घर वालों ने बोला मान जाओ, अपनी बुद्धि नहीं लगाई, अपना दिमाग नहीं लगाया। किसी ने बोला कुएं में कूद जाओ, कूद गए, गुरुजी ने कहा था, गुरुजी पागल है और तुम भी बन गए पागल। समझ आ रही नहीं बात? नहीं, बुलेट में लिखो या कोई फर्क नहीं पड़ता, बुलेट में लिखने पर तब तो पॉसिबल है जब आपको मान लो बहुत कम ही लिखना हो, बट पैराग्राफ से भी आपका एक पैराग्राफ में एक फायदा मैं बता दूं, टीचर फिर ऊपर की लाइन और नीचे की लाइन पढ़ पढ़ा के कई बार नंबर दे देता है, और अगर लाइन में लिखा होगा ना टीचर भी एक एक लाइन पढ़ेगा। ऐसे में टीचर देखा अरे इतना लंबा है, ठीक ही लिखा होगा, शुरू की लाइन देखा हाँ भाई साहब सही जा रहा है बच्चा, फुल मार्क्स। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट देखते हैं। What does national development means? National development क्या है मैंने बताया था। National development means the development of every person और group of people who are living in the country. हर इंसान जो देश में रह रहा है उसकी डेवलपमेंट नेशनल डेवलपमेंट कहलाती है। क्या आता है नेशनल डेवलपमेंट में, क्या एस्पेक्ट्स है? सिटीजन का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ जाए, सबको इक्वालिटी मिल जाए, बेसिक एमिनिटीज रोटी कपड़ा मकान मिल जाए, अच्छी इनकम मिल जाए, यही है। So every person has aspirations for the national development. वो अपने हिसाब से सोचता है कि मेरे देश में ये हो, मेरे यहाँ रोड सड़क पानी ये हो, सबकी अपनी अपनी सोच है। कोई देश से कहता है देश मुझे मुफ्त में बिजली फ्री पानी दे दे, कुछ की ये होगी, है ना? समझ रहे हो ना, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? Yes, we can say GDP is the development of every sector of economy, but GDP क्यों नहीं कह सकते आप इस तरीके से? बिल्कुल, क्योंकि उसमें आपको जोड़ना पड़ेगा। GDP is the total value of all goods and services. भाई वहां कुछ प्रोड्यूस भी तो कर रहे हो। चलो नेक्स्ट देखते हैं।
How much per capita income was decided by World Bank, वही तीनों एग्जांपल 1, 2 एंड 3, वही 49,300, 6,700 और 2,500, ये है आपकी डेवलप्ड हाई लेवल, मतलब ये आपके लो मिडल और ये है आपके क्या बच्चों लो इनकम। ये तीनों ऐसा डायग्राम लाइन से लगा के लिखोगे और करेक्ट हो जाएगा। सुमेर खटी एक बार रिपीट करके देख लीजिए, इतनी वीडियो में, इस वीडियो में मैंने इतनी बार जीडीपी पढ़ाया, शायद आज तक मैंने इतनी बार तो एक साथ नहीं पढ़ाया होगा कभी, तो आप प्लीज देख लीजिए। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट देखते हैं what is sustainable development जिनका था, तो एक ऐस डेवलपमेंट तो है, because क्या लिखा हुआ है डेवलपमेंट कैसी, सस्टेनेबल मतलब रुक रुक कर, मतलब धीरे धीरे सब हो। So it's a development which not only meets the needs of the present, जो आज के लोगों की भी नीड्स पूरी करे और फ्यूचर में भी लोगों की नीड्स पूरी करे, उनको कभी ये सोचना ना पड़े कि यार अब है ही नहीं हमारे पास डेवलपमेंट। समझ में आ गई बात बच्चों? चलो, on what basis UNDP publish the human development report, किस बेस पे होती है आ जाइए। तो लोगों की एजुकेशन कितनी है, उनका हेल्थ कितनी है और उनकी इनकम कितनी है। हेल्थ देखते हैं, फैक्टर ये है अपनी किसके, ह्यूमन डेवलपमेंट के, हेल्थ, इनकम एंड एजुकेशन, ये तीन फैक्टर्स हैं जिनसे आप जो है यूनाइटेड नेशनल डेवलपमेंट वाले जो है ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट को बनाते हैं। तीन बेस में देखते हैं कौन सा देश में कौन लोग कितने हेल्दी हैं, कितने पढ़े लिखे हैं और कितनी इनकम है। ठीक है बच्चों, मेरे तुम सारे बच्चे हैं, मेरे तो लाख करोड़ों बच्चे हैं, तुम्हारे अलावा भी और भी बड़े बच्चे हैं जिनको पढ़ाते हैं, जो सरकारी नौकरी कर रहे हैं वो भी मेरे बच्चे हैं, मतलब बड़े बड़े हैं, काफी बड़े बड़े हैं, 50-50 एज वाले भी हैं, do not worry, आप अभी नहीं जानते, पुराने टीचर हैं, बहुत समय हो गया है, लंबा समय बिता दिया है मैंने एजुकेशन में, बहुत लंबा समय बीत चुका है, तो बच्चों की तो काउंटिंग मुझे खुद भी नहीं पता, कुछ नहीं पता। ठीक है बच्चों, चलिए, what is the difference between renewable and non renewable? बहुत सिंपल है, रिन्यूएबल वो होते हैं जो रिन्यू हो सकते हैं यूज करने के बाद, नॉन रिन्यू हो सकते हैं जो कभी रिन्यू नहीं होंगे। इनका जो स्टॉक है वो लिमिटेड तो नहीं है, बहुत ज्यादा लिमिटेड है, और इनका स्टॉक जो वो लिमिटेड है, जो एक बार खत्म हो गया दोबारा नहीं आएगा। तो यहां पे आप कोल का एग्जांपल दे सकते हो, वहां पे ग्राउंड वाटर का दे सकते हो। क्लियर है कि नहीं क्लियर है बताइए? सोशल बच्चा मैंने अभी बोला याद नहीं करनी, सिर्फ समझो, चीजें समझो। मैं इतने सारे सब्जेक्ट पढ़ाता हूं तो मैं एक को कैसे याद रखूंगा, इससे हायर लेवल पे भी है तो फिर उनको कैसे पढ़ाऊंगा अगर मुझे यही एक अगर रटनी है, याद करनी है, मुझे चीजें समझनी है।
ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं बच्चों। Why sustainable development a very important topic of debate for all of us? क्यों है ये मुद्दा आजकल डिबेट का? क्यों भाई साहब, रहेगा ही नहीं, ग्रोथ रहेगी नहीं तो फिर कैसे करोगे? और ग्रोथ के लिए चाहिए रिसोर्स, और रिसोर्स आप आज ही खत्म कर दोगे। सो क्या है, development is not a concern of one nation और स्टेट। development केवल इंडिया को नहीं करना, सबको करना है। फ्यूचर जो है सबका एक साथ जुड़ा हुआ है। अरे हमें अमेरिका से भी काम है, हमें पाकिस्तान से भी आगे काम पड़ रहा है, पाकिस्तान भी हमारे ऊपर टिका हुआ है, कोई बांग्लादेश के टिका हुआ है, कोई बांग्लादेश हम पे टिका हुआ है, सब एक दूसरे पर टिके हुए हैं। So no country is independent in the matter of development. कोई एक डेवलप बहुत ज्यादा हो जाए बाकी सब डूब जाए, ऐसा नहीं हो सकता। Therefore the consequences of environmental degradation is also a world wide concept which we have to work together to stop this. तो हम सबको जब development करनी है तो फिर भैया सस्टेनेबल development सबको सोचनी पड़ेगी, ये सबके लिए, क्योंकि रिसोर्स मेरे हो या आपके, खत्म हो तो फिर आप कल को हमारे दरवाजे पर खड़े होगे, फिर क्या होगा? सो इसीलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है डिबेट का। So we all are dependent है हम एक दूसरे पर resources, but we need to save them for our future generation also. तो हमें बचाना होगा, इसलिए development जो है वो पूरा नेवर एंडिंग टॉपिक है किसी के लिए भी। सबको development चाहिए, जिंदगी भर चलती रहेगी, बेहतर से और बेहतर। ठीक है बच्चों, यस, सबका शादी होता है एक ना एक दिन, सबकी शादी होती है, है ना। चलिए क्लियर है बच्चों, हम उत्तर प्रदेश से हैं भाई साहब, नोएडा से ही हैं, मिलेंगे एक दिन सबसे आपसे भी। Which one of the following statement is correct about GDP? GDP के बारे में क्या करेक्ट है? सो जीडीपी की डेफिनेशन याद रखना, तीन चीजें, total value of all goods and services in a country during a year. GDP is the total value of all goods and services. चलो यहां तक ठीक है। प्रोड्यूस्ड इन अ कंट्री ये भी ठीक है। During a given period of time usually 1 year. यहां पर देखोगे during a given period of time usually 1 year, क्या है ये सब में सेम कर दिया है क्या? वाओ, नहीं किया है शायद, किसी किसी में है, ठीक है। ये तो शायद I think same लग रही है। 5 इयर्स का है, ये हो नहीं सकता है। Total value of goods services produce in a country during, क्या देखो, देख रहे हो, ये होता है टाइपिंग एरर। एक जैसी डेफिनेशन क्या मिली, अगले ने भी सामने सेम कर दिया। सो बच्चों हमें बेसिकली क्या है, जीडीपी की डेफिनेशन याद होनी चाहिए एंड करेक्ट आंसर यही रहेगा कि GDP is the value of total value of all goods and services produced in a year during a period of 1 year, यानी कि जिस साल आप कैलकुलेट करोगे उसे कहते हैं जीडीपी का। ठीक है बच्चों, क्या करें भाई साहब, कुछ कर ही नहीं सकते। चलिए, which of the following is correct about, यहां पे तो नहीं कर दिया क्या, per capita income, average per capita income मैं बता चुका हूं, is the total income divided by country's total population, income by population, average income divided by country's total population. तो एवरेज इनकम से एवरेज क्या निकालोगे, तो गलत है वैसे option. Average income is the total income divided by country's primary secondary sector, नहीं है बिल्कुल भी। Average income total of marginal बिल्कुल नहीं है, तो इसका मतलब यही करेक्ट है। समझ आ रही कि नहीं आ रही बात, बताइए।
सेकेंडरी सेक्टर में सर्विस सेक्टर नहीं आता है, सर्विस सेक्टर टर्शरी में आता है, थर्ड सेक्टर में। ये चार्ट आप देख लो और इस चार्ट के बेस पे अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछा जाए तो आप बता सकते हो। जैसे मैंने एक दो पूछे हैं कि भाई फिफ्थ गोल है, तो जो गुड हेल्थ एंड वेलबींग है वो हमारा एक्चुअल में फिफ्थ गोल नहीं है, वो हमारा थर्ड गोल है। कल को मैडम आपसे डायरेक्टली पूछ रहे हैं, आप बड़े होकर भी आपको पता होना चाहिए, कुछ गोल्स तो याद रहने चाहिए बच्चों 17 से। जैसे आपसे नो पॉवर्टी कौन सा नंबर गोल है, 1 नंबर का गोल है। जीरो हंगर 2 नंबर का है, डिसेंट वर्क 8 नंबर का है, भाई क्लीन एंड वो कहाँ गया एनर्जी, वो रहा अफोर्डेबल 7 नंबर का है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट देखते हैं total number of sustainable goals कितने बच्चों, अभी बताया 17 टोटल है, 17 टोटल है। और सबसे पहले क्या है, नो पॉवर्टी। सबसे पहले गरीबी हटाओ, अगर गरीबी हट गई तो भूख मिट गई। जीरो हंगर, नो गरीबी, जीरो हंगर, जीरो हंगर रहा तो सब अच्छे अच्छे रहेंगे। गुड हेल्थ, गुड हेल्थ रही तो सब लोग अच्छा पढ़ भी पाएंगे। क्वालिटी एजुकेशन, क्वालिटी एजुकेशन कब मिलती है, जब सब लोग इक्वल होते हैं, कोई महिला पुरुष नहीं होता। ठीक है, भोजपुरी बोलिए, मेरे से सारी भाषाएं बुलवा लो, है ना, बिल्कुल रंगमंच के कार्यक्रम पे आए हो मैं, है ना। पढ़ाई तुम पहले अच्छे नंबर लेके आओ, फिर मैं तुमको भोजपुरी बोल के दिखाऊंगा, गुजराती बोलूंगा और मलयालम भी बोलूंगा, ठीक है। तो मैं कई भाषाओं का ज्ञान दूंगा, फिर मैं फिर हरियाणवी भी बोलेंगे, भोजपुरी बोलेंगे, यूपी की भी बोलेंगे, सब बोलेंगे। So reduced inequalities is the dash goal of sustainable development goals. तो ये बच्चों 10th गोल है, जिनको नहीं पता वो देख सकते हैं, ये रहा रिड्यूस्ड इनइक्वालिटीज 10th number का गोल है। चलो नेक्स्ट देखते हैं 16 गोल क्या है, अभी जस्ट बताया, पीस लिबर्टी शांति। जैसे जैसे गोल बढ़ते जा रहे हैं अब लोगों के जो गोल्स हैं वो स्टेबल, मतलब थोड़े शांत विराम के होते जा रहे हैं। यस, ये क्वेश्चन सफिशिएंट एग्जाम के लिए। एसडीजी अभी तो बताया, सस्टेनेबल development गोल्स, एसडीजीज कितने हैं, 17 हैं। कितने हैं, 17 हैं, ठीक है। To become a developed country or state, they need to be developed in public facilities also. Write an answer in support of this statement. Developed country होने के लिए आपको पब्लिक फैसिलिटीज में डेवलप होना चाहिए, बिल्कुल करेक्ट है, आपने पढ़ा भी है पब्लिक फैसिलिटीज। रोड अच्छे नहीं होंगे तो वो बंदा जो हॉस्पिटल जा रहा था वो तो बीच में मर जाएगा, मेडिकल फैसिलिटीज नहीं होंगी तो वो वैसे मर जाएगा। पैसे से क्या होता है, अदर फैसिलिटीज कहां से आएंगी, बताइए, बताइए भाई साहब, बताइए। क्लियर है बच्चों यहां तक? चलिए, so to become a developed country और state they need to be developed in all areas और they need overall development like good education, अच्छी अच्छी नौकरी दे दो, है ना, अच्छी अच्छी हेल्थ फैसिलिटी दे दो भैया, बढ़िया से रोड बना दो, ऐसा ना हो कि राजमा खा के सीधा मुंह से राजमा ही निकलवा दो बाहर के। ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी अच्छी हो, मैं रात को कहीं रुक गया तो मुझे जाने के लिए ट्रांसपोर्ट तो हो। हमारे देश में ज्यादातर क्राइम इसलिए होते हैं, सुनसान सड़क होती है, बच्चियां बेचारी अकेली खड़ी है, कोई ट्रांसपोर्ट नहीं है, फिर कुछ खराब लोग जो है इस देश में फिर उत्पात मचाते हैं, फिर खराब बचाते हैं। हाई पर कैपिटा इनकम, लोगों के पास पैसा बहुत हो, सबको बेसिक कम्युनिटीज हो। मैं तो चाहता हूं हिंदुस्तान में ना सबके पास इतना पैसा हो कि जो गरीबी नाम का शब्द है ना, ये मिट ही जाए। आप गरीबी की स्थिति देखो ना, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, मतलब इतनी गरीबी है कि यार खाने वाला खाना बचा बचा के फेंक रहा है कूड़े में, और एक ऐसा इंसान है जो ढूंढ ढूंढ के खा रहा है कि मुझे कैसे भी करके दो रोटी आधा रोटी कुछ तो मिल जाए। जहां पे जानवर ढूंढते हैं वहीं पर इंसान ढूंढ रहा है अपने लिए खाना। ये केवल तभी हो रहा है जब देश में इतनी गरीबी मेंटेन कर रखी है। इस गरीबी को मिटाने के लिए जरूरी है कि आप चाहे बेशक सारी स्कीमें खत्म कर दो, मैं तो यही कहूंगा सारी स्कीम खत्म कर दो, सब कुछ खत्म कर दो, पर इन गरीबों के लिए आप पैसा मतलब अरेंज करवाओ। आप इनको इस तरीके से इक्वालिटी करो कि सब लोगों के पास इक्वल पैसा हो, सबके पास इक्वल पैसा हो, कोई ज्यादा इनकम कोई ज्यादा गरीब ना रहे, सब लोग अच्छी जिंदगी डिसेंट स्टैंडर्ड तो गुजार सके। कोई इतने महंगे शोरूमों से कपड़े ले रहा है, कोई बेचारे ले ही नहीं पा रहा है, तो सोचो क्या होगा। सो ऐसा होना चाहिए। So only income is not sufficient, जैसा कि हमने देखा था हरियाणा के मामले में, हरियाणा इनकम बहुत कमा रहा था 2,47,628, बट केरला जो है अदर फीचर्स में आगे था। सो यही इसलिए मैं कह रहा हूं कि money alone is not important. Clear है बच्चों? क्लियर है बच्चों? क्लियर है बच्चों? मेरे पास पैसे तो नहीं है पर 2 रुपए पड़े हैं जेब में, और मैं दूंगा नहीं, क्योंकि इस एक जने का 1 रुपया खोया था और एक जने का एक, तो दो लोगों के 2 रुपए खोए थे, वो मेरा पैसा ले जाएंगे, और 2 ही रुपए मेरे पास, मैं बिल्कुल नहीं दूंगा। अगर कोई ये पूछ रहा है मेरे पास कितने पैसे हैं, तो मेरे पास 2 रुपए हैं, 2 रुपए मेरी जेब में पड़े हैं, वो मैं बिल्कुल नहीं दूंगा और दिखाऊंगा भी नहीं, पता ले गए तो कहीं, तुम्हारा कोई भरोसा थोड़ी है। नहीं, 17 गोल पूछे नहीं जाएंगे बच्चों, बट मैंने आपको सिर्फ एक्स्ट्रा बताए हैं ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए, कुछ चीज़ें पता रहे कि चीज़ों में होता क्या है। जब आप थोड़ा सा अच्छा पढ़ाने हैं तो कुछ चीज़ों को आप इंट्रोडक्शन बच्चों को अभी से दे सकते हैं, आप बच्चों को अभी से इंट्रोडक्शन दे सकते हैं। ओके साइड प्लीज, तो लीजिए, जब मैं इतना ही साइड हो जाऊंगा तो पढ़ाएगा कौन बताइए। थोड़ा सा साइड बोला करो, ऐसे पूरा साइड लिखा है, साइड मतलब निकल के बाहर चले जाओ क्लास से, है ना। इर्तिका भट्ट तो हमेशा चाहते हैं कि मैं दीवार से टकरा टकरू के बेहोश होकर इधर लुढ़क जाऊं। चलिए क्लियर है बच्चों यहां तक? So there are various example जो हमने देखे थे। मनी अकेला प्रूव नहीं है, आप पढ़ सकते हो। कोई भी दोस्त का एग्जाम्पल दे देना, कोई भी एक फैमिली एग्जाम्पल दे देना कि एक फ्रेंड है मेरा बहुत अच्छी नौकरी करता है, बहुत अच्छा कमाता है, बट उसका कोई फ्रेंड नहीं है, कोई फैमिली नहीं है, अकेला बेचारा एकदम कतई अकेला पड़ा है और वो बेचारा भटकता रहता है, उसको सिर में दर्द हुआ, डॉक्टर के पास गया, कोई परिवार देखने, कुछ भी एग्जाम्पल बना दो आप। एनसीईआरटी ऐसा नहीं चाहती, आपको इंटरेस्ट क्रिएट करना पढ़ने वाले को, पढ़ने वाला भी रोज आए और रोते हुए ना दुख में बंदा देखेगा नहीं, क्या नंबर दो, आंखों में आंसू होंगे, 10 नंबर 5 नंबर जो देने दे दो इस बच्चे को, बहुत अच्छा लिखा इसने, ऐसा लिखना है। समझ में आ गई बात? मार्किंग स्कीम बच्चों कई बार फ्लक्चुएट हो जाती है, नो डाउट।
ठीक है बच्चों, assume there are 4 families in a country, 4 परिवार हैं। The average of per capita income of these families 4000 उनकी इनकम है। फैमिली में 4 लोग हैं। ओके, वेरी इंपॉर्टेंट बच्चों, थोड़ा ध्यान से सुनना। 4 लोग हैं, एक की 1000 है, एक की 2000 है, एक की 5000 है, और average income, okay average income दे रखी है 4000। देखो एवरेज इनकम का फॉर्मूला क्या था बच्चों, पहले तो वही याद कर लो। एवरेज इनकम, चलो यहाँ पे मतलब एक ब्लैंक स्लाइड पे हम समझा लेते हैं। नहीं टर्न क्यों नहीं कर रहा है भाई, I think नहीं कर रहा है, इसी पे कर लेते हैं। अब ये क्या आफत है, यंत्र तंत्र चलने लग गए। चलिए मैं यही समझा देता हूँ, पता चले स्लाइड का पेज पलट गया और उसके बाद नहीं हुआ तो बच्चों को बता भी नहीं पाएंगे। एवरेज इनकम का फॉर्मूला क्या था बच्चों, Total income divided by total population. आप सभी सॉल्व कीजिए, बताइए क्या आंसर आएगा, बताइए। चलिए मैं आपको समय दे रहा हूं, क्या आंसर है इनमें से बताइए। आंसर तो लिखा ही हुआ है, क्या ही बताओगे, सब कुछ लिखा हुआ है। सो 4000 एवरेज इनकम है, is equal to total income ये हो गई 1000, 2000, 5000 प्लस जो चौथा बंदा है उसकी मान लेते हैं हम 4i, 4 income, fourth वाले की इनकम, 4i मतलब फोर्थ वाले की इनकम। और टोटल लोग कितने हैं, टोटल पॉपुलेशन 1 2 3 4 लोग तो हैं ही हैं, तो ये 4 तो इधर जाएगा, 16,000 आएगा। इधर क्या बचा, 2 और 1 3 और 5, 8,000 रुपए बचे। और हम ढूंढने क्या जा रहे हैं बच्चों, हम छानबीन कर रहे हैं इस समय फोर्थ वाले की इनकम। ये 8 इधर जाएगा तो 8,000 टोटल बचा, और वही है हमारे फोर्थ वाले की इनकम। तो चौथे जो आदमी है उसकी जो तनख्वाह है, पैसा है, 8,000 है। समझ आ गई बात, क्लियर? यस। अरे संदीप नहीं, 2000 कैसे होगा, आप कैलकुलेट करो कैसे होगा। 8,000 is the correct answer, 8,000। Average income is divided, कैसे कैलकुलेट करते हैं भाई साहब बताइए, जो पूछ रहा है डिवाइडेड, अरे divided by total income by total population, income से पॉपुलेशन, जितना कमाया और जितने लोगों ने कमाया। बस खत्म होने को है क्लास, कितने बज गए बताइए, 5 बज गए, बस कोई बात नहीं, खत्म बच्चों। क्लियर है कि नहीं क्लियर है, क्लियर है कि नहीं क्लियर है बताइए। सो फाइनली टॉपिक खत्म कर चुके हैं हम लोग। उम्मीद है कि आप लोगों को ये क्लास बहुत अच्छे समझ में आई होगी, और मिलेंगे आपको अगली क्लास में बच्चों। ये भी भाग रहा भाई साहब, हाथ से छूट गया होता, कोई बात नहीं।
अगले क्लास में अगले टॉपिक के साथ फिर मिलेंगे आपको, और उम्मीद है कि ये जो सेशन आपको जा रहा है ना इकोनॉमिक्स का, बहुत अच्छे समझ में आ रहा होगा। जिनको भी समझ में नहीं आया है वो अपने डाउट जो है कमेंट सेक्शन में छोड़ना, मैं पूरी ट्राई करूंगा बच्चों के हर एक का आंसर किया जाए, बल्कि इनफैक्ट मैं बहुत सारे आंसर तो कर चुका हूं, फिर भी अगर किसी को कोई दिक्कत है तो मिलेंगे अगली क्लास में अगले टॉपिक के साथ और फिर से एक नए डाउट्स, नई चीजें, नए एग्जाम्पल्स। तब तक चलिए नेक्स्ट क्लास मिलते हैं बच्चों, bye bye and take care.